सात्यों नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर लोकेस वाली स्वागत करता हूँ एक और शांदार महा मेराथोन सैसन में सात्यों UGC NET के लिए मैं आप लोगों के लिए महा मेराथोन सैसन लेकर आ गया हूँ अगर आप सात्यों मैथ में कुछ भी नहीं जानते आपको केवल एक से लेकर सो तक गिनती आती हैं तो मेरी क्लास में केवल आपको एक से लेकर सो तक गिनती और A से लेकर Z तक ABCD सीख कर आ जानी है मैं आपको यह वादा करता हूँ आज सो सात्यों लगबग 7-8 घंटे जो मैं आप लोगों के लिए मेराथोन सैसन लेकर आया हूँ इसमें मैं यह गैरंटी देता हूँ कि आप लोग 100% मैथ रीजनिंग में चैंपियन हो जाओगे और सात्यों यह वादा मैं आपको इस आधार पर दे रहा हूँ कि मैं कई बार नेट जयारेप की क्वालिफाइड हूँ और मैं सात्यों यह मेरा PhD का थिसिस है इसके आधार पर मैं आपसे कह सकता हूँ कि University College में जो पढ़ाने का मेरा अनुभव है उसके आधार पर मैंने ऐस सागर सुनिंदा ट्रिक्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जो सात्यों आपको मैथ कंपलीट सिखाने वाली है उसात्यों आप सभी लोग तयार हैं यूजीसीनेट पेपर वन कंपलीट एक ही क्लास में कंपलीट यूनिट पढ़ने वाले हैं हमारे जितने भी पानी की बॉटल लेकर बैठ जाए और आप सभी को पता है कि मेरी क्लास को वही आगर देखना जो कौपी पैन लेकर बैठे क्योंकि मैं हर एक फॉर्मूला हर एक ट्रिक्स आपको नौट करवाने वाला हूँ यानि कि ऑनलाइन क्लास में आफ लाइन का अनभव आपको सात् यो पेपर वन नीचे कॉमेंट्स में यूजी सीनेट पेपर वन लिख दीजिए जो अभी देख रहें लाइव वो भी और जो बाद मैं रिकॉर्डेट देख रहें वो सभी जिससे कैकि मैं फाइंड आउट कर पाऊंगा कि कितने लोग हैं जो यूजी सीनेट पेपर वन के लिख दीजे चले साथ यो आगे बढ़ते हैं और आपने अभी तक अपना प्रोफिसर एप डाउनलोड नहीं किया तो अपना प्रोफिसर एप डाउनलोड कर लेना तो आपको डाउनलोड कर लेना अपना प्रोफिसर एप धान रहे इस क्लास के सारे नौट निसूल के आपको साथ यो अपना प्रोफिसर एप पर डाउनलोड करने को मिलेंगे तो आप सभी को वीडियो के description या first comment में अपना professor की link मिल जाएगी वहाँ से आपको इसको download कर लेना है अगर आपके पास android phone नहीं है iOS यानि Apple का phone है तो आपको my institute download कर लेना है और साथ यह organization code यह डाल कर आपको साथ यहाँ पर login कर लेना तो जैसे ही आप app open करोगे आपको साथ यहाँ पर UGC net category मिलेगी आप यहाँ से हमारी paid classes में हिस्सा ले सकते हो अगर आपको इस class के notes download करने है तो यहाँ पर YT free notes आपको देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर साथ यह आपको notes यहाँ पर download करने का और उसका print निकालने का सब का access मिला हुआ है notes download करने की अनुमती दी गई है यह मेरा telegram channel है इसमें लगबग अभी तक 40,000 चात्र जुड़ चुके हैं लगबग 40,000 बच्चे जुड़ चुके हैं डॉक्टर लॉकिस बाली के नाम से अपना telegram channel है इसकी link भी वीडियो के description और first comment मिल जाएगी आप जाएए रिसको भी आप एक बार join कर लेना यह हमारे phone number है इस पर phone करके आप हमसे class age की जानकारी ले सकते हो तो चले साथियों शुरुआत करते हैं इस महा महरातोन session की तो एक बार आप कसम खाएए कि कौन-कौन लोग हैं जो इस महा महरातोन को complete देखने वाले हैं नीचे comment करना कि sir मैंने आपके साथ इस पूरी महरातोन session को complete देखा है complete जिया है तो नीचे comments करके जरूर से बतलाना मुझे हाँ धान रहे UGC net paper 1 एक बार comments में लिख दो और mathematics aptitude भी लिखना चाहो तो वो भी सातियों आप एक बार लिख दीजे अपना professor app download कर लिजे अब सातियों चलते हैं हमारे syllabus की तरफ और syllabus की तरफ मैं आपसे आगे बढ़ता हूँ यह math का पूरा syllabus है आप यहाँ पर देख लिजे mathematical reasoning हम यहां से ही शुरू करेंगे इसको starting से ही start करने वाले हैं एक भी चीज नहीं छोडेंगे यह वादा है आपको मैं अपने पुराने teacher को याद दिलाना चाहूँगा यह एक table है सातियों आज हम पढ़ने जारे हैं नंबर सीरीज पढ़ेंगे कौन पढ़ेंगे संख्या और नंबर सीरीज को आज हम पढ़ेंगे किसको पढ़ेंगे सातियों संख्या तथा स्रंकला नंबर तथा लेटर सीरीज क्या पढ़ने वाले हैं आज हम लेटर सीरीज को पढ़ेंगे तो सबसे पहले इस सारणी को आपको याद करना है आपको इनके नमबरों को याद करना है जैसे यह उल्टे सुल्टे नमबर हैं मैंने आपसे क्या कहा आई रिपीट मैं दुबारा से अपने शब्दों को धोरा रहा हूं कि मेरी क्लास में आपको A से लेकर Z तक ABCD आनी अगरे दो चीज अगर आपको आती हैं तो मैथ और रेजिनिंग और D.I. में आपका एक भी नमबर नहीं कर सकता है मेरा वादा है चलिए सुरुवात करते हैं वादे के साथ नाजा मेरे बाद शा एक वादे के लिए एक वादा तोड़े के चलिए सबसे पहले हम सुरुवात करते हैं सीरीज से की उल्टा सुल्टा आता है हमारे गुरुजी थे उस समय अजुरुद्दीन नाम के प्लियर बहुत जादा पॉपुलर थे तो हमको किस प्रकार से सदाय पहले सबस्पहले नंबर सीरो यह सीखो आप पहले जैसे ए आता है एक नंबर पर सब लोग याद करो यह टेवल बहुत ज्यादा जरूरी है क्लास के आरंब में टेवल इसलिए समझा रहा हूं ताकि आप यह आने वाले जो कॉश्चन है दो अजार इकीस में जो पेपर आय है दो अजार बाइस में जो पेपर आया है उस पेपर को आप आसानी से सॉल कर सकें मैं आपर दो अजार इकीस दो जार बाइस के एमसी क्यूज भी करवाने वाला हूं तो यह टेवल हमको जरूरी है एसे लेका एस तरवार से एक नमबर पर बी आता है दो नमबर पर सी आता है तीन नमबर पर तो आपको पता है आप लोग यहां तक तो जानते ही होंगे पांच नमबर तक आप जानते होंगे कि ये पांच नमबर तक तो आपको याद हो गई होगा इतना मैं मान के चलता हूँ, तो आप कर लो G7, G के साथ साथ लगा लो, G7 की मिटिंग होती है जैसे अभी G20 की मिटिंग चल रही है ना इंडिया में, उसी तरीके से G7 की मिटिंग भी होती है G समू है देशों का, तो G7 उस तरीके से याद कर लो, है ना, I know, I know, I know अंग्रेजी बोलने का भूस सवार है था ना, I know, I know, I know, तो यहां से I know को याद कर लो, I know मैं आपको बहुत बार इन चीजों को repeat and repeat and repeat कर वाँगा, आप लोगों को याद हो जाएगा, चिंता ना करें G10, G आता है 10 नमबर पर, क्या आता है सातियो, G10, क्या आता है, G10, G10, G10 दे 10 नमबर पर आता है K11, L12 और इन चीजों को जरूर याद करना M और N को, M 13 नमबर पर आता है, N 14 नमबर पाता है, O 15, O लाल बुरसेट, हरी बुरसेट, O 15, क्या आता है सातियो, O 15 पी सोला, पीकर्स हो गया, पी सोला मतलब लिंक बैठाओ, देखो लंबे समय तक अगर आप याद करना चाहते हो किसी भी चीज को, तो आप रोज मर्रा की जिंदकी से उस चीज को आत्म साथ करने की कौसिस करो, कि रोज मर्रा की जिंदकी में जो चल रहा है ना, उसको आप ल क्यों सत्रा खत्रा क्यों सत्रा अंत्र लिंक मनाने की कौसिस करो, लोंग समय तक याद लाव हम तभी रख पाएंगे जब लिंक बनाईगे, क्यों सोला, अब आपने T20 के मेस तो देखे होंगे U 21, U का मतलब तुम, 21 का मतलब होता है best, एक शब्द होता है 19 और 21, हम नहीं कहते, या तैयर 19 है या 21 है, या 21 का मतलब होता है best, आरे तुम best हो, चेलो, तुम best हो, U 21, U 21, तुम best हो, लिंक बनाने की कॉसिस करो मेरा कहने के मतलब यह है U21 लिंक बनाने की कॉसिस करो अब ऐसा तो V22, W23, X24, Y25, Z26, यह हमारी एक क्या है लिंक बनाने क्या आप यहां पर इस तरीके से कॉसिस कीजिए अब यह आ गया साथ यह उल्टा सुल्टा शब्द अब यह आ गया उल्टा सुल्टा अब यहां पर क्या है कि हमको विपरीत याद करना है विपरीत याद करना चिंता ना करे मैं क्लास में तनी बार रिवाइज करवाओंगा कि नंबर सीरीज आपकी दिमाग में फिट हो जाएगी अजरुद्दीन का नाम याद रखो जब मुझे जिस टीचर ने पढ़ाया था उस समय ट्रिक बताय थी अजहर इसको आप अजहर के नाम से याद करो लिख लो लिख लो अजहर वह अजरुद्दीन भारति टीम के कप्टान थे बहुत बड़े कप्टान वह थे बाद में फिक्सिंग का आरोप लगाया था उसको पर तो ए जएड बी वाई बाई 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 लिखो कौपी में बाई बाई ऐसे लिखो याद रहे जाएगा बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ क्या हो गया सिक्सर astero किसा लिखो जो कोपी निकालो सिक्सर लिखो पोग Mario दूद वाला लिंक मनेगा इसे न 10 वाला याद रखो Earn पता लग जागा डीक व होता है। मेरी क्लास सारी ट्रिक पर ठीक हुई है हर चीज आपको ट्रिक मिलेगी मुझे आने केडमी पर ललन टॉप गुरूजी के नाम से लोग जानते हैं आपको पता नहीं है यह मैंने केडमी पर पिछले तीन साल चार साल से वहाँ पर पढ़ा रहा हूं तो वहाँ पर मेरी ट्रिक्स को लोगों ने ललन ल्लन टॉप ट्रिक है यह सारी तो मुझे लल लन टॉप गुरूजी कहते हैं वहाँ पर तो दी ड्व दूद्वाला क्या हो के सातियों दूद्वाला दूद्वाला अब है एवरी एवी एवरी डेएवी एवी एवरी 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 डेएव्य average इवी का मतलब उल्टा everyday, ev मतलब everyday इसके बाद मैं a पर u huge, huge link लगाओ, यहां everyday लिख लो यहां पर everyday लिख लो, यहां पर fuse लिख दो fuse लिख दो, हिंदी में लिख दो, याद हो जाएगा fuse लिख दो, यहां पर fuse यहां पर fuse लिख दिया, copy बना लो math की एक अलग से इसके बाद मैं gt grand track rod share sa surin बनाया था, आपको बता इसको gt कहतो आप gt gt rod grand track rod gt rod share sa surin बनाया था वारत में gt g का मतलब g का उल्टा t, t का उल्टा g ok, आजाओ h और s hi sania hi sania, hello hello սानिया hi sania, sania के नाम से यत कर लो hi sania, है इस आजा say CAN,ение कर दो honest second ठीक है ir incorrect Indian relation और Indian Railway Indian Railway कुसभी तरीके से यत कर लो Indian relation या फिर Indian Railway किस भी तरीके से यत कर लो Indian Railway या फिर in ir मतलब Indian Railway या फिर Indian relation जिस भी तरीके से यत करना चाह infin जे Q, एक हीरो इनी है, सिरलंका की जेकलिन, उसके नाम से याद कर लो, जे का उल्टा क्यू, जेकलिन, जेकलिन से याद करो, जे का उल्टा क्यू, जेकलिन, जे का उल्टा क्यू, जेकलिन, एक कपिल, केपी, कपिल से नाम याद रख लो, और L-O, मिरे नाम से याद रख लो, या फिर लव कर लो एलो वी लव और एम एन मन एक मूवी आई ती साते हो मन आमिर खान और मनिसा कोईराला की बहुत सुन्दर गाना है एक इसमें गाने का नाम बूल रहा हूं पर बहुत सुन्दर है आप लिके उसके बोल लिखकर बताओ तो देखें कौन सा गाना था तो एक बार सरसरी नजर दोड़ा लिजे इस पर ये हमको सीखनी है ये सारी उमीद है ये आप लोगों ने ध्यान से पढ़ लिया होगा अब हम नंबर सीरीज के कॉशन पर चलते हैं मैं सबसे पहले आपको 2021 के कॉशन करवाऊंगा देखो आज तक की जितनी भी एक्जाम लग सवाल दी थी तो हम सबसे पहले 2021 के कॉशनों को लेने वाले हैं और भीड़ने वाले हैं कि कितने आसान सवाल थे 2021 में जो नंबर सीरीज में हमसे पूंचे गए थे आए सबसे पहले सातियों कॉशन नंबर दो करो ये सवाले को करो आप हमको दे रखा एक तीन छे दस और एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक लेकिन रिष्टा वो ही रहता है जो पहले और दूसरे में हैं यानि एक रिलेशन के आधार पर आगे बढ़ना होता है जैसे उधारन के रूप में समझते हैं फिर कॉशन पर आता हैं इसका मतलब क्या हो गया जैसे 2 आ गया उसके बाद में 4 आ गया उसके बाद में 6 आ गया उसके बाद में 8 आ गया उसके बाद में 10 आ गया उसके बाद में 12 आ गया इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पर प्लस दो हो गया यानि प्लस दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो यानि हर किसी में प्लस-प्लस-प्लस दो-दो होता है चला गया यानि कि यह एक स्रंकला है यह क्या है एक प्रकार की एक रचना है स्रंकला है तो चलिए साथियो कॉश्ण नमबर आप मुझे दूसरे का आउसर करके बतलाइए फटा-फट आउसर कीजिए गाइज बहुत भड देखो आप लोगों ने आंसर कर लिया 15 आंसर आया कैसे है इस चीज को समों वो कहते हैं करत करत अभ्यास के जड़ मत होत सुग्यान और रसरी आवत जातते सिल पर पड़त निसान मैं तेक ऐसी चीज़े जो सबसे ज़ादा आप लोगों से अभ्यास मांगती है कि जितना आप लोग अभ्यास करोगे उतना ही आपके लिए बैटर होगा तो यहाँ पर क्या है साथियो एक और तीन इसके बीच में प्लस दो कांतर है बाई एक से और तीन के बीच में प्लस दो कांतर है जाहिर सी बात है कितने कांतर है साथियो एक और उसके बीच में कितना ह का अंतर अब 3 और 6 के बीच में 3 का अंतर है तो अगला अंतर क्या होगा प्लस 5 का होगा देखो एक सीरीज बन की 2019 की exam में आया था और 2021 की exam ऐसी exam ती जिन्हों ने धमा का मचा दिया था बच्चे बच्चों में तराही मान तराही मान कि स्थिति हो गए दिख चैनल क्या पेपर पूछ लिया गया है जब कि इतना शरल सभल पेपर उस समय आया था ओके आया मजा अब हम अगले कौशन की तरफ चलते हैं और ये कौशन है साथ यो कौशन नमबर तीन ये कौशन हमसे 2020 में पूछा गया है करिए आप ट्राइ करो पांच मिनिट मैं आपको सिखाऊंगा पिर ये कैसे करना इस कौशन को क्लास अठक रही है के यार मेरे मोबाइल में क्लास अठक रही है अगर ऐसा है तो मैं दूसरे मोबाइल में ट्राइ करता हूं सई चल रही है मेरे मोबाइल में अठक रही है क्लास सई चल रही है यह सर अठक रही है नो सर वो आपके नेटवर्क की वज़े सटक रही होगी ठीक है निमलिक संख्या क्रम में गलत संख्या का आपको यहाँ पर पता लगाना है नहीं है डगरी सर इसका नेट कम होगा अरे फिर तो कोई दिक्कति वाली बात नहीं है न यार चलिए यह वाला कॉसल कीजिए देखो आपका इंटरनेट की वज़े से कोई दिक्कत होगी क्लास हमारी यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से चल रही है इस वाले कॉश्चन कीजिए थोड़ा सरल कॉश्चन है फिर हम अगला कॉश्चन करवाएंगे आप लोगों से चले पिछला कॉश्चन पर आएंगे पहले इस वाले कॉश्चन करो सारे कॉश्चन ही है यह चिंता ना करें आप लोग पर एक क्रम से चलेंगे हम लोग ताकि लेवल मेंटेंड कर सकें जीरो से हीरो तक का सफ़रत्य करना है हमको देखो यहाँ पर क्या है हमको तीन संख्या निकालनी है एक दो तीन हमको तीन संख्याओं का पता लगाना है जब भी हमारे सामने इस प्रकार की एक्वेशन आ जाए तो मैं हमेसे एक ट्रिक का उप्योग करता हूँ वो ट्रिक क्या है कि आप इसमें से अंतिम शब्द को पकड़ लो आप अंतिम शब्द का रिलेशन निकालो आपको तीनों शब्दों का रिलेशन निकालने की आवशकता नहीं है किसी एक शब्द को पकड़ कर आप उसका रिलेशन मेंटेन कर सकते हैं उसका रिलेशन निका सकते हैं जैसे बी और एक बी कितने नमबर पर आता है दू नमबर पर baik कितने नमबर पर आता है च्यार कंई राइट वी और heaps की कि रे लिसने एफ और एल होता है बारे नमबर पर और एफ होता है छे नमबर पर एल आता है बारे नमबर पर एफ है छे नमबर पर तो दोनों के बीच का अंतर क्या हो गया दोनों के बीच का अंतर हो गया कितने का अंतर हो गया सात्यों दोनों के बीच का अंतर प्लस छे का इनके बीच में अंतर हो गया कितने का अंतर हो गया प्लस छे का यानि हर एक सीरी इस में दो-दो प्लस होते जा रहे हैं, क्या होते जा रहे हैं, दो-दो प्लस होते जा रहे हैं, तो L आता है सातियो, एल बराबर बारा, बारा प्लस आठ बराबर बीस, और बीस नमबर पर कौन सा आता है, टी आता है, क्या आता है, बीस नमबर पर टी आता है, तो हमको अंतिम शब्द में कहीं पर टी डूणना है, यहां पर टी है क्या नहीं, यहां पर टी है क्या नहीं, यहां पर भी नहीं, टी सात्यों ये रहा, इसका मतलब 20 का करेक्ट आंसर है, हमको और चीज मिलाने की जरुत नहीं है, ललन टॉप ट्रिक लगानी है, और एक अंक को पकड़ना है, पिछली वाली सेंख्या को, और आंसर हमारे पास है, तो इस प्रिकार से इस कॉशन को करना है, जो अभी हमने किया है सात्यों, सर रिपीट कर दीजे एक बार नीतु, रिपीट कर दें एक बार नीतु इसको, कर देते हैं, देखो नीतु बेटा, ध्यान से सुनो, आप लोग जितने भी लोग है न, एक बार किया पचास बार इस सवाल को मुझसे पूछ सकते हो, आपको, यहां पर भी तीन शब्दों का जोड़ा है, नि तीन शब्द को क्वक्ड़ा है, एक जोड़ा, दो जोड़ा, तीन जोड़ा, यहाँ पर भी तीन शब्दों का जोड़ा है, तीन शब्दों का जोड़ा है, तीन शब्द हमको यहाँ पर निकालने हैं, तो हमने क्या किया कि तीनों शब्दों को मिलान ना करते वे, ट्रिक लगाई और अंतिम शब्द का रिले 4ुट को अगला संक्या हमारी एल है अप एल कितने नंबर पराता है थोड़र पहले ही अउने समझाए तो छे और बारे की वीच माहने के लगई अगली रूड़ है और संक्या जोड़ा है क्योंकि यह जो चैन बन रही है ना यह दो की बन रही है चार छे आठ ऐसे चैन बन रही है नहीं तो आगे क्या होगा बारे बारे मागर आठ जोड देंगे तो 20 आ गया और 20 जिस भी शब्द पर आता है वह साथ यह ती यानि 20 सब्द का अरत होता है तो यहां पर जिस भी शब्द में T है, वो ही हमारा आंसर है, किसी को समश्य हो तो बतलाओ guys, everybody, किसी भी को समश्य हो तो मुझे समझाईए, बतलाईए, सर, option 2 में, अगर 2 में, अगर T मिल गया, तो क्या करेंगे, बहुत बढ़िया सवाल पूछा है, अगर 2 में T मिल गया, तो हम उसका भी relation निकालेंगे, पर ऐसा होता नहीं है, हम उसका भी relation निकालेंगे, बट ऐसा होता नहीं है, हम उसका भी relation निकालेंगे, ठीक है, आगे बढ कॉशन पर हम लोग जंप करते हैं और यह साथ यो कॉशन नमर शिक्स अब यहां पर क्या है कि जोड़े दे रखाए एक जोड़ा दो जोड़ा और तीसरा जोड़े की तीन अंक निकाल लें हमको और चौथा जोड़ा लगाओ एक चैन बनाने की कॉसिस करो आप लोग साथ यो मजा आ रहा है ने पढ़ने में लाइक कर दो वीडियो के एक बार आगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो आप लोगों ने सी आंसर दिया यहां पर क्या दिया सातियों आप लोगों ने अधिक तर लोगों में कॉमेंट्स देख रहा हूं इस मोबाइल में यह रा मेरे पास मोबाइल इस मोबाइल में कॉमेंट्स देख रहा हूं यह रा मोबाइल यह रा मोबाइल मेरे पास में इस वियाई जी आनसर आया कैसे, सवाल तो ये है सबसे बड़ा, चलिए, देखो, अब इसको हम कैसे करेंगे, देखो एक जोड़ा हमारा ये रहा, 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 पहले क्या होता था, हमसे अंतिम जोड़ पूछा जाता था, लेकिन इस बार हम से बीच वाड़ा जोड़ा पूछा गया है तो बहुत से लोग ऐसे होंगे, जो बीच वाड़ा जोड़ा देखकर घवरा गयोंगे, क्या रव यह तो हमसे होई नहीं सकता, ऐसे आपको गवराणी की जौरत नहीं है, link हमको वही बिठाना है, वही link बिठाना है, आईए, समझ लेते हैं कैसे link बिठाएंगे, देखो, F और H, अब F कितने नंबर पराता है मुझे यह बताओ, 6 नंबर पराता है, H कितने नंबर पराता है, 8 नंबर पराता है, इन दोनों के बीच में कितने का अंतर हो गया, प्लाश 2 का अंतर हो गया, इतना तो, ये चीज़ समझ गया आप लोग, मैं ये कैसे निकाल रहा हूँ, ये चीज़ समझ गया क्या, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, ये, ये वाली question मैंने आपको सबसे पहले सम पर यह समझा था निक्लास के आम थे वहां से आ रहे हैं इस क्लास को रिपीट करके देख लेकिन रिए ना वेटा आंग को ओके तो हमने क्या लिए एफ आगे अगे अमरा छै नंबर पर एच आगे अमरा नंबर पर नहीं दोनों के बीच में प्लस का अंतर है इन दोनों के बीच में क्या है popike Gold का अंतर आप यहां पर अगर हमारा प्लस दो का अंतर है तो आए साथ्यों एच कितने नमबर पर आठ नमबर पर न मैं अमारा अगरा शब्ध क्या होगा अब प्लस 2 प्लस 2 कर लीजिए यहांपर प्लस दो हम प्लस 2 करेंगे इधर देखिए दुबारा देखिलीजे f आगे हमारा और h आगे हमारा 4 आता है 6 नमबर पर s आता है 8 नमबर पर दोनों के बीच में कितने हैं प्लस 2 का अंतर है अब h के बाद में अगला शब्द जो आना है उसमें भी प्लस दो का अंतर ही आएगा तो मान लो कि हम h में 8 में 2 जोड़ने हैं तो कितना आएगा 10 नमबर आएगा तो वो मुझसे अभी पूँच सकता है, अगर इत्तास अभी अगर किसी को जाउट है, तो मुझसे पूँच लीजिए, मैं आप लोगों के लिए बैठाओं या पर, डेली क्लास हुआ करेगी, रात्री नौ बजे अब से, हाँ बाद में हमेशा ये चैनल पर ये वीडियो रहेगा, तो आप लाइव ही देखने की कॉसिस करो, और हाँ आज तो मैं आपको छोड़ रहा हूँ, कोई बात नहीं है, क्लास बंद नहीं कर रहा हूँ मतलब, छोड़ रहा हूँ, पीटूगा नहीं, कल से एक पैन और अलग से एक रजिस्टर कॉपी बन जानी चाहिए, जिसके उपर मैथ रीजनिंग, NTA UGC NET की हेडिंग लिखी होनी चाहिए, जान रखना, क्योंकि मैं आपको आल यूनिट कम्पलीट करवाने वाला हूँ पेपर वन की, तो आल यूनिट कम्पलीट कराऊँगा, तो मैं आपको नौट्स बनाना सिखाऊँगा, क्योंकि दुनिया में नौट्स एक इतनी शांदार चीज है न, अगर आपने आप बना लिये न, तो एक्जाम टाइम में मोती चुनने वाला काम होता है यार, कि मोती चुन रखें, आमने कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तो एक्जाम के टाइम पर वो बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं, इसलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आज तो कोई दिक्कत नहीं है, कल से अगर मेरी क्लास में आए, जो होगी रातरी नौ बजे से, और किसी के पास एक नौट्बुक और पैन नहीं है, तो मतलब गर्दा मच जाएगा, और ऐसा भी नहीं है, कि कोई कोरे पन्ने, ऐसा नहीं कि कोरे पन्ने लेकर आगे, बकाइदा एक रजिस्टर चाहिए, एक डायरी चाहिए, इतना अच्छा रहेगा, उसमें हम उतने ही अच्छी सुन्दर सुन्दर लिखते हैं, और उसको उतने ही दिन तक साहेज कर रखते हैं, इसलिए रप के पन्ने नहीं होने चाहिए, अच्छा रजिस्टर होना चाहिए, अच्छी डायरी होनी चाहिए, ठीक है चलिए करतें आगे बढ़ते हैं स्कॉष्चन को आप लोग समझ गये हो बहुत बढया ये क्लास रोज 9 बजे होटी है क्लास टाइम रोज 9 बजा है क्लास टा薦 और निदे तसे में क्लास के टाइम लेहता हूझ सो रोगा क्योंकि बच्चे बार-बार इसमें टैक्स का कहीं आ रहा है कि नहीं आ रहा है इसमें टैक्स का कहीं ओप्षिन नहीं आ रहा है कल की क्लास में लिख देंगे चलो जाने तो, यह class रोज 9 बज़ हुआ करेगी, अगले question पर हम लोग jump कर जाते हैं, यह question दिख रहा है, यह वाला करो, वर्ण स्रंकला में क्या है, dy, jx, ow, sv और v u के बाद में अगला पद कौन सा होगा, यहाँ पर, यहाँ पर जो आएगा वो अगला पद बताओ, लगाओ चलो, दिमाग लगाओ बताओ करो, अरे भई, पहले दिन, आज पहले ही दिन है क्लास का, आज पहला ही दिन है क्लास का, मैंने actually हुआ क्या था, मैंने जब से यह YouTube चैनल बनाया, तब से मैं हमेशा guidance वाली वीडियोज अपलोड किया करता है, इस चैनल पर, मैंने कभी भी ऐसे वीडियोज नहीं डाली, बट मैं आज सोचा क्यार क्यों न, मैं आप लोगों के लिए इस तरह के क्लासेज भी याँ पर लेकर आया करूं, डेली, नो बजे, रात्री, नो बजे, ऐसा समय है कि सब लोग खाना वाना, खापी के तयार होकर क्लास को देखा करो, अभी मैं पेपर वन की लूँगा, बाद में औ भी और डी होगा, ऐसे नहीं भाई, कन्फर्म, यह बी और डी होगा, क्या मतलब होता है, आपके सामने question है, मिलाएगा अरे भाई साथ ऐसे मिलाना इधर देखो इस D को इस J से मिलाओ और इस Y को इस X से मिलाओ इस तरीके से लिंक बनाओ फिर इस J को इस Q से और फिर इस X को इस W से ऐसे मिलाओ, एक शब्द सोड़कर अगले शब्द से उसका रिष्टा ढूंडो, एक शब्द सोड़कर अगले शब्द से उसका रिष्टा ढूंडो भाई, ऐसे अंदाजों से काम नहीं चलेगा, कुछ लोग B आंसर दे रहें, X, T इसका सही आंसर होगा, और ये आपका बिल D दिख रहा होगा, और यहाँ पर X दिख रहा होगा, D कितना नमबर पर आता है, कितना नमबर पर आता है, D, 4 नमबर पर आता है, अरे माप करना J D दिख रहा होगा एर J दिख रहा होगा D कितने नंबर पर आता है 4 नंबर पर A, B, C, D 4 नंबर पर J कितने नंबर पर आता है 10 नंबर पर J 10, J 10, J 10 प्रिक बता इती ना 10 में से 4 गटा दिए तो इसके बीच में क्या है प्लस 6 का अंतर है कितना अंतर है प्लस 6 का अंतर है भाई D आता है 4 नंबर पर J आता है 10 नंबर पर तो दोनों के बीच में अंतर कितना हो गया 6 का अंतर हो गया न अरे यार ये देखो D आता है 4 नंबर पर J आता है 10 नंबर पर तो इन दोनों के बीच में कितना अंतर हो गया प्लस कितना हो गया छे का अंतर हो गया इनके बीच में कितने का अंतर हो गया प्लस छे का अंतर हो गया ठीक है अब आ जाओ यहाँ पर J है और अगला शब्द है O O कितने नंबर पराता है 15 नंबर पर ओ पंद्रा, ओ पंद्रा, मैंने आपको कितने बार बोला था, ओ कितने नंबर पराता है, पंद्रा नंबर पराता है, जे कितने नंबर पराता है, दस नंबर पराता है, अर्थात, इन दोनों के बीच में पांच कांतर है, प्लस पांच कांतर है, इन दोनों शब्दों के बीच में plus 5 कंतर, आप हमको क्या पता लग रहा है, कि एक नमबर घटता जा रहा है, क्या जा रहा है, एक नमबर घटता हुआ, जा रहा है, अब देखो, O आता है 15 नमबर पर, और S आता है 19 नमबर पर, तो कितना हो गया, plus 4 कंतर हो गया, अब S हमारा 19 नमबर पर आता है, तो V कितना नंबर पर आता है वी आता 21 नंबर पर तो मतलब प्लस तीन कंतर हो गया इसी तरीके से यू में वी में अगर दो जोड देंगे जैसे वी कितना नंबर पर आता 21 नंबर पर और यहाँ पर अब relation ढूंडेंगे, एक शब नमने x निकाल दिया, अब x निकालने के बाद क्या हुआ, कि इस संक्या में x है, यहाँ पर x नहीं है काट दिया, और यहाँ पर भी x नहीं है, काट दिया, अब यह दो option तो हमारे वैसे ही कटके, अब हम निचली वाले संक्या का भी मिलान करने वाले हैं, आइए, निचली वाले संक्या को मिलान करेंगे, यह है y और यह है j, कितना है, यह है y और यह है x, यह है y और यह है x, x y, माइनस एक कंतर है कितना है माइनस एक कंतर आप मुझे आप कॉमेंट्स करके बताओ कि Y कितने नंबर पर आता है और X कितने नंबर पर आता है मैंने थोड़ी देर पहले ही किया था कि X आता है 27 नंबर पर और Y आता है कितने नंबर पर कितने नमबर पर अब नहीं बताऊंगा चलो बताओ, कॉमेट्स करके बताओ X 24 नमबर पर आता है बोलो Y आता है बेटा 25 नमबर पर Y आता है 25 नमबर पर X आता है हमारा 24 नमबर पर यानि कि माइनस एक कंतर हो गया दोनों के बीच में अब दोनों की बीच में कितना हो गया, माइनस एक कंतर हो गया, अब ये बताओ, ये X और ये W, X आता है 24 नंबर पर, W कितना नंबर पर आता है, 23 नंबर पर, तो माइनस एक कंतर हो गया है, अब ये W और V, इसके बीच में माइनस एक कंतर है, और V और U के बीच में माइनस एक कंतर है इसी कड़ी में यू में से भी हम एक नंबर घटा देंगे अब मैंने आपसे क्या का यू 21 ट्रिक बताई थी ना यू यानि तुम यू आनि आप लोग और 21 मतलब बेस्ट आप लोग बेस्ट हो यू 21 की ट्रिक बताई थी यू 21 तो 21 माइनस एक करेंगे तो बराबर 20 आया तो T T 20 क्या शब्द है T 20 तो हमारा सही आनसर हो जाएगा X और T अब बताओ मजा आराक नहीं आरा अब बताओ साथि हू मजा आराक नहीं आरा इतनी बड़ी संख्या में लोग देख रहे हैं बताओ मजा आराक नहीं आरा कर वाँगा बाद में रिसर्स कम्म्यूकेशन आई सीटी हर चीज को मैं कम्प्लीट कर वाँगा मजा रहा है पक्का पक्का बजा रहा है ना यार मैंने इस एक्जाम को कई कई बार पास कर रहा है जब मैं मुझे याद है यार एक्चली क्या था कि अभी हम थोड़ देर पहले ही यह ना अभी मैं दिल्ली द्वारिका में रहता हूँ और दिल्ली द्वारिका में पता नहीं इतने सारे मच्चर बहुत जाते हैं गर्मियों में तो धीर धीर बढ़ने लग जाते हैं मैं सोच रहा था कि जब मैं यून दिख रहा है ईस तरीके की था रहा करते दो जिस यूंसिटी से मैने पीच डि किया था तो एक बार स्टक पर सो गया विलब ऐसे इसा कोई आप यह जाते थे यार मतलब ऐसा कोई होने था जा तरह वह वह बैंच लग रही ती गर्मियों का दिन था पता नहीं कहां से आए ठक रहे थे यार वह रही लोट कर वह नीद आ ग पुरूना आ रहा था कि भाई भगवान बचा ले और मतलब कैसे भागे हैं कि वहां से हम यह मैं जानता हूं मतलब ऐसा लगता है कि मच्छर इतना सा प्राणी जो इतने बड़े मेरे जैसे मिलब 6 फुट के आदमी को मतलब उठा ले जाएंगे तो मुझे मैं आज हम यही बात कर रहे थे घर पे बैठे में इनकी यहार यह मच्छरों का तो गर्मियों और तकड़ा काम हो जाता है तो बड़ा आलत गराब होती है आप लोगों के साथ भी ऐसा हो गया क्या हाँ हाँ सुर्भी आप सही कह रही हो आप दिल्ली में एबिट हो जाएगी मच्छरों की बुरी आलत है दिल्ली में मच्छरों क्या करें बुरी आलत है ओके गाईज बड़ी संख्या में लोग देख रहे हैं डेली नौ बजी आया करो अगले कॉस्चन पर हम लोग जंप करते हैं स्रंखला पड़ा रहा हूं मैं आप लोगों को चलिए ये कॉस्चन हमारा 2018 में आया है मैं आपको बतला दू कि मैं इस क्लास में 2022 2021 2020 और 2019 2018 के कॉस्चन करवाऊंगा 4-5 साल के आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें एक एक चीज आपको बेसिक से समझाए जाएगे एक एक चीज आज ही मैं आपको नमबर सीरीज खतम कर दूँगा कला हम दूसरी प्रस्णाव लिपढ़ेंगी चलिए एक जोड़ा हमारा ये रहा एक जोड़ा ये रहा और अगला जोड़ा है जिसमें तीन शब्द पूछे गए है बस उनका लिंक जमाना है इसका संबन्द इससे निकालो इसका संबन्द इससे निकालो, और इसका संबन्द इससे निकालो, हमारा आश्र आ जाएगा. लेकिन मैंने आपसे क्या कहा, लललन टॉप ट्रिक लगाओ और एक शब्द को पकड़ दो. मैं आपसे ये कहना चाओंगा, तुम एक शब्द को पकड़ो. D का सम्मद K से K का सम्मद S से S का सम्मद B से B का सम्मद L से ये निकालो अगर ये चेन आगर आपने निकाल ली तो आप उत्तर तक पहुँच जाओगे हमेशा जब भी multiple questions आते हैं आपको अंतिमंक ही पकड़ना है अंतिमंक का relation बनाकर आप इस question को कर जाओगी चलिए गाईच करते जाएए मैं यार इस class के लिए बहुत excited था actually ये हुआ था कि जब मैं पहले इस question को रेक किस्सा सुनाता हूँ आप लोगा होगो बड़ा मजधार एक बार इस वाले question कर लो चलिए answer कीजे चलिए answer कीजे stream offline क्या दिक्कार रही है कोई stream को दिक्कत है क्या sir class रुख गया network की I think चल गया चल गया actually क्या कि मैंने इसके latency है न वो बहुत ज़्यादा बड़ा रखी है एक feature होता है OBS के अंदर की आप चाहो तो ऐसा भी इसमें क्या होता है एक feature होता है कि अगर मैं चाहूँ न तो जैसे मैंना अभी बोला hello अब यह hello आपके पास 5-10 सेकिंड बाद में जाएगा पर मैंने वो हटा दिया है मैंने सोच है कि मैं जैसे ही hello करूं आपके पास भी hello जाना चाहिए इसमें न बहुत तकड़ी internet लगती है तो कई बार अगर internet उपर नीचे हो जाती है न तो ऐसी समझ्या आती है बट यह चल तो रहा है न क्या दिख्या था चल रहा है चल तो रहा है ना है चल रहा है नहीं समय आप लोगों के पास में अब इस question को करिए पहले किस्ता सुना लेता हूं चलो पहले किस्ता सुना था हमारे गुरुजी थे बद्री गुरुजी बद्री मास्टर जी हमार गाउं की थे ब बड़े रसीले आदमी हैं मतलब बहुत किस से विस्ते सुनाया करते थे वो एक डम तो वो क्या करते थे कि हमेशा वो अंग्रे जी के टीचर थे तो उन्होंने कोई सवाल दे दिया तो हम लोग ना पीचर बैट रहते दिवार पर मैं हम लोग ना ऐसे दिवार पर पीट लगा कर बैठने वाले स्टूडेंट थे अब होता है कि वो टीचर की खासियत थी कि वो कॉशन दे देता तुम कहीं से भी टीप लो जैसे कोई वो ने किसी एक दूसरे के कौपी में से देख लिया किसी दिखा दिया वह यह ऐसे यह मुना उठा सब आर इसके लिए हम सबनामों के लेड़की और दोनों की ती आगे बला ले ले लेता था एससे सता यह यहां पर आण आप बता बटा कि मुचम पढ़ियो तुने साही कर दिया मैंने माल लिया पर यह पता कैसे पता लगा कि यह इसका अंसर यही आने वाला है और उसके बाद में जो कान मरोडा करता था वो कमाल का था यार कि कि मैं कल से सीजन और देख्यां आप चलिए इस को अम लोग कर लेता है हमने इसमेंग अंतियीं शब्द को पकड़ने की साहइं कि कितने WILL के कितना नमर पता है कस कितने नमर पता को önem कितना नमर पता ह्यूम लिखो कॉमेंट्स अचि जिख लamat ओ साथतं के आता है साती हो औरे मैं यूटूब कहां गया चलतो रहा है ना चल रहा है किस्वाइद्ण के लोग्हीं दोणों के के वीट में 7 का अंतर है 7 कितने का अंतर है साथ का अंतर है अब के 11 के और स का समभन बताओ के कितने नंबर पराता है और S कितना नमबर पर आता है बताईए मुझे कॉमेंट्स करके बताईए सबके सभी 19 का अंतर आता है मतलब यहाँ पर 8 का अंतर आ गया यहाँ पर सात्यों 8 का अंतर है यहाँ पर 9 का अंतर है यहाँ पर 10 का अंतर है यहाँ पर 11 का अंतर यानि एक एक अंतर यहाँ पर लगातार बढ़ता गया और उसी के अनुसार यह हमारा आंसर सातियों, यहाँ पर कौन सा आ गया, यह वाला आंसर आ गया, किसी को यहाँ तक 0% भी समश्या है, यह मैंने जल्दी जल्दी करवा दिया, मुझे लगा कि आप से आता है, अगर किसी को 0% भी समश्या है, तो मुझे बताओ, 0% भी समश्या है, तो मुझे बताओ, 0% समश्या है, तो भी मुझे बताओ, किसी को 0% समश्या है, वो मुझे बताओ, कि गुरुदी हमसे यह नहीं हो रहा है, उसका कल्यान हम करेंगे, स्वेम करेंगे उसका कल्यान, एक भी चेला छूटा ज्यारेफ संकल्प टूटा वोईस नहीं आ रही है ऐसा कैसे हो सकता वोईस नहीं आ रही है वाई वोईस तो आ रही होगी ना सब आ रही है वोईस वगरा सब अलो वोईस तो आ रही है बैक्ग्राउंड म्यूजिक भी आ रहा है वोइस भी आ रही है और बैक्ग्राउंड म्यूजिक भी लगा रहा है आप लोगों के लिए और क्या चाहिए बैक्ग्राउंड म्यूजिक आप मैं कॉमेंट देख रहा हूं कि किसी कोई समश्चा तो नहीं है से सर्थ ह। थोढ़ा बेसिक्स और ट्रिक बता दो एक तो कॉसिस करना इस dios ठाट से देखने की आफ मैसे जिलोग know it तो मैं आप से कहना चाहँगा है कि इस इस वाले mobile में क्या दिक्कत आरे थिए मैं इस वाले इस question को हम बेटा दुबारा से कर लेते हैं, इस वाले question को हम दुबारा से कर लेते हैं, जिनको basics नहीं आते हैं, उनको फिर से समझा देते हैं, देखो, हमने क्या किया, हम इस समय पढ़े स्रंखला वाले questions, स्रंखला का मतलब होता है, एक के बाद एक पुन्रावर्ती, जैसे, अगर यहाँ पर ऐसा है, तो फिर ऐसा है, तो फिर ऐसा है, फिर ऐसा है, तो फिर आएगा, फिर ऐसा है, तो फिर आएगा, यानि कि एक चोटी सिंखा, फिर बड़ी सिंखा, चोटी सिंखा, बड़ी सिंखा, चोटी सिंखा, यानि कि इनकी पुन्रावर्ती हो रही है, स्रं आता है चार नंबर पर और जो के हैना सातियों यह कितने नंबर पर आता है यह आता है ग्यारा नंबर पर के ग्यारा अब इन दोनों के बीच में जो अंतर है ना वो कितने का है प्लस साथ का अंतर है इन दोनों के बीच में प्लस साथ का अंतर है सातियों कितने का अंतर है प्ल को है कितना नमब पर 11 नमबर पर जैसा कि अमने यह दिख Kelly हमारा ग्यार नमब पर आप इसका मर फिर से निकालेंगे एस कितना नमबर पर हमारा एसमारा 19 नमबर पर है अभ 11ौa 19 माइनिस 11 हो जाएगा तो प्लस 8 कंतर इसी प्रकार से जो S है ना हमारा S और B के बीच में किंटर अब आपको confusion हो गया होगा कि गुरुजी इनके बीच में अब अंतर कितना आगा क्योंकि बी तो दो नमर पर आता है आपने यहाँ पर प्लस नो का अंतर क्यों बतला दिया यह आपके मन में आ रहा है कितने लोगों के मन में यह आ रहा है अगर आ रहा है तो पहले क्यों नहीं पूछा पहले क्यों नहीं पूछा अगर आ रहा है तो रा केस पाण्डे बार-बार एक कॉमेंट मत करो प्लॉस्ट भी की क्लास हम लोग नहीं करवाते हैं अनेकेडमी पर हो ती है मैं वहँआपर पढ़ाता हूँ तुम क्लास जोइन कर सकते हो चाहूँ तो वहाँ पर पर यहां पर इस channel पर प्लॉस भी class नहीं होती एक comment को बार-बार मत करो class disturbance होती है एक class को बार-बार, मत करो एक comment को बार-बार इस question के बाद बताऊंगा class कैसे होंगी इस question के बाद बताऊंगा मैं आपको class कैसे होंगी आईए, अब हम इसका आर्थ समझ लेते हैं कि यह किस प्रकार से हुआ है, S सात्यों हमारा 19 नंबर पर आता है, और B से हमको सम्वन ढूंड़ना, इदर आईए, देखो, ये देखो, S कितने नंबर पर आता है, 19 नंबर पर आता है, और B कितने नंबर पर आता है, दो नंबर पर आता है, अब देखो, S के बाद में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, कितना आ गया यह 9 का अंतर आ गया है आपर देखो S और B के बीच में कितने का अंतर आ गया 9 का अंतर आ गया देखो S है 19 नमबर पर हम यह से गिनेंगे 1 2, 3, 4, 5, 6, 7 8 और 9 यानि कि कहने का मतलब है कि जब A, B, C, D वाले कॉशन करते हैं तो इसमें चैन बनती है Z के बाद में खतम नहीं होता Z के बाद में फिर से A से स्टार्ट हो जाता है इसी तरीके से जब हमने इस कॉशन को यहां पर किया तो इन दोनों के बीच में कितने का अंतर आ गया 9 का अंतर आ गया कितने का अंतर आ गया 7, 8, 9, 10 अगला अंतर क्या है सात्यों 11 तो L में क्या करेंगे हम 11 प्लस कर देंगे तो L आता है 12 नंबर पर 12 प्लस 11 किया 12 प्लस 11 किया तो 12 दुना 24 23 नंबर तो 23 नंबर पर हमारा शब्द क्या आएगा W आएगा और सात्यों C आंसर सही हो जाएगा इस क्लास को बिगनिंग से देखने की आपको आवशकता है जहाँ पर आपको मैंने इस सारणी को समझाया है अच्छी तरीके से चलिए करिए ये वाला कॉशन करेंगे डरिये मत कॉशन देखकर मैं पानी ले आता हूँ डरिये मत मद आ रहा है करिये को से लगो देख्या तीन मंत पर कोर्स होना पॉसिबल नहीं है मैं तो इमांदारी से बोलता हूँ याँ आप लोगों कोर्स नहीं होगा आपका तीन मैंने में पर तीन मैंने के लिए जोईन कर लो पुरानी क्लास देख रहा करो जाएगा तुम पुरानी क्लास देखना पड़ से क्योंकि यानिकेडमी पर क्या होता है सबस क्रेप्सट्र से बदेख में पॉरॉजिटिव पारुटेव माँ पर कि कि आमने सबस्क्रेपिशन लीतraw तुम पुरानी क्लास भी देख सकते हो तो जो कलाकार आदमी होता है पुरानी क्लास को फटा पट देख लेता है डाउनलूड कर लेता कुछ भी कर लेता है तो आप तीन मेना भी जोइन कर लो हाह आप मेंसे जो अधिकांस लोग है साथ यो उन्होंने सई आंसर दिया है और कुछ लोगों अरे गलत मत कर वाई सी आंसर नहीं है इंदर दिखिये इक एक ऐसे है हमको क्या है इन दोनों शंक्याव का सम्मन संपनाना है विश। यिद्वित-उतिर तीन और श रहत पर कि एन दूनी क्यांटार का यह पलाष तीन और छे के बीच में कि तने का थे प्लस तीन कंतर ह प्लस और श्य कंतर है 6 और 10 के बीच में कितने कंतर है, प्लस 4 कंतर है, बहुत 6 से आगे 10, 4 का तंतर है दोनों के बीच में, 10 और 15 के बीच में 5 कंतर है, 15 और 21 के बीच में 6 कंतर है, तो जाहिर सी बात है, अगला अंतर 7 का होगा, तो 21 में अगर 7 जोड़ देंगे, तो 28 आएगा, एक अंतर हमारे इस 11 और 16 में 5 कंतर है, 16 और 22 में 6 कंतर है, 22 और 29 में 7 कंतर है, 29 और अगली संख्या कितना 8 कंतर आएगा, 29 में अगर हम 8 जोड़ देंगे, तो कितना आएगा, 37 आएगा, तो 28, 37 हमारा अंसर हो गया, एजी, सिंपल, इसलिए तो कहता हूँ कि मैत से आपको डरने की आवशकता नहीं है, आप तो रोज इस चैनल पर आजाओ, अपने सारे दोस्तों को बता दो, दोस्तों के साथ क्लास देखा, अगर जो लूड़ो क्यों नहीं कहलते हैं, आप लोग लूड़ो, इसको यह तो पं पंकेज से गर्मी लग लिया, गर्मी पढ़ने लग गई, आप अपने दोस्तों के साथ लूड़ो नहीं कहलते, सारे दोस्तों को बुला कर एक साथ लूड़ो कहलने लग जाते हो, अपने दोस्तों को बुला लिया करो, आप असमें बातचीत करते-करते, यहाँ पर क्लास भी देख लिया करो था क्लास की डूरेशन एक गंटे कित हम लोग रखेंगे रखेंगे कम से भी कम ओके मजा राये बहुत ही आसान है आज हमने एक दिन में नंबर सीरीज स्रंकला को पड़ लिया है अब एक कॉशन सात्यों थर्टीटू देखो अब तक आपने जितने भी जोडे देखे एक संख्या दो संख्या वाले जोडे देखे या तीन संख्या वाले जोडे देखे, यहाँ पर जोडे है ना, वो संख्यावन नहीं, वो अलग-अलग हैं, जब भी हम अलग-अलग जोडों की तरफ जाएंगे, और यहाँ पर हमसे दो अंग पूछे हैं, एक नहीं हमसे, कितना अंग पूछा है, दो अंग पूछा है, तो Z का सम्मंद W से, W का सम्मंद O से, इस तरीके से निकालो, एक शब्द को छोड़ कर, अगले शब्द से सम्मंद निकालने की कौसिस करो, कल्यान हो जाएगा, चले मैं साइट में ड्राओं, करिए, ओके, हाई अर्चना, आज पहली बार पढ़ा रहा हूँ यार इस चैनल पर, मैंने इस चैनल की सुरुवात 3-4 साल पहले की थी, जब मैं PhD मैं कर रहा था, पढ़ रहा था, तब मैंने इस चैनल को बनाया था, और मैं इस चैनल का जो content आना, वो मैं ऐसे डालना चाह रहा था, कि इस पर मैं information देता था आपको, जैसे UGC के को information आगी, higher education को information आगी, या नई सिक्षानीती कोई चीजी आ गई, या फिर मेरा PhD का जो अनबाव था, उससे संबंदित, प्रपोजाल, synopsis, इससे संबंदित information आपको दिया करता था, इस channel पर, और मैं हमेशाच सो रहा था, कि इस channel को मैं इसी तरीके कर रखूंगा, बट आज ही मेरे दिमाग और मैं ये विचार आया, कि यार, मुझे ना पढ़ाना चाहिए आप लोगों को, एक channel पर, फिर ये विचार आया, कि यार, एक तो है, कि मैं इसी channel पर पढ़ाऊं, या दूसरा, दूसरा channel बना लो, फिर मैंने सोचा कि ये दूसरा channel भी बनाया, मैंने, पर फिर मेरे दुमारा, मेरे दिमाग में विचार आया, कि यार, इतना बिजी रहता हूं, इतनी चीज कितने लोगों का प्रेम बिलता है इसलिए फिर मैंने यहां पर ही पढ़ाया और फिर मैंने मैं रीजनिंग इस्टार्ट करने के एक रीजन यह भी था अब इसे किसने पूचा सवाल दीपक कह रहें कि महा से पेपर फर्ष पूरा करा दीजे प्लीज अरे महा से आप डेली किलास में आओगे तो और आटमेटिक हो जाएगा आप महा से चिंता ना करें मैं तीनों यूनिट कम्प्लीट करवा दूं मैं सब के 10 के 10 यूनिट कम्प्लीट करवाऊंगा इस बैच का नाम मैंने अरजुन बैच रखा है अरे आप लोग न लेट दुड़ते हो न उनको फिर मज़ा नहीं आता ये बैच इसका नाम है अरजुना आपको उधर लिख रखा होगा अल कवर्ड आल यूनिट देखो ये लिख रखा कवर आल यूनिट आल यूनिट कवर करने वाला हूँ एंटिये यूजिशनेट 2023 पेपर वन डॉक्टर लोकिस बाली थ्री टाइम जे आरेफ बैच अरजुना ये रात्री रोज 9 बजे होगी कितने रात्री 9 बजे क्लास होगी रोज बस आपको आना है आज तो हमारी पहली क्लास है ये पूरा पेपर कम्प्लीट करवाएंगा आप जिनता ना करें चलिए इस कॉशन को किजिए आप चलिए आप लोगों का स्कोर देकर बड़ा अच्छा लग रहा है मैं बड़ा कॉन्फिडेंस मा आ गया अब देखो क्या है हमको इसका अंतर लगाना है जैड और डबलू अब मुझे बताओ जैड और डबलू में क्या अंतर है जैड और डबलू जैड कितने नंबर पर आता है जैड जैड 26 नंबर पर आता है डबलू 23 नंबर पर आता है इसका मतला हो गया 3 का अंतर है कितने का अंतर है माइनस 3 का अंतर है सात्यों कितने का अंतर है माइनस 3 का माइनस 3 लिखने जरूत नहीं है पर माइनस 3 का अंतर है अब यह जो W है और T के बीच में कितने का अंतर है T आता है 20 नमबर पर W आता है 23 नमबर पर तो 3 का अंतर हो गया समझते जाओ अब T और Q में क्या अंतर है Q कितना नमबर पर आता है Q आता है 17 नमबर पर और T आता है 20 नमबर पर माइनस 3 का अंतर हो गया अब Q से आगे माइनस 3 जैसे Q आता है तो हमारा एक शब्द क्या हो गया हमारा जो एक शब्द हो गया सात्यों एन क्या हो गया यह सब्दमारा एन आ गया अब उसी तरीके से हम ज एस और को का संबंद निका लेंगे अब यहाँ पर ओ कितना नंबर पर आता है हमारा पंदरा नंबर ओ पंदरा मैंने ट्रिक पता इती नहीं ओ आता है पंदरा नंबर पर S कितने नमबर पर आता है 19 नमबर पर इसका मतलब क्या हुआ कि इन दोनों के बीच में माइनस 4 कंतर है कितने कंतर है माइनस 4 कंतर है अब ओ 15 पर आता है कि आता है 11 नमबर पर इनके बीच में भी 4 कंतर है और K आता है 11 नमबर पर G आता है 7 नमबर पर इनके बीच में भी कितने का नमबर है 4 कंतर तो G 7 का आता है तो G आता है 7 7 मैंसे 4 गटाएंगे आएगा 3 3 नमबर पर A, B, C C आजाएगा N, C आंसर क्या आंसर N, C बताओ कितना आसान तरीके से हमने इस कॉशन को कर लिया है कितने आसान तरीके से हमने नमबर सीरीज को समझ लिया है कितने आसान तरीके से अब बताओ मैत कहीं कटिन लगी आपको कहीं कटिन लगी क्या मैत बस मैंने आपको क्लास के स्टार्टिंग में ये प्रशनावली है इस पूरी प्रसनावली को मैं कम्प्लीट करवाने वाला हूँ बैच अर्जुन में और आपको साथ ही हो ये सीरीज याद करनी पड़ेगी जो मैंने क्लास के आरम में ट्रिक के साथ समझाई थी मैंने इसको ट्रिक के साथ समझाया था क्लास के आरम में जो लोग लेट जुड़े हैं इस class को फिर से rewind करके देख लेना ये class है जो मैंने आपको समझाए थी बस इनका क्रमांग का आपने याद किया और काम आपका बन अब टेली ग्राम चैनल का नाम भी सुन लो जहां पर आपको notes मिलेंगे notes के लिए टेली ग्राम का नाम सुनो डॉक्टर लो के एस एच बी ए एल आई डॉक्टर लोकेस वाली टेली ग्राम चैनल इस टेली ग्राम चैनल पर आपको प्रतेक दिन के प्रतेक class के notes मिल जाएंगे प्रतेक दिन प्रतेक class के notes आपको इस टेली ग्राम चैनल पर बिल जाएंगे डेट के साथ तो आपको इस टेली ग्राम चैनल को हाँ इस टेली अरजुन है ना बैच अरजुन की मैंने एक link मना दी है अलग से playlist बना दी है उस playlist में daily class आया करेंगे आप चिंता ना करो जितने भी चीज़ें हो सकते हैं best से best हम लोग करेंगे और सातियों अपना प्रोफेसर एप डाउनलोड करने के फायदे यह हैं कि आपको यूजी सी नेट की तैयारी के साथ साथ यहाँ पर असेश्टेंट प्रोफेसर डी एस एस बी और खासकर सभी चीजों का सिलेबास PhD एड्मिसन से रेटेड सारी समश्याएं और सातियों सभी क्लासे यहाँ पर देखने को मिल जाएगे तो आप अपना प्रोफेसर एप डाउनलोड कर लीजिए माई टेलिग्राम चनल डॉक्टर लोकेश वालियान अकेडमी यह बैच अर्दुना की वज़े से थोड़ा दिक्कत कर दिया इसने दिखाई कम दे रहा होगा ना नीच लिख रखा है यह दिख लखा नॉट्स के लिए डॉक्टर टेलिग्राम कल के नॉट्स मिल गए आपक अगर्द्स के लिए आपको क्या करना है यह जो कॉमेंट्स है जो अभी फर्स्ट कॉमेंट है जैसे हमारी क्लास कोमेंट में मैं नॉट्स के लिंक कर दूँगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं डायरेक्ट आप टेलीग्राम पर पहुंच जाओगे मैं टेलीग्राम पर अपलोड करके उसके लिंक मना कर मैं आपको फर्ष्ट कॉमेंट में डाल दूँगा लिंक उस पर आप किलिक करोगे डायरेक्ट आप नौट्स पर पहुंच जाओगे तो आपको दिक्कत वाली बात बिल्कुल भी नहीं है मैं आपके लिए सारा इंतजाम करके लाया हूँ ओके सारा इंतजाम करके लाया हूँ आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें इस कॉश्चन को समझ लेंगे उससे पहले मैं आपको थोरी समझा देता हूँ चलिए थोरी के तरफ हम लोग रूप करते है आपको क्या दिखाई दे रहा है क्या यार उपरवाला कौशन आपको दिखाई दे रहा है अराम से पढ़ पारे हो को उपरवाले कौशन को उपरवाला 42 नंबर वाले को पढ़ पारे हो क्या इस कौशन को पढ़ पारे हो कि यह बताओ बैल इसमें नम्मर कॉशन को पड़ पारे हो इसको एपर कॉमेंट्स करके बताओ पड़ पारे हो के इसको नहीं पड़ पारे हैं जी सर पड़ पारे हैं पड़ पारे हैं कुछ लोग कहरें नहीं कुछ लोग करें पड़ पारे हैं यार ये कैसे बात बनेगी एक कॉशन कर लेते हैं, अगर नहीं भी पढ़ पारे हो न, तो इस प्रकार का एक कॉशन कर लेते हैं, फिर हम अगले कॉशन पर जंप करेंगे देखो यहाँ पर लिख रखा है, यदि नारंगी को मखन, मखन को फलाना डिकाना अमकाना ये वो ये फलाना देवरानी जिठानी कहा जाती है तो कपड़ा दोने के लिए किस चीज का प्रियोग किया जाएगा तो एक ट्रिक पल्ले गाठ बांद लो ललन टॉप गुरू जी की मेरी एक ट्रिक क्या है, अगर इस प्रकार का कोई सवाल दिखाई दे इस प्रकार का कोई सवाल दिखाई दे, तो आपको पूरे सवाल को पढ़ने की आशकता नहीं है आपको क्या करना है, लास्ट वाली चीज पढ़नी है कपड़ा दोने के लिए किस चीज का प्रियोग किया जाएगा हमने सरफ अंतिम लाइन को पढ़ना है कि कपड़ा दोने के लिए किस चीज का प्रियोग किया जाएगा एक कॉसन करा देते हैं, फिर बड़ी स्लाइड पर चलते है तो फिर क्या करना है, आपको कपड़ा दोने के लिए किस चीज का प्रियोग किया जाएगा उल्टा चलो यहां से उल्टा चलो यह नारंगी का नहीं मदू का नहीं मदू का नहीं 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 शाही का शाही का शाही का शाही का साबुन का कपड़ा दोने के लिए किसका प्रियोग किया जाएगा साबुन का प्रियोग किया जाएगा तो हम लोग फिर उन कॉश्चन से सुरू करते हैं क्योंकि मुझे पता है दिखने में आपको दिक्कत आ रही होगी चलो सुरू करते हैं साथियों कॉश्चन नमबर एक से दिखने में दिक्कत आ रही होग इसलिए यही से सुरू कर देते हैं आप लोग बिल्कुल भी चिंता ना क करें अगर दिखने में दिक्कत आ रही है तो मैं आपकी इस बात को समझ सकता हूँ को कौशन नमबर एक पहले आप ट्राइक रो 2019 में हम से पूछा गया है अरे मेरे पास ऐसी ऐसी जादूई प्रिक है यार मैत आसान है सीखना इसी क्लास में सिखा कर जाऊंगा चाह एक गंटा की क्लास लगे चाह दो गंटे की क्लास लगे इसी क्लास में पूरे चैप्टर को कंप्लीट करके जाऊंगा दूसरी किलास की जरुवती नहीं है मेरी गैरिंटी तुम बस किलास में बने रहो चाहे एक गंटा दो गंटा डाई गंटा तीन गंटा जितनी भी लग जाए पड़ा कर जाऊंगा पूरी यूनिट को यहीं तो हुए तिकत क्या है चल कल भी मैंने इस प्रकार के कोशिन करवाय थे हमारे सामने क्या दे रखा है C A A R C O A N इसकी एक संख्या दे रखी है ये वाली कि भाई इस संख्या का उपनाम यह है तो उन्होंने क्या कर रखा है चार, पांच, एक, छे, चार, नो, एक, एक और तीन यानि कि इन्होंने क्या किया, C को तो चार बुलाती है S का नमबर पांच रख दिया, A का नमबर एक रख दिया R का नमबर छे रख दिया, C का नमबर चार रख दिया O का नमबर 9 रख दिया A का नमबर 1 रख दिया L का नमबर 3 रख दिया तो अगली संक्या इस वाले का आमको नमबर बनाना है तो आजाओ बेटा इस का आम नमबर बना लेता है तो क्या है C O इदर देखिए C O A L I नीचे लिख दाओ C O A L I C A R अब जैसे कि क्या है कि C का अर्थ दिखा है 4 तो C का मतलब हमने क्या लिख दिया 4 लिख दिया H का मतलब क्या है O का मतलब इन्होंने क्या लिखा है O का मतलब यहाँ पर 9 लिखा है A का मतलब क्या लिखा है A का मतलब 1 लिखा है एल का मतलब क्या लिखा है एल का मतलब तीन लिखा है आई का मतलब क्या लिखा है आई यह आई है क्या एल आई कि आई तो कहीं मैं नहीं है आपट भी सितों सिल्टेण सी एरसी अपर यह फ्याइड riches का निम्मर एक लिखाये पर और आर ग्रिका याचै Q9 तो ब कोह exactly हो जाएगा क्या हो सुंधा जाएगाय रादेना सरल है आप लोग किरो सर कठिन था मुझे ढला जो कहें लगा कि इसमें यह लिंक मनाना है आपको देखो मैं मैंने कल की क्लास में नंबर वाली क्लास में भी आपको क्या समझाया था मैंने नंबर वाली क्लास में भी आपको यह समझाया था कि एक संक्या का दूसरी संक्या से हमको लिंक मनाना है समझ लग गई नगाईज आपको बात समझ लग गई अगले कॉशन से आप और भी अच्छी तरीके समझ जाओगे पैसेंस रखो पूरी कॉर्डिंग डिकॉर्डिंग समझा कर ही जाने वाला हूँ अगला कॉशन जो 2020 में आया है इसको जान से पढ़ो क्या है इसको जान से पढ़ो डंग से यानि किसी कूट भासा को यह भासा को यह कहा जाता है उपनाम नहीं होते क्या कई बार जैसे मेरा जैसे मुझे क्या मेरा नाम क्या है मेरा ओरिजनल नाम है मेरा ओरिजनल नाम है डॉक्टर लॉकेस बाली ठीक है लेकिन मेरा डॉक्टर लोकेस बाली की जगे मेरे जो कॉलेज वाले दोस्त थे मुझे अलग नाम से बुकारा करते थे और वो थे लगी इस नाम से फुकारा करते य athletes मेरा उपनाम था यह उसी प्रकार से क्या है कि यहाँ पर जो केमेस्ट्री है ना इसको इन्होंने इस वाले लेंग इस वाले नाम से पुका रहा है इन्होंने केमेश्ट्री को इस वाले नाम से पुका रहा है तो उसी तरीके से इस वाले नाम का अर्थ क्या होगा सीधा सा फंड़ा है कि जो लिंक इधर देखिए धान से समझते जाए कोपी में नौट कर इसमें और किसी अन्य में होगा अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ और संबंध के बारे में सोचो कि क्या इसका संबंध है गाई थोड़ा से इसमें दिमाग लगाओ मैं आपको एक मिनट का समय देता हूं फिर मैं आपको समझाओंगा एक्चुली मेरी थोड़ी कि जो चीज है ना वो थोड़ी छोटी दिखाई दे रही है यहांपर ने मैं थोटी कल चीज में आपको बढ़ाता बाद में देखने की जरुत क्या है इस क्लास को बाद में भी देख सकते हैं क्या नंद नी बेटा बाद में देखने क्या जरुता अभी देखो ना काल करे सो आज कर आज करे सो अब पल में पल में पले होगी बहुरी करे हो कब आज ही कर जो भी कुछ करना है हो कल तक कवेट मत कर, अब देखे, यहाँ पर हम लिख देते हैं सातियो, C, H, E, M, I, S, T, R, Y, इसके नीचे हम इस शब्द को लिख देते हैं, ताकि हम इसका अर्थ समझ पाएं, इसके नीचे यह शब्द जो मैंने लिखाया सातियो, वो मैंने यहाँ पर लिख रहा हूँ, D, G, F, L, J, R, U, Q, और Z, लिख दिया, अब इनके बीच में हमको एक सम्मंद इस्तापित करना है, आईए, उस सम्मंद के बारे में बात करते हैं, अब सम्मंद क्या है, अगर C कितने नंबर पर आता है, C आता है तीन नंबर पर, मैंने कल की क्लास में समझाई तीरे पूरे बीसीडी, C तीन नंबर पर आता है, और D कितने नंबर पर आता है, D चार नंबर पर आता है, इसका मतलब यह हुए का, C से अगला एक प्लस हो रहा है इसमें, बात सम्मंद लगी? एक प्लस हो रहा है न यहांपर गाईद एक प्लस हो रहा है इतना समझ लग गया भाई यहांद आग दी कैसे आहा है बैस g से अगला लगत है आ गया अब देखू जी कितने नंबर पर आता है साथ नंबर पर और Canon 1 इसका मतलब हुआ कि यहांपर – 1 का संबन हैунP फिर समझ लो, देखो, c आता है, 3 नंबर पर, a, b, c, तीन नंबर पर आता है, d, a, b, c, d, 4 नंमर पर आता है, तो 3 क बाद में, 8 यानि, 40 एक बढ़ गया है, यहां पर, ज़ो इक बढ़ गया है, कम करेंगे तो माईनस एक आएगा यह सीरीज बन रही है, स्रंक्रा बन रही है, डान से 6 नमबर पर, यानि प्लस का 1 M आता है हमारा 13 नमबर पर, L आता है हमारा 12 नमबर पर, माइनस का 1 J आता है, I आता है 9 नमबर पर, J आता है 10 नमबर प्लस का 1, S आता है कितने नमबर पर? S कितने नमबर पर आता है, बताओ S R 18 पर आता है पर और आ रहता है चाले और ऐस साथा हॉननीस नंबर पर तो मैनस का एक और यूँग तो कल हमने सीखा था तो प्लस का एक आ रहा है इसी तरीके से सीरीज बन गई माइनस एक और प्लस एक हमेश्य साथ माइनस एक प्लस एक की हमारी यहां पर सीरीज बन गई है अब अगला जो नंबर है इसको भी हमको उसी तरीके से करना है अब बताओ जी से अगला क्या है जी के बाद में एक जोड़ दो कॉश्टन को सॉल करेंगे इधर ध्यान से देखते जाए सब लोग जी में प्लस एक जोड़ेंगे यह से यहियरिष्टा यह रिष्टा क्या खेलाता है वह रिष्टा यह रिष्टा क्या खेलाता है यह जो रिष्टा है प्लस बण उन Magnus one प्लस वन माइनस वन प्लस वन माइनस वन का अगर हम यहां पर जी आता है हमारा साथ नंबर पर जी कितने नंबर पर आता है एफ कितने नंबर पर आता है एफ कितने कितने बताओ जी आता है हमारा जी साथ नमबर पर तो एक प्लस होगा एच आएगा एच एक हो जाएगा प्लस यानि कि यहाँ पर आजाएगा एच प्लस एक हो जाएगा यह आता है पांच नमबर पर तो यहाँ पर छे नमबर आएगा छे नमबर क्या है बताइए साथियो हाँ तो यहाँ पर आ जाएगा साथ यूट डी आ जाएगा इसी परकार से अगर मिलान करेंगे तो यह आंसर आएगा मिला लो माइनस वन माइनस प्लस वन माइनस वन प्लस वन माइनस वन प्लस वन माइनस वन अगर हम मिलान करेंगे तो डी आंसर आएगा इसका क्या आएगा answer d आएगा क्या आपको समझ लग गया है क्या क्या आपको समझ लग गया है क्या मैं आपसे पूछना चाहता हूँ यह समझना ज़्यादा जरूरी है क्या आपको यह समझ लग गया है क्या आपको यह समझ लग गया है अर्विंद अर्विंद क्या समझ लग गया है तुझे अर्विंद क्या समझ लग गया है कि यह कैसे आया देखो हमने एक सीरीज बनाई प्लस वन, माइनस वन, प्लस वन, माइनस वन, प्लस वन, माइनस वन, प्लस वन, और माइनस वन, और प्लस वन, इस सीरीज के अनुसार, अगर हम इन में एक जोड़ेंगे, एक गटाएंगे, तो ये वाली संख्या आएगी, क्या आप चाहते हो कि मैं समझाओ इसको, क्या आप समझ आगी गाईज देखो एक भी चेला छूटा जयारेफ संकल्प टूटा मतलब कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होना चाहिए जिसको यह सवाल नहीं आए हर व्यक्ति को अगर मैंने इस चैनल पर पड़ानी की जिम्मेदारी लिए देखो यार बहुत सारे लोग नए हैं मैं उ एक्सपीरियंस है उसको सेयर करूंगा कॉलेज उन्सीडी में पढ़ने पढ़ाने का अनभाव को सेयर करूंगा है ना बट फिर मुझे लग रहा था कि यार इस पर पेपर वन पढ़ाना चाहिए और मैं यह एक साल से सोच रहा था मैं सोच रहा था नया चैनल बना लेता फिर मैंने कि यार इतने चैनल कहां समलेंगे बहुत सारा काम होता है इसी पर पढ़ाते हैं और आप लोगों ने जो कमाल का रिस्पॉंड आप लोगों ने किया है अगर आप देख रहे होंगे यहां तक और यहां तक यह सब कुछ सेम है लेकिन लास्ट में एक्स है और ला आपको यह चीज कन्फर्म करनी है साथियो और इसी का नुसार हमारा यहां पर डी आएगा आंसर ए नहीं आएगा डी आंसर आएगा करकर देख लो आप आगे बढ़ते हैं और अगले कौशन को यहां पर समझने का प्रियास करते हैं एक कौशन करिए यह मोस्ट है साथ यह यह मोस्ट कौशन है यह आ रहे हैं आपके एक्जाम में 2019 माया यह यह 2019 माया यह पेपर में बड़ा सरल है देखो क्या है math reasoning की जो हम लोग ना दसवी के बाद में हम लोगों ना math reasoning नहीं पड़ी इसलिए हमको math से डर लगता है मैं आपको math उस तरीके से समझाओंगा जिस तरीके से student math को पढ़ता है आईए इस question को कर लेते हैं हमारे सामने तीन शब्द है BA at इन्हेंने BA at को 23 लिखा है और CA at को 24 लिखा है तो उसी तरीके से बाल का नंबर क्या होगा अब आप मैंसे सब लोग कॉशन करें उत्तर कीजिए इसका फिर मैं समझाओंगा एक मिनट का समय देते हैं आपका सीधे music को सुना ही पड़ता है मुझे सर इंग्लिस की क्लास इंग्लिस का भी करवा देंगे इंग्लिस मीडियम में चाहिए क्या आपको खीक है में इंग्लिस मीडियम की लगा दूंगा अच्छा पिए ज्यादा आ रहा है क्या जो बेंग्राउंड रहा है ज्रूद्ध चल रहा है वह ज्यादा प्रण। थोड़ा सा बेंग्राउंड ज्याद सर्भलोग अगर बेंग्रोंड म्यूजिक था उसको करhone तो कर दो सर्धानाव सरय चला कर देता हूं मामली से दो कर देता हूं खुस कर दिया देखो क्या है मैंने आपको बार-बार समझाया तब B कितने नमबर पर आता है ए आया एक नमबर पर टी आया बीस नमबर पर अगर गश्या श्याया मैंने औन दिया दों नमबर पर पर 20 विये देखे अगर हम त्सक्राव पर यहां यहोग अगर समझ कराद किसम दिया धिये लॉगम्यों मैं 2 दोतम मैं 2 पर to सख्वाइब को जोड़ो एक आता एक नमबर पर ती आता है बीस नमबर पर तो अगर यानि कि यहाँ पर जो नंबर है ना उसको हम लोग जोड रहे हैं तो वी ए डबल एल का मतलब क्या हो गया वी कितने नंबर पर आता है दो नंबर पर आता है बी कितने नंबर पर दो आता है प्लस एक कितने नंबर पर आता है एक नंबर पर आता है और कितना था एल बारा और एल बारा कितना अमर बाराद उन्हें 24, 25, 26, 27 इसका सही आंसर है आंसर क्या यह साती हो 27 है जिल लोगों ने 27 आंसर दिया है उन्होंने सब वो लोग भी लाइक करके जरूर जाना और कॉमेंट्स जरूर करना अपना सजेशन जरूर देना हाई रिम्पी जी हलो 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 चलिए अब हम अगले कॉशन्स पर जंप करते हैं देखो यार क्या है यह कॉशन कीजिए 45 दिखाई दे रहा है आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो इस परकार के कॉशन आते हैं आपके एकजाम में इस परकार के कॉशन्स आते हैं आपके एकजाम में इस परकार के मैं इसको लिख देता हूं बोर्ड पर क्योंकि इसको समझाना जरूरी है यहां पर किया किसी सांकेतिक भासा में 245 को इस नाम से जाना जाता है तो क्या है साथ ही हो 247 को किस नाम से जाना जाता है S P R E A D आगे लिख लागा A R E D रेड और C A R P E T यह लिख दिया 447 के सामने 256 का अर्थ यह है मैं लिख रहा हूँ 256 का अर्थ कितना ऐसा आती हो DUST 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 O N E 1 और C A R P E T ठीक अगला ऐसा आते हो 264 का अर्थ क्या है 200 कल में बड़ा बड़ा कर दूँगा आज छोटा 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 काम चला लो एक कॉशन करा हूँगा 1 red carpet आज आज थोड़ा सा काम चला लो कल में बड़ा कर दूँगा 1 red और C A R P E T C A R P E T यह सवाल आपके सामने हैं और अब इसमें हमसे पूछा है कि DUST के लिए कौन सा अंक आएगा अब हमसे इस सवाल पूछा गया है इसकी ट्रिक है इसकी ट्रिक याद करो ऐसे कॉशन अगर आपके सामने आ जाएं तो ऐसे कॉशन को आख करना बहुत ही जादा आसान होता है बता हूँ ट्रिक इसके क्या है सब लोग इसको नउट कर लो कॉपी में पहले इस को नॉट कर लो कॉपी में एक बार सब के सब नॉट करो चलो कॉपी में नॉट करो पहले इसको एक बार सब के सब नॉट करो नॉट करो सब के सब एक बार इसको अब इस प्रकार के सवाल को कैसे सौल किया जाता है पहले समझो देखो पढ़ाई हर कोई करता है लेकिन पढ़ना सीखना चाहिए आप पहले पढ़ाई करना सीखो ताकि हम जादा समय तक कॉश्चन को याद रख सकें क्योंकि मैं थेक ऐसी चीजे जो हमेशा अभ्यास मांगती है लेकिन अगर हम चीजों को लिंक करके अगर पढ़ेंगे तो फिर हमको अभ्यास करने की जरौत नहीं रहेगी अब मेरी बास समझने की कॉसिस करो सबसे पहले कि जब भी हम इस प्रकार के कॉश्चन को करना सुरू करेंगे सबसे पहले जिस सब्द को पूछा गया है तो हमसे इन्होंने क्या पूछा है मुझसे इन्होंने पूछा है डी यू एस्टी का मतलब तो डी यू एस्टी को ढूंडो डी यू एस्टी ये री देखो जिस पंक्ती में डी यू एस्टी आता है यानि जिस पंक्ती में हमसे सवाल पूछा गया है यानि सवाल हमसे पंक्ती नंबर दो में पूचा गया है इसका मतलब यह वा या तो आंसर दो आएगा या आंसर पाँच आएगा या आंसर छे आएगा इन तीनों शब्दों के अलावा कोई आंसर नहीं है तो यह बाकी के सवालों को तो वैसे काट दो यह नहीं आएगा और सातियों यह नहीं आएगा अब यह तो आंसर यह आएगा या फिर आंसर यह आएगा आएए ट्रिक से आगे बढ़ते हैं देखो जब भी हमने सबसे पहले हमको क्या फाइंड आउट करना है कि हमसे पूछा गया क्या है जो शब्द हमसे पूछा गया है उसको यहाँ पर चिन्नित कर लेना है और फिर हमको कौशन को हल करने की सुरुवात इसी पंक्ती से करनी है इस पंक्ती से कैसे करेंगे मालो इसमें से एक शब्द पकड़ लिया हमने O-N-E शब्द पकड़ लिया हमने O-N-E अब यह इस तीनों लाइनों में O-N-E शब्द ढूंडो क्या आपको यहाँ पर O-N-E दिखाई दे रहा है नहीं दिखाई दे रहा है क्या आपको यहाँ पर O-N-E दिखाई दे रहा है गुरुजी यह दिखाई दे रहा है यानि कि पंक्ति नंबर दो और पंक्ति नंबर तीन में समान शब्द है समान शब्द को डूंडो समान शब्द को डूंडो कि हमने एक समान शब्द ये रहा और एक समान शब्द ये रहा इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों संख्याओं में इसमें से और इसमें से समान संख्य संख्या हमको निकालनी है क्या निकालनी है साति हो हमको समान संख्या यहां से हमको निकालनी है समान संख्या अब यहां पर समान संख्या निकालनी के लिए क्या करेंगे यहां पर आपको यहां पर दो यह रहां यहां यहां पर एक तो संख्या दो है यही और एक संख्या दो य ली सकता अब अगला सवाल है कॉर्पेट कार्पेट एक कार्पेट यह रहा इसको मिलाओ और एक कार्पेट यह रहा और एक कार्पेट यह रहा यानि लाइन नमबर 123 123 तीनों लाइन में समानंक है तीनों लाइन में समानंक तो हम इन संख्या में इन इधर की इधर की साइड य यहां पर आपको तीनों लाइन में एक शब्द होना चाहिए ऐसा नहीं है कि दो लाइन में मिल गया एक में नहीं मिला तीनों में कौन सा समान है देखो यहां पर आपको क्या दिखाई दे रहा है यहां पर क्या दिखाई दे रहा है दो छे चार में से कोई में है समानंक तीनो में एक शब्द समान होगा साथ हैं दिखाई दे रहा है और यहां पर दिखाई दे रहा हैं हमको दो पिछली संख्या का आर्थथ दो नहीं होता मैंने थोड़ी जल्द बाजी कर दीं उसमें 6 रख पिछली वालिग यानि की वन का आ जाता छे। और कॉर्पेट का चाइना अब जो हमारे पांच जो पांच बचला है न वो ही हमारे इसका आणसर है। देखो दो काम आ गया, छे काम में आ गया, दो और छे काम में आ गया, तो पांच अब बचा तो आंसर यही है, अब बताव एक बार थोड़ा देख लो इसको अच्छी से समझ लो, एक बार इसको अच्छी तरह की समझ लो, बहुत ज्यादा काटा फासी हो गई है, मैं अगली मैं इसको ढंख से समझा दूँगा, दुबारा समझा देगे, एक बार इसको देख लो, आप अगले आराम से इसको कर लेता है 47 यह सेम टू सेम कॉश्चन है यह वाला मैं फिर से से लिख देता हूं नीचे आपको आसानीस होएगी जैसे 253 का अर्षिनों ने क्या बताया यह बताया है जैसे मैं लिख देता हूं 253 थोड़ा आप साफ साफ लिखने कॉश्च करूंगा वी डबल अलग-अलग कलर से लिख देता हूं ना ताकि हमको आसानी हो जाएगी समझने में ठीक है तो 546 यहां पर हो गया पान सो चियालीस है मैं ए ए एन मैं इज है ओल अब अगले कलर से लिख देता हूं ताकि तोड़ा साप सुत्रा रहे मामला 337,380,380 उख क्या रहे हैं के लिख भाई ग्वुड बुक, बी-यू-वाई बाई गुड बुक, गुड बुक कि ओके देख रहा है सबको एक बार देख लो इस तरीके संक्याजमालो आप बाई गुड़ बुक दिख रहा है इस एक लास्ट कॉशन ऐसा मैं लास्ट कॉशन समझा देता हूं और फिर हम लोग बड़े वाले कॉशन पर चल जाएंगे जिन्ता ना करें आप अब हमको क्या करना है सबसे पहले हमसे ये देखना क्या पूछा गया है और के लिए कौन सा शवद प्रियोग होता है यहाँ पूछा गया आर के लिए औंसा अंक आएगा हमसे पूछा गया है कि आर के लिए कौन सा थोड़ा पैसेंस रखो एक मिनिट का पैसेंस रखो समझ आएगा ठीक आर के लिए हमको कौन सा अंक आएगा तो सबसे पहले हमको यह डूंड़ दाए आर कहां लिखा हुआ है तो सबसे पहले आर लिखा हुआ है यह ला, आर यह लिखा हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि आनस्वर जब भी आएगा ना, पंक्ती नंबर वन में से ही आएगा, आनस्वर जब भी आएगा इसी पंक्ती में से आएगा, इसका मतलब यह हो गया, जिस पंक्ती में, जिस पंक्ती एक संख्या उठाओ जैसे हमने ओल्ड उठा लिया यहां पर अब ढूंडो ओल्ड कहां कहां लिखा हुआ है एक पंक्ति में ओल्ड ये लिख रखा है दूसरी पंक्ति में भी ओल्ड लिख रखा है यानि इन दोनों पंक्तियों में ओल्ड लिख रखा है इसका मतलब यह मुझे कौन संग दिखाई दे रहा है यह पांच वाला मुझे दिखाई दे रहा है ओल्ड का क्या हो गया पांच हो गया दोनों में मुझे समान दिखाई दे रहा है क्या इतना समझ आ गया क्या इतना समझ आ चुका है मुझे बताओ क्या इतना समझ आ गया है कि पांच कैसे प अब हम अगले शब्द को पकड़ते हैं और अगला शब्द क्या है सात्यु अमरा क्या है बुक। तो हमने बुक को पकड़ लिया अब घूंडो बुक और कौनसी जगे लिख रखी में इस वाली बीच वाली लायन में यहां पर डोनों जगे घंग मैं और समानख डूंवेगे अब देखो पंक्ति नमबर एक और तीन समानख मुझे यहां पर समानख दिखाई जिरा थीन है तो अब पांच काम में आ गया तीन काम में आ गया बचा कौन दो जो दो बचाना वह समिए अगर नहीं लगा आपको अभी समझा दूंगा बोलो अगरे देवी जी मैं थी है यह मैं कब कराएंगे मैं थी कल रही है मैं थी देवता मैं थी चल रही है इसको मैं खहते हैं मैं का इसलिए बस है यह एसे एसे पूछ मत सबको आ गया एक भी ऐसा है का जिसको नहीं आता हूँ एक बी ऐसा नहीं होना चाहिए जिसको नहीं आता हूँ सबको समझ लग गया गाईज समझ गे सर very good तो चली आप थोड़ा बड़े अक्षरों की तरफ चलते हैं क्योंकि ये थोड़े छोटे अक्षर में करवानी के लिए लाया था ये बहुत सारे कॉश्चन थे में करवानी के लिए लाया था लेकिन दिखाई नहीं दे रहें कोई दिक्कत नहीं है अम थोड़े बड़े कॉश्चनों की तरफ चलते हैं अब ये आपको अच्छी तरीके से दिखाई देंगे ये आपको अच्छी तरीके से दिखाई देंगे थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो सारे कॉश्चन्स हमारे सॉल हो जाएंगे आप लोग चिंता ना करें आपको सात्यों कॉश्चन नंबर पांच करना है पहले आप ट्राई करो मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से समझा दूँगा यह कॉश्चन कोडिंग डिकोडिंग का साल उन्नीस दो अजार अठारे माया है इसको करो मैं पानी लियाता हूं जब तक पानी पी लेता हूं यार इसको करो जब तक पानी पी लेता हूं है रोज रात्री क्लास नो बज़े हुआ करेगी यह एक दिन में एक परशनावली पहले मैथ और डियाए उसके बाद में रिसाट्स कम्मुनुकेशन वगएरा पहले मैथ और डियाए चले गाइज इसको कोडिंग डिकोडिंग का कॉश्चन 2018 में आया था यह पांच का अनसर करो शिक्स का मत करो बेटा भी पांच वाला कॉश्चन करों पांच वाला करो भी छे का बाद में कराएंगे देखो आपको क्या करना है पहले इन दोनों का लिंक समझना है कि इन दोनों में क्या लिंक है इन दोनों में क्या लिंक है अर्विंद इस क्लास में है क्या बीवी अर्विंद इस क्लास में है क्या अगर है तो मुझे जल्दी सवाल का जवाब बता आप लोगों ने अधिकतर लोगों ने D answer दिया है लेकिन हमको सबसे पहले समझना है कि D answer आया कैसे है हमको समझना है कि D answer कैसे आया पहले इस चीज को समझ लेते हैं देखो यार हमारे सामने संक्या है F A C और E एक संक्या हमारे सामने ये है दूसरी संक्या जो हमको दे रखी हूँ है H, C, E और G अब इन दोनों का इनका आमको संबंद अब पता लगाना है इसका संबंद हम कैसे पता लगाए आपने देखा होगा F कितने नंबर पराता है 6 नंबर पराता है F A, B, C, D, E, F 6 नंबर पराता है F F कितने नंबर पराता है? हमारा 6 नंबर पराता है H कितने नंबर पराता है? 8 नंबर पराता है A, B, C, D, E, F, G H 8 नंबर पराता है ठीक है? तो यहाँ 6 और यह 8 इसका मतलब क्या हुआ? प्लस 2 का अंतर है दोनों के बीच में कितने एक अंतर है प्लस दो का अंतर है इसका मतलब क्या हुआ प्लस दो का अंतर है राइट भाई इन दोनों का क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ कि प्लस दो का अंतर है इसके बीच में एक कितने नंबर पर आता है एक नंबर पर सी कितने नंबर पर आता है तीन नंबर पर यहां पर भी प्लस दो का अंतर है इस बात को समझ गए यहां पर भी कितने का अंतर है प्लस दो का अंतर है C कितने नंबर पर आता है 3 नंबर पर E आता है 5 नंबर पर यहाँ पर भी प्लस दो का अंतर है E आता है सातियों कितने नंबर पर E 5 नंबर पर और G आता है 7 नंबर पर यानि कि हमने देखा है कि यह संख्या में हर संख्या में 2 अंक अधिक है इस संख्या से यह संख्या दो अंग अधिक है इसका यह संबन्द है तो उसी प्रकार हमको H आई जी एस का अंग निकालना है तो हमने क्या निकाला एच आई जी एच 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 का तो एच आता है आठ नमबर पर दस नमबर पर क्या आता है जे आता है दस नमबर पर जे आता है दस नमबर पर आई आता है नौ नमबर पर के आता है ग्यारा नमबर पर लिख दिया ना दो जो जोड़ते जा रहा हूं मैं जी आता है साथ नमबर पर आई आता है नौ नंबर पर एच आता है आठ नंबर पर जे आता है दस नंबर पर जे के आई जी जे के आई जे सायान पर है अब बताओ किसी को समझ नहीं लगाओ तो बोलो अब बताओ किसी को समझ नहीं लगाओ तो बोलो कि सर मुझे समझ नहीं लगाए थ्री टाइम ज सिटी कॉलेज में पढ़ाने का अनुभा है कैसाल तक पिछले पांचे साल से यूटूब पर पढ़ा रहा हूं इसका एक्सपिरियंस है दुनिया बर के आर्टिकल नेशनल और इंटरनेशनल जनरल में प्रकासित हो चुके हैं आप विश्वास करके इस क्लास में आओ मैं अग सब्सक्राइब के साथ साथ आपको पिएचडी वगरा करवाना भी मेरा उद्देश है कि विनीत नाम का एक लड़का है वो कह रहा है कि आउट ओप कॉंटेंट पढ़ा रहे हैं मैं रीजनिंग के अलावा सब्जेक्ट पढ़ाईए सब मैं रीजनिंग तुझे आउट अपनी आख खोल आखोल भाई आखोल यह देख यह सिलेबस मैं त्रीजनिंग का सिलेबस है और यह रा कूट कोडिंग डिकोडिंग यह देख सिलेबस का हिस्सा है बेवकुफ प्र आप जैसे लोग फैल भी होते हैं जब सिलेबस तो आप लोग डंक से पढ़ते नहीं हो य अपनी नदर दोड़ा के सिलेबस को जब तक नहीं पढ़ोगे पूरी तरीके से आजकल सवाल एक्जामनर ऐसे ही पूछ रहा है आप लोगों से शाने लोगों कि मुझे इस क्लास में जरुरत भी नहीं है पढ़ने वाले छात्र चाहिए सिलेबस पढ़ो देखो यह देखो हिंदी में लिख रह तका है कूट और अंग्रेजी में लिख रह का है कॉड अंघरीजी में इस सेद तके और कहते हो कोड उन्य पृत्व पड़ेंगे मैं एक काम करूँगा मैं इसके Nots आपको दे दूँगा सारे मैं आपको क्या करूँगा जब भी हमारी Class समाप्त होगी Class जैसे इंड होगी वैसे मैं आपके Nots अफ्लोड कर दूँगा और इस Class की First Comment में इस Class की First Comment में अरजुना बैच का पूरा Link लिंक प्लेलिस्ट का और नॉट्स मिल जाएंगे हर क्लास की नॉट्स पहली कॉमेंट में मिल जाएंगे आपको चिंता ना करें जी के पढ़ने की जर्रूत आपको नहीं है पेपर वन में करिए एपको पुटेंग एपको नर्रूत अर्णवत्वर्ण जाएंगे लंगे चलिए गाइज क्या कॉमेंट किया आपने बहुत बढ़िया C आप लोगों ने दिया है अब देख लेते हैं इसका चीजों का अच्छी तरीके से क्या दे रखा है ये 2019 का पेपर है साथ है 1229 के एक्जाम में पूछा गया है solution के लिए यह जो meaning है tych meaning इसके लिए इन्होंने एक meaning यह रख दि इन्होंने कहा कि हम यह जो šब्द है ना इसको इस नाम से ना बुला कर इस शब्द को हम इस नाम से बुलाएंगे थीक हमें बुला लो तो तुम उसके बड़े नाम पाइचा नहीं रख दोगे कि सूचो मालो गाओं में किसी एक लड़के के नाम चौथ्या है उससे अगले वाले बाइचा नाम पाइचा नहीं रख दोगे क्योंकि हमारे गाओं में चौथ्या पाइचा है इसलिए कह रहा हूं तो वाई इसको इसको इस नाम से बुलाएंगे तो पिर हम तो अगली शब्द इसको अम अलग नाम से बुला लेंगे सीधी बाद है ना चलो सबसे पहले तो link निकाल लेते हैं कि इन दोनों का क्या link है इन दोनों में ऐसा क्या अंतर है आए इन दोनों शब्दों में क्या अंतर है तो सबसे पहले लिख देता है solution एस ओ थोड़ा थोटा लिख देता हूं एस ओ एल यू टी एस ओ एलो यू टी आई ओ एन यह शब्द हमारा एक हो गया अगला जो शब्द है यह रहा आर फाइव के टी एस एच फाइव एम अब हमको इसका लिंक निकालना है आईए निकाल लेते हैं सब भाई मिलकर चिंता क्या करते हो लिंक में निकल जाएए एस कितने नंबर पर आता है dual में ऐस 19 नंबर पराता है कि अरकितने नंबर पराता है 18 नंबर पराता है मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि कल की किलास में मैं आपको पूरह याद करवाए थे एक कितना नंबर पर आता है बी कितना नंबर पर आता है सब पढ़ायते तो अगर एस 19 नंबर पर आता है आर 18 नंबर पर आता है इसका मतलब माइनस एक वह न भाई आगली संक्या घटती हुई आ रही है भाई जैसे शुरुवात का सब्द में और इसके शुरुवात के शब्द में माइनस एक कंतर है चलिए ओ यहाँ पर यह पांच नंबर दे रखा है इसको हम ऐसे के छोड़ देते हैं एज़िटीड एल कितने नंबर पर आता है एल एल आत यू में यू आता है 19 नंबर पर यू आता है 21 नंबर पर और टी आता है 20 नंबर पर माइनस एक कंतर हर संक्या में माइनस एक कंतर हर संक्या में यह ऐसे कैसे छोड़ दो और हर संक्या में माइनस एक कंतर अगर हर संक्या में अगर माइनस एक कंतर आ रहा है तो हम इस संक्या में भी हर एक में माइनस एक कंतर लगवाएंगे कैसे लगवाएंगे जान से देखो इदर को कैसे लगेगा माइनस एक कंतर इधर देखें भाई भी या सी आता है तीन नंबर पर भी आता है दो नंबर पर आता है दो नंबर पर आर कितने नंबर पर आता है आर बताओ मुझे पी अनम्बर पर होता है कि आ राता है 18 नमबर और क्यूंब आता है 17 नमबर पर कम ट्रिक सिखाई आतके 17 माँपशाए पांच नंबर पर बीचर नंबर पर तो चाहर नमबर तो बीक्यू अनल्डी क्यू पांच एविग्यू पांच एल्डए उसमें पांच सेम की सेम लिखा जाएगा यह सी आंसर आज़र इस तरीके । mineus 1-1-1-1-1 Mineus 1-1-1-1 अब बताओ कोई समद्छा है किसी किसी को को समद्षा है कितना सरल तरीके से हम लोग मैच पड़ए और आपको पता भी नहीं पड़ेगा कि कभ हम D I को पड़ लेगे यह पूरा syllables है ना number series हो गई आज हमारी Đिकोडिंग होगी कल मैं रिलीस्न पढ़ाँगा आपको भाई बत कि आप लोगों से जितने वि ने डिवाधी आनसर किया है न उन लोगों सही किया अंद॥ इस ऑगर आप लोगों ने डिव्प सबया है तो आप डिया Safety को बढ़ाई हो तो आप Coding Recording सीख चुके हैं, बदाई हो आप, अगर आपने डियांसर दिया है, तो आप Coding Recording सीख चुके हो गाईज, सीख गए हो आप Coding Recording, थैंक यू, आप Coding Recording सीख चुके हो, क्या बात है समर, बहुत बढ़िया, डी गलत है, अच्छा, चलो, डी गलत है, या सई है, उसको हम लोग देख लेंगे, अरे, मैंने C पर लगा दिया, भाई, आंसर आएगा D, चौरी, मैं मुह से D बोल रहा हूं, और Option में C लगा दिया, मैं मुह से तो D बोल रहा था, और Option में मैंने C लगा दिया, आँ विने सही के रहें आप, देखो, इस Question को कैसे करेंगे, हमारे सामने एक नंबर ये लिख रखा है, और अगला नंबर हमारे सामने ये लिख रखा है, यानि कि इन दोनों संख्याओं में संबंध ढूंड़ना है, कि इनके बीच में संबंध क्या है, इनके बीच में क्या है, संबंध का हमको पता लगाना है, इन दोनों संख्याओं के बीच में संबंध का पता की लगाना है, फिर जाकर हम इसका संबंद निकाल सकते हैं तो हम तो संबंद निकालने वाले तकड़े हैं आपने गाउं के बिचोला सुने हैं का बिचोला गाउं में बिचोला नहीं होते अरे आज की जमाने में तो इतनी जादा कोई शादी.com खुल गई है कोई क्या खुल गई है आज की जबाने में तो पहले बिचोलया ब्याओ के या करते थे और गाम में ब्याओ काटने काम ही अलग तरीके से होता था कुछ सब्सक्राइब कश्त almighty अब पहले क्या दोन वह है जैसे जो को इस तरीके का इस तरीका अधर कॉछ सट्राइब और गॉंप एक इस इघराइब अब आपने देखो यह सड़क का यहां पर क्या है कि स्टेंड होता है अब इस्टेंड पर क्या होता है गाव में बहुत सारी थड़ियां रहते हैं चाय की मन लोग अख़बार पढ़ते रहते हैं चाय वाई पीते रहते हैं और ऐसे तास खेलते रहते हैं है ना ऐसे लोग बै हुआ हूँ खुद मतलब घरवालों को पता नहीं लगता है कि यह किसकी घरवाली के वहाँ पर बैठेवे सब लोग पीछे से धूर से पैरों कि चाल से पिचान जाते हैं प्लाने के घर आदि जा रही है उनको इतना नौलेज हर तो इहां पर मालो कोई आदमी आगे करने लोग और दोर से लीजाते हैं ज्याते हैं अब गाम में जैसे उत्रेंगे जैसे उत्रेंगे जाना है खोरो दूडने से ना मिलाओ महाराज छोरो अंख खोब सूरत गुरो और हो सुनो महराज आख खूब मोटी मोटी लेकिन दीखे ना है तो हम का करा छोड़ा कि तारीफ भी करदी और बात इबातर में यह कह दे कि छोड़ा कि आख तो खूब मोटी मोटी है पर उनसों दीखे ना है अब शादी करने वाले लोगों को बस इतना ही है उठके बहुत जल्दी है शादि हां शाधिय बस कट गई ऐसे कितने लोग बिन्याज शादी के गाव में गूमते हैं कि ऐसे गाव में दोशोगव तोला होता है और खासकार हर्याणा plus 1 कांतर है इन दोनों के बीच में plus 2 कांतर है पन्ध हम इसको उपर नीचे करके नाक डूंडेंगे, हम इसको यहां लिख लेता हैं, इस इस संक्याओ को देखो, V, यह संक्याओ को हम यहां लिख लेता हैं, इधर देखे, कॉपी पेन निकालो वी वी अरे अरे वी ए आर ए वी ए आर ए वी ए आर ए ए एन ए वी ए आर ए एन ए वी ए आर ए एन ए एसाई इस संक्या का संबन इससे निकालना है संक्या है अब इनके बीच में संबन्द क्या है यह ढूंडना है हमको यह बताना है देखो इन दोनों के बीच में यू के बाद में डवल्य आता है प्लस एक कंतर है है यह कि लिवश्क शेयान इक नमबर पर शेयदे नमबर पर प्लस दो इसक आर आता है उनको दुआला विश्क नमबर पर यू आता 11 नमबर प्लस दीप कंतर है एक नंबर पर यह आता है पांच नंबर पर प्लस चार कंतर है एन आता है बीस नंबर पर एस आता है 25 नंबर पर प्लस 5 कंतर है जी आता है साथ नंबर पर एक आता है एक नंबर प्लस 6 कंतर है इसमें प्लस साथ कंतर है और इसमें प्लस आठ कंतर यानि हम देख पा रहे होंगे कि एक संख्या से अगली संख्या में जैसे इस संख्या से इस संख्या में जाएंगे तो प्लस एक कंतर इस संख्या से इस संख्या में जाएंगे प्लस दो कंतर इस संख्या से इस संख्या को देखें को लिख है जैसे कि 11 ऑफ 15 ऑफ 15 क्यों ऑफ 17 ऑफ 14 eight 12 में तीन जोड़ तो इस तरीके से साथ यह हमारा यह आ जाएगा ट्र मा है कि एक अगर जोड़ते हैं, जायेंगे है इस तरीके से हमने कोडिंग का सारे प्रशनावली कर लिए हैं सारे कौशन कर लिए हैं 2021, 2022, 2020 के सारे कौशन कर लिए है अब बताओ किसी को कोई समश्या है क्या यह कौशन 2021 का था जो हमने किया है यह कॉशन 2021 का कॉशन है बताओ कुछ पूछना है किसी को डेली नो बजे किलास होती है बताओ साथियो अगर आपको मेरी पड़ाई हुई बात हैं अच्छे से समझ में आती हैं तो अपना प्रोफिसर एप्लिकेशन को आप डाउनलूड कर लेना वीडियो की डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कॉमेंट में आपको यह एप मिल जाएगा प्ले स्टोर पर साथियो आप इस एप को डाउनलूड कर लीजे अगर आपके पास एंड्रोइड मॉबाइल नहीं है अगर आप इस एप का लाब उठा सकते हो अगर आप यूजी से नेट के तैयारी कर रहे हो तो यह टॉगल आपको यूजी से नेट का दिख रहा होगा जैसे इस पर किलिक करोगे उसके बाद में सभी क्लासेज आपको दिखने लग जाएगी और हमारे पेड कोरसेज में आप सामिल हो सकते हो जो हमारे गाओं देयात के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी को धान में रखते बहुती नोमिनल प्राइस पर मैंने यहाँ पर रखा हुआ है और इस समय सात्यों ओफर भी चला हुआ है तो आप अपना प्रोफेसर एप को जल्दी से डाउनलोड के लिजे लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप फर्स्ट कोमेंट में हैं आईए अब आगला टॉपिक पढ़ते हैं कोडिंग डिकोडिंग समझाई ये क्लास नमबर टू है आज मैं आपको जो सिखलाने वाला हूँ वो सिखाने वाला हूँ समय और दूरी क्लास नमबर तीन में क्या से किलाने वाल हो आपको मैं आज समय और दूरी बतलाने वाल हूँ now जातियों ज्यान दिशाब परिक्षण से हम लोग शुरू करेंगे देखो मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि मैं आपके सामने 2022 के कॉशन लेकर आया हूं 2021 के question लेकर आया हूँ, आपको दिख रहे होंगे, 2019 के question लेकर आया हूँ, 2020 के question लेकर आया हूँ, लेकिन, मैं शुरुवात मैं आपको थोरी समझाऊंगा, पहले मैं आपको एक question नहीं करवाऊंगा, सबसे पहले हम थोरी समझेंगे, इधर देखो मेरी तरफ, बिल्कुल 0 से, बिल्कुल बेसिक से हम यह जो डिस्टेंस है, हमारी टाइम एंड डिस्टेंस है, उसकी थियोरी को समझेंगे, और थियोरी को समझने के बाद इन कॉश्चन्स को करेंगे, ध्यान रहे, यह किलास जब तक खतम नहीं होगी, तब तक हम इस टॉपिक को कम्प्लीट ना करवा द सबसे पहले हम दिसाओं का घ्यान कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं, सबसे पहले हम दिसाओं का घ्यान कर लेते हैं, अब आप कॉपी की तरफ देख रहे हो हमेश्या जो उत्तर दिशा होती है नौर्थ इधर देखिए इसको कहते नौर्थ इसको कहते उत्तर दिशा एक इस मैप परावा पहले आपको दिशाओं का ज्यान जरूरी है पहले आपको दिशाओं का ज्यान जरूरी है मैं आपको दिशाओं का ज्यान समझा देता हूं आईए बेसिक से सुरुवात करें बाई हमारा जो इस्तर है बिलकुल बेसिक से सुरुवात करें गाई बिलकुल बेसिक से सुरुवात करें जिसको कुछ नहीं आता उसको भी सब क होती है तो आप यह मत सोचना कि सूरिया इधर से उगता है या सूरिया इधर से उगता है आप मानलो एक कमरे में बैठे हो अब आपको दिशाओं का ग्यान कैसे करना है देखो हमेशा उपर की साइड हमेशा उपर यानि सामने उपर सामने देखो उपर सामने यह जो दिशा है कि यह हमेंशा उत्तर दिशा रहेगी कौन सी दिश है कि एप मटारी के तरफ देखे और yeah तो मैं अपनी कॉपित की तरफ देखेंट देख आप मॉबाइल मैं अन्रवान लगाओ हो कि यह मेरे सामने किताब है भाई आप अपने मोबाईल के सामने आ जाओ यह मेरे सामने किताब है मेरे लिए यह दिसा उत्तर दिसा है सामने वाले जिदर को मैं नहात कर रहा है देखो अभी मैं इदर खड़ा हूं अभी मैं उल्टा हो रहा हूं तो मेरे लिए उत्तर दिसा इ यानि कि आप जिस भी situation में हो आपकी body के अनुसार आपको दिशाओं का ज्यान होना चाहिए अब यहां से start करते हैं ठीक है अब मैं ऐसे मुड़ गया हूं अब मेरे सामने और मेरे उपर कौन सी दिशा है नौर्थ दिशा है मेरे पीछे कौन सी दिशा है दक्षन दिशा है मेरे दाएं हाथ की तरफ कौन सी यानि पूरो दिशा है मेरे बाएं हाथ की तरफ कौन सी है पर्ष्ण दिशा है चारो दिशा है समझे लो नौर्थ साउथ इस्ट वेस्ट नौर्थ साउथ इस्ट वेस्ट इसको समझो आप कि नॉर्ट सौइस स्वेस्ट कर लिया अब देखो uciones चार दिसाओं आपको यहाँ पर दिखाये ऱहोंगी पर आप लोगों को चार दिसाओं के अलावा भी दिसाओं दिखाई दे रही है चार दिसाओं के अलावा एक दिसाओं को उत्तर पश्चिम दिखाई दे रही है एक दिसाओं को दक्षन पश्चिम दिखाई दे रही है एक दिसाओं को उत्तर पूर्व दिखाई दे रही है अब इन दिसाओं का मतलब क्या हुआ देखो दिसाओं के निर्धारन में दो पोल पर ही किया जाता है अब यह आपने देखा होगा मालो यह जो दिसा है यहां पर लिख रहा है दक्षण पश्चिम क्या लिख रहा है दक्षण पश्चिम अब आपके मन में विचार आएगा गुरुजी आप इसको दक्षण पश्चिम मतलिको इसको पश्चिम दक्षण लिख यह विचार कितने लोगों के मनम आ रहा है गुरुदी क्या इसको दक्षिन पश्चिम लिखने के बजाय हम पश्चिम दक्षिन भी लिख सकते हैं क्या कितने लोगों के मनमें विचार आया है जैसे मैंने यह सब लिख रहा है दक्षन पश्चिम क्या इसको पश्चिम दक्षन भी लिख सकते हैं क्या जैसे अमने लिख रहा है उत्तर पश्चिम क्या इसको पश्चिम उत्तर भी लिख सकते हैं क्या अगर ऐसा विचार आ रहा है तो नहीं ऐसा नहीं कर सकते कारण समझो की oru제 कारण इसलिए क्योंकि प्रती के दो दुरू माने गए हैं तो दिसाओं की गढ़ना यहीं से होगी जैसे यह नौर्थ दुरू उत्तर दिसा तो यह वाली जो दिसाय है ना प। सिंद पराती हुई तो इसको हम क्या काउंट करेंगे इसको उत्तर पश्यम काउंट कर लेगे इधर की दिशा को उत्तर पूरू काउंट करेंगे यानि कि इन दोनों दिशाओं की पैचान इस उत्तर के आधार पर हो रही है और ये जो दोनों दिशा हैं इधर वाली इसकी पैचान इसके आधार पर हो रही है क्या इतना आप समझ गए हो तो कल मैं आपको relation पढ़ाने वाला हूँ relation कल मैं आपको relation पढ़ाऊंगा blood lesson देखो मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि इससे पहले दो वीडियो आगे हैं उनकी playlist इस वीडियो के first description first comment और description में मिल जाएगी ठीक है? इस वीडियो के बाद देख लेना आगे बढ़ते हैं साथ ही हो ये question की तरब चलते हैं और एक question करते हैं ये वाला बड़ा मज़ेदार question है आप एक बढ़ पढ़ो इसपर्ट तो दिखाई दे रहा होगा इतना मैं मान कर चलता हूँ कि आपको इसपर्ट दिखाई दे रहा होगा इतना मैं मान कर चलता हूँ इसपर्ट दिखाई दे रहा होगा आराम से सब इसपर्ट दिखाई दे रहा ना हाँ तो चलिए question नमर 13 को आप ट्राई करो और फिर मैं आपको समझाता हूँ कि इसमें क्या अंसर हमारा होने वाला है ओके फिर मैं 2021 दो 2022 और 2020 में आने वाले mcqs को करवाऊंगा पहले थोड़ा सा आप एक बर थोरी समझ लो क्योंकि हम प्रस्णावली की थोरी जब तक नहीं समझेंगे ना तब लंबे समय तक हम उसको याद नहीं कर पाएंगे वीडियो को लाइक कर दो यार आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो कि सब्सक्राइब लोग आप लोग यह वीडियो लाइक इतना मुझे प्रेम नहीं करते कि आप लोग मतलब एक बात बताओ मुझे अधिमन नहीं क्या मतलब वह नहीं कि यार गुरुजी किसे इसे ये टाइम पास कर रहा है एक लगाव तो होता है ना हमारा नहीं है तो फिर लाइव लोगा करो सब कि अभी देख रहे हैं वो भी तो कि कर दिया तो लाइव तो इतने के सारे लोग देखे रहे हैं लाइक तो उतने बड़े ही नहीं कि प्रेम के वेगर जिन्दकी कहाँ प्रेम के वेगर कुछ नहीं है कि शुरू करें देखो एक पुरुस पूरव की और मुड़कर ध्यान से देखो एक पूरुस पूरव की और मुड़कर पांच किलोमेटर जाता है अब सबसे पहले मैं आपको दिसाओं का निर्धारण करवा देता हूं ठीक है यह है हमारी दिस अंग्रे जी में अंग्रे जी में साट कहते हैं यह और यह हमारी वेस्ट दिसा इसको साथीवां करना है क्या कहता है एक पूरव की और पांच किलोमेटर जाता है तो पूरव कहा है साथ ही हो यह रा कि मानलो कि एक पूरव की और कितना गया है पांच किलोमेटर गया है तो मानलो एक पूरव की और कितना गया है तो मानलो एक पूरव की और कितना गया है तो मानलो एक पूरव की और समा और गया फिर वह फिर वह दक्षण पश्चिम की और मुड़कर पांच किलोमेटर जाता है दक्षण पश्चिम यह देखो इस दिसा को दक्षण पश्चिम कहते हैं जान से देखो कि यह तो है दक्षण और यह पश्चिम इधर देखो यह दक्षण है यह पश्चिम है इन दोनों के बीच की जो दिसा है उसको दक्षन पश्यूम कहते हैं आ जाते हैं कॉश्चन की तरफ अब यह क्या किया कि इसने दक्षन पश्यूम की तरफ इधर आ गया है कितना आ गया पांच किलोमेटर आ जाता है तो बेटा क्या किया यह दक्षन पश्यूम की तरफ यहां पर पांच किलोमेटर आ गया, भाई यहां तक बात समझा लगी, हमको जो question में लिख रखा है वो ही यहां पर छापना है, क्या बात को उतने समझा गया यह बात समझागी यहां तक यहां तक बात समझागी आगे कौशन बढ़ते हैं वहे पुने वहे पुने उत्तर पश्चिम की और मुढ़कर पांच किलोमेटर जाता है अब मैंने आपको फिर दिशा बताई उत्तर पश्चिम की और फिर देखो उत्तर पश्चिम की और यह रह र्वाना होने के इस्तान से किदर है अब बताओ रवाना होने के स्तान से किदर है मुझे ये comments करके आप बताओ रवाना होने के जारत के नए यहां से वो रवाना हुआ था और वो इधर की side में है यानि कि ये पश्चिम दिसा में हैं कौन से दिसा में है पश्चिम दिसा में है तो पश्चिम का answer है क्या answer है ये मज़ा आएगा भी तो मैं guarantee लेता हूँ मेरी class में math आपको बले ही नहीं आती हो आपको 1 से लेकर 100 तक गिंती सीख कराना है A से लेकर Z तक ABCD सीख कराना है math reasoning DI समझाने की मेरी guarantee on record guarantee है रंजीत कुमार अपनी पढ़ाय लिकाई पर ध्यान दो बार बार एक comment मत करो मैं block भी कर दूँ मैं यहां से एक comment को बार बार मत करो और अपनी पढ़ाय पर ध्यान दो ओके बास समझ लगी पश्चिम कैसे सर पश्चिम इस तरीके से वो अपने रवाना होने जहां से वो चला था वहां से किदर है बाई चला तो यहां से था ना इस जगे से चला था इधर की दिशा पूरू दिशा है इधर की दिशा पश्चिम दिशा है पर अब रवाना होने से यह यहां पर खड़ा है इस समय यह ख्यां खड़ा है तो रवाना होने से यह कौन से दिशा हो गई पश्चिम दिशा हो गई बाई इधर की साइड चला था पूरू की दिशा क के और पर वो खड़ा याएं तो इधर से अगर देखेंगे तो यह दिशा कौन से हो गई पश्च्रम दिशा हो गई ओके आगे बढ़ें अब यहाँ पर कौश्चन सत्रा को एक बार ध्यान से पढ़ो और करने की कौसिस करो कौश्चन नमर सत्रा वीडियो को लाइक कर दीजिए गाईज थोड़ा सब आप करने की कौसिस करो एक मिनिट ट्राई करो मतलब ट्राई करो और फिर उसके बाद मैं आपको सॉल्व करवा दूँ ठीक है एक बार ट्राई तो करो आप लोग कर लिया है मालती ओके बहुत बढ़िया क्या आंसर है फिर कॉमेंट मत करिया आंसर इसका सत्रे का आंसर क्या है तीन चार आप लोग गलत आंसर दे रहे हो दो देखाओ मैं अपने घर से सबसे पहले दिशाओंक का ग्यान में हर प्रिस्णावल में करवांगा यह दिसाओं के ग्यान समझवां उत्तर दिसा नौर्थ कहते अंग्रेजी में दक्षन दिसा साउथ कहते अंग्रेजी में और यह पूरु दिसा इस्ट कहते अंग्रेजी में यह पश्चिन दिसा वेस्ट कहते अंग्रेजी में यह हमारी दिशाओं का ग्यान होगा जो हर क्वेश्चन में हम लोग समझेंगे ताकि बार-बार हमको समझ में आ सके मैं अपने घर से उत्तर की और 15 मिटर गया मान लो यह मेरा घर है मिदर देखे मान लो कि यह मेरा घर है यह क्या है मेरा घर है मान लो कि यह मेरा घर है मैं उत्तर की और गया उत्तर किदर की साइड है उत्तर किदर की साइड है उत्तर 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 की साइड मान लो कि मैं आपने घर से पंदरा मिटर गया यह मान लो कि मैं आपने घर से कहां गया यह पंदरा मिट अभी मैं आपकी दिशा में हूँ मैं उत्तर की साइड गया ऐसे मेरी बात जान सुनो ऐसे में उत्तर की साइड गया कितना गया 15 मिटर गया 15 मिटर के बाद मैं क्या मुड़ गया पश्चिम की दिशा मुड़ गया ऐसे मुड़ गया ऐसे ऐसे मुड़ कर फिर मैं 10 मिटर गया यानि कि यहां मुड़कर में कितना गया, 10 मिटर गया, फिर से समझा देता हूं, रुख जाओ, भाई यह मेरा गर है, यहां पर मैं खड़ा हूं, यहां से मैं कितना गया, 15 मिटर गया, कितना उत्तर में 15 मिटर, तो मैं यहां से 15 मिटर गया उत्तर में, गया, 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 गया अब मैं यहां से क्या मुड़ रहा हूँ 10 मिटर पश्चिम में अब पश्चिम दिसा इधर कोई है इसाथ को पश्चिम दिसा है तो मैंने क्या ऐसे मुड़ा और अब मैं यहां से क्या गो गया 10 मिटर अपना पश्चिम दिसा में आ गया अब यहां तक मैं 10 मिटर यहां पर आ गया ओके अब आगे देखो दक्षण की और यहां पर मुड़ा और 10 मिटर जाकर दक्षण की और मुड़ा अम मैंने क्या किया अब मैं यहां पर आ गया हूँ अब दक्षण की दिसा मुड़ना है दक्षण की दर को इधर की साइड है फि अब मैं अपने घर से किस दिसा में हूँ अब मैं अपने घर से किस दिसा में हूँ पांच मिटर जाकर एक सेट एक लाइन चुट गी, तस पांच मिटर जाकर पूरव की और 20 मिटर गया, अब देखो पूरा क्वासेशन फिर से समझते हैं, इदार देखे, इतर इतर मैत बहुत आसान है बस समझने का फेर है देखो सबसे पहले क्या किया कि यह मेरा घर है यह मेरा घर है अभी देखो अभी देखो मेरे पीछे देखो यह मेरा घर है सबसे पहले मैं उत्तर दिशा में 15 मिटर गया 15 मिटर गया उत्तर दिशा में 15 मिटर गया फिर यहां तो मैं 10 मेटर मुड़ें पांच मेटर ऐसे चला एप सबसे पहले यहां गया यहां से यहां और पिर यहां से मैं 10 मेटर क्योब 730 आगया अब बताओ मैं यहां यहां से चलाओं तो अम में कहां पर हों है मैं यह कहां से कोर्त तरफ बलकुल देख देखहंगे तरह से फिर बात करेंगे गैरेंटी है मेरी मैज रिजनेंग डिया ये असा यार क्या बात करते हो आप जटके से करेंगे इनको करो देखो Maga आप बोलो comments करके बताओ सब लो comment करो जो बाद में बाद में इस वीडियो को देख रहे ना वह मुझे कॉमेंट करके बताओ कि मज आया कि नहीं आया और आप लोग वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक करो क्योंकि आज मैं देखना चाहता हूं कि कितने लोग मुझे पसंद करते हैं मैं देखना चाहता हूं कितने लोग मुझे पसंद करते हैं और यह जो मैं पहल किये म अभी मैं आपको क्या करा रहा हो थोरी पड़ा रहा हूं कोशION say कि लेकर कि यह कोश्टन ओप के लिए 2021 वाले कोश्टन 2020-2022 थोड़ दीर बाद में आने वालो हम यहां पर पहले मुझे थ्लोरी समझानी है लेकिन काम और करो यार उनैकेडमी पर हमारी क्लास uel करUFF पिंकी इसे दरीक से करना है तो द्लिकत देता हो याप एन उस्त करतों करो करों कि दर वेस्ट अन्य आपको वेड़ों आपको कि सुझों भड़ भार बार में लिख देता हूं चलो कॉश्चन एक बार और करवा देंगे 17 नमबर वाला आप तो इसको देखो भी आप इसको देखो आप आप तोड़ी अपनी जो सैटिंग में जाकर उसको साप कीजिए क्योंकि मेरे पास भी मोबाइल रखा हुआ है मैं आपकी कॉमेंट इस वाले मोबाइल में देख रहा हूं इस वाले मोबाइल में आपके कॉमेंट देख रहा हूं यहाँ पर प्रते एक चीज मुझे साप दिखाई दे रही है तो आप चिंता ना करें कि अदिकांश लोगों ने सई आजर दिया है Awesome है है ओके आब क्या करें है इस चीज़ को ध्यान से समझों तुझे के तोले पर में चक्कर पिंकर ना है अ मता फरक पिंक कि ऩूँ रहेंटी देखो दिखो किपिंकि पहले पूरो दिश् सा में जाती यह मालो हमारी कौन है को आधान है आ मान लेते हैं पिंकि आमारी यह यह ही हमारे पिंक्ट यह में इस पिंक्र को महल finely यह मान के तफ यह ख़डी था बहुत है पिंकी पहले पूरु दिशा में जाती है, कहां जाती है पहले पूरु दिशा में जाती है, तो पूरु दिशा के दर की साइड है, इदर की साइड है पूरु दिशा, तो पहले अमारी पिंकी कहां गई, पूरु दिशा में गई, पहले पूरु दिशा में जाती है, फिर अब आपको भी इसी तरीके सॉल करना है जैसे कि हम सबसे पहले पूरुदिसा में गए ऐसे पूरुदिसा में अब हमको दाएं गूमना है तो दाएं गूमने का मतलब हमको हमारा दाया बाया गूमना है अगर दाया गूमना है तो मुझे ऐसे गूमना है यह मेरा दाया है यह म डाय घुम जाती है ढालम तो यह हमारी पिंकी है सबसे पहले सामें पिर बहुल जाती है पिर वह कुछदूर चलती है इसके बाद भिवैं रहे थोड़ा चलती है फिर जाती है अब माल लो कि मैं इधर चल रहा हूं, इधर चल रहा हूं, अब मेरा दाया कि इधर है? इधर है, मैं फिर से दाया की तरफ घूम गया, तो हमारी पिंकी का दाया देख, पिंकी का मून नीचे की साइड है, पिंकी का मून नीचे साइड है, इधर की साइड इसका बाया है, यह से वो क्या मुड़ गई फिर से वो मुड़ गई दाएं क्या मुड़ गई साती हो फिर से वो दाएं मुड़ गई है पिंकी मुड़ गई है फिर से दाएं अब सुनो आगे फिर इसके बाद फिर से दाया थोड़ा चलती है अंत में दाएं गुम जाती है अब फिर भी अंत में दाय गूम जाती है देखो अगर मालğup pinky ऐसे ऐसे चल रही है ऐसे फिर भी अन्त में गूम जाती है तो रहनलो किसदिशा म है उसका मूध की साटी उपर की साइड गधान है इसका म० अतर की साई यह यह व्यम बताओ यार कैसा लग रहा है समझ लग रहा एक नहीं लग रहा थोड़ा पड़ो और उनको क्रम से लिख दो चीजों को पड़ते ही क्रम से लिख दो ओके गाईज इसको एक बार देखो इसको इस चीज़ को आप समझे और नहीं समझे इस चीज़ को समझे इसको अच्छा आप में से अब आभ यह मुझे बताओ कि इस क्लास से पहले हमारी दो क्लास हो चुकी हैं आप में से क्या ओवग क्लव किल किन लोगों न देखी हैं और उ assassination लोगों न नहीं देखी बताईए अब मैं आपको ट्रेन वाले कॉश्चन करवाने वाला अब मुझे बताओ कितने लोगों ने दोनों क्लाश देख लिए इससे पिछली वाली मैं आपके कॉमेंट इस मोबाल में पढ़ रहा हूं देखो यार जिसने भी वो क्लास नहीं देखी न इस यूटूब यह जो वीडियो है न इस वीडियो के description में प्लेइलिस्ट का लिंक दे रखा है बैच अरजुना बैच का नाम है अरजुना और उसकी प्लेलिट दे रखिये इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कॉमेंट में भी दे लूँँगा इस क्लास को खताम होने के बाद मैं फर्स्ट कॉमेंट में भी मैं एड कर दूँगा तो आपको वहाँ से उन ये ट्रेन वाले कॉशन भी पूचे जाते हैं एक ट्रेन दक्षण में जा रही होगी देखो सबसे पहले तो दिसाओं का घ्यान कर लो जो महरबार कहता हूं ये उत्तर दिसा इसको अंग्रेजी में नौर्थ कहते हैं ये दक्षण दिसा इसको अंग्रेजी में साउथ कहते हैं ये है पूरव दिसा इसको अंग्रेजी में इश्ट कहते हैं ये है पश्शिम दिसा इसको अंग्रेजी में वेस्ट कहते हैं सबसे पहले तो इस दिशाओं का ज्यान आपको होना जरूरी आप करिए देखो ऐसा है कि कोई भी एक्जाम आपके जोस से बढ़िकर नहीं है अगर आपका जोस ठंडा हो गया तो मतलब काम भी कर जाएगा आपको डेली रेगुलर क्लास में आना होगा तो आप पास कर जाओगे इस एकजाम जोस को ठंडा मत होने दो यार लावे की तरह काम करो एक दमाग लगा तो Delhi आओगे सिखाने की जिम्मेदारी मेरी और आने की जिम्मेदारी आपके, देखा एक समर्पन के साथ जब पढ़ोगे आप, पूरे समर्पित होकर आप पढ़ोगे ना, तो दुनिया की कोई चीज ऐसे नहीं है जो आप नहीं सीख पार, पर उसके लिए समर्पित होना जरूर है यहां पर राहूल गॉल्डर एक ही बार को बार बार टाइप करोगे तो आपकी कॉमेंट्स को आपकी हाइड कर रहा है यूटूब तो एक बार लिको मैं देख लिए आपने तीन आंसर दिया है चलते हैं आप लोगोंने सबने गलत आंसर दिया है कुछ लोगों ने सही दिया और कुछ ने गलत दिया है देखो यह दिसा है इस दिसाओं के ग्या नमों करना है अब देखो सब तले एक ट्रेन एक ट्रेन दक्षिन में जा रही है एक ट्रेन दक्षिन में जा रही है इधर देखो यह है अमारी ट्रेन अब दक्षिन में जा रही है इसका मतलब क्या है यह ट्रेन भाई उत्तर से चल रही है तब ही तो दक्षिन में जा रही है तो एक ट्रेन अमारी नीचे की साइड जा को फोटो बना दिया ऑफ ये जो हवा हो तक्षिं में ज्ञति हा रही है उसे वेग से हवा पूराव से आ रही है अब पूराव किदर की साइड है यह राँ शाथ हो पूराव अब ये जो हवा है ना यह हवा हवा । ये हवा आ रही है पूरो दिशा से ऐसे ये हवा आ रही है सातियो और इस ट्रेन को यहाँ पर टककर इस ट्रेन में यहाँ पर मार रही है इस तरीके से हवा यहां से निकल जा रही है यानि कि इधर की हवा आ रही है और इसमें टककर मार रही है देखो अगर लेट से बिलकुल बिल्कुल भी हवा नहीं चलती अगर बिल्कुल भी हवा नहीं चलती तो क्या होता ये गाड़ी का जो धुआ है ये पीछे एक साइड चला जाता भाई बिल्कुल भी हवा नहीं चलती तो पीछे एक साइड जाता ना एकदम गाड़ी आगे निकल जाती और हवा पीछे रह ज अब होता क्या है किसका वेग है इधर की साइड ऐसे ट्रेन का वेग है और हवा का ऐसे वेग है तो यह क्या होगा कि हवा के जैसे इधर से टक्कर मारी जो हवा जो बादलों को जो निकालेगा ना जो बादल जो निकलेंगे साथियो वो निकलेंगे इधर की साइड क्या निकल पश्षिम दिसा ये कौन से दिसा है उत्तर पश्षिम दिसा इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा आनसर है वो उत्तर पश्षिम मदा आरायक नहीं आरा बताओ देखो मेरा एक सिधानत है मैं हमेशा इस चीद को मान कर चल रहा हूं और खासकर आर्ट्स के स्टूडेंट हैं कॉमर्स के स्टूडेंट हैं उन्हों दसवी क्लास में आप लोगों ने छोड़ दिया मैथ पढ़ना अब मैं आपको वहीं से सुरू कर रहा हूं बेसिक से और आगे तक ले जाऊंगा आगे मैं आपको पढ़ाने वाला हूं कैलेंडर रिलेशन ब्याज, लाब, हानी, ओसत, प्रतिसत निकालना सिखाने वाला हूं ताकि डियाई की क्लास सुरू हो सके अभी मैं आपको केवल फाउंडेशन पढ़ा रहा हूं डियाई की क्लास के लिए हमको तीन प्रशनावली सीखनी हैं एक तो ओसत निकालना, एक प्रतिसत निकालना, दो आशत और प्रिसत और अनुपात और समानुपात तीन परशनावली सीखने ए डियाई के लिए और हम डियाई का कोई भी कॉशन कर देंगे आप वीडियो को लाइक कर दीजे एक बार मेरे कहने से वीडियो को लाइक कर दीजे गाइज है संतोश कह रहें कि सर दी बहुत मज़ां रहा है सच में ओके्ट गई कि अगलें कॉशन पर चलें मोरा सिंग कर दो म्यूजिक में दिक्कत आ रही है क्या म्यूजिक से दिक्कत आ रही है इस यहां की सभी क्लासेज बैच अरजुन की सभी क्लासेज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है प्ले लिस्ट का और वीडियो के फर्स्ट कॉमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा वहां पर आप सभी क्लासित को देख पाऊंगे अब कर देता हूं बंद क्या दिखते कर देते हैं कम कर देते हैं यार वैसे तुम मैंने बहुत कम कर राखे हैं म्यूजिक को हां हम मैंने और कम कर दिया है उम्मीद अब आपको कोई खास डिस्टर्मेंस नहीं होगा म्यूजिक से म्यूजिक से थोड़ी एनर्जी आती रहती है यार एनर्जी बनी रहती है और कुछ नहीं चलिए कॉशन नंबर थर्टी नाइन का सही आंसर दीजिए सेम टू सेम कोईशन न दंग से बढ़ो सर मुझे गवर्मेंट टीचर से अब प्रोफेसर मनना है रीट राजस्तान कह रहे है पॉजिटिव वाइव आ रही है सर तैंक्यू गाइज यार यह आप लोगों के सपोर्ट है एक्चली देखो कुछ नए लोग है उनको बदला दूँ यह जब मैं पीएश्डी कर रहा था ना उस समय मैंने इस चैनल को बनाया था मैं मुझे याद है कि जब मैं इंट्रिवू के लिए दिल्ली आया था पीएश्डी के लिए तो मैं कितना भटका था यार मुझे खुद को यह पता नहीं था प्रपोजल कैसे बनते हैं सिनॉप्सिस कैसे बनते हैं मैं आप यह किस्सा सुनाता हूं किस्सा यह कि मैंने यूपीएश्ट की पढ़ाई के लिए मुखरजिने कर रहता था और मैंने जो जवालाल लेलू इस विदाले है उसका मैंने इंट्रेंस पास किया था मैं जी आरेफ हूं लेकिन जी आरेफ होने के बाद भी जेनू में इंट्रेंस एक्जाम लगता है तो मैंने क्या किया कि पता लगाया कौन है ऐसा जो अगेरा में पढ़ता है थोड़ा बहुत जिसको आइडिया हो तो मुझे पता लगा कि लड़का था जो निरंकारी में रहता था मुखरजी नगर निरंकारी के बीच में एक किलोमेटर का अंतर है नियर बाई पर वो गली-ग नखी जाता था तो कहता कि यार रात को लेट सोया था और मैं तो यार बहुत लेट जगाओं अभी और अभी मुझे यह काम यार तू ऐसा करना शाम को आजाना फिक है जब में शाम को पहुंचता था तो कहता क्यारभी मैं दोस्तों के साथ बैठाऊं और यह तोड़ा काम तोड़ा टाइम टेकन वाला काम मैं यार तू ऐसा करना लोके से कला जाना ऐसे करते करते उस व्यक्ति ने मुझे अगर ये वीडियो को देख भी रहा होगा तो उसी के लिए बात कह रहा हूं उस व्यक्ति ने मुझे 20 दिन तक परिशान किया था और आखिरकार उन्होंने मेरी मदद नहीं तो फिर मैंने यह करते करते सेलेक्षन ओगया फिर मैंने यूटूब चैनल बनाया फिर मैं क्या करता था कि आपको सिर्फ के साफ पूछा जाता है टॉपिक कैसे सलेक्ट करते हैं नेट कैसे पास करते हैं गाइडेंस के वीडियो जो आपको यहाँ पर इन्फॉरमेशन वाले वीडियों जहां पर आया करते थे मैं कि काफी दिन से आप लोगों को पढाता हूँ internet के लिए मैं पिछले के साल से पढ़ा रहे हूं तीन चार साल से समरे एकेडमी पर पढ़े रहे हूं आपको पता हिए तीन साल चार साल से तुम आनेखेंड में पर पढ़ा रहा हूं फिर यूनिसिटी कॉलेज में पढ़ाया बहुत दिन तक तो काफी लंबा अनवा होता तो पिर मैंने सोचा कि यार क्यों ना जो हमारे गाउं में ऐसे बहुत से लोग हैं गाउं दिहात के बच्चे जो फीस अफ़र रहता हूं मैं मेरे लिए समय नहीं है कि अलग अलग चैनल समाल पाऊं अगर उस चैनल पर जान दे दूंगा इस चैनल से जानट जाएगा दैन मैंने डिसाइड किया कि यार क्यों ना इसी चैनल पर हमको रेगुलर क्लास ले लूँ और इसी चैनल पर इनफॉर्मेशन मिला है कि कई हजारों हजारों में व्यू जाए हैं और जो आप लोगों का कॉमेंट्स में जो फीडवेक आया है ना वो कमाल काया है का तो यार बहुत कुछ चीजे हैं लाइफ में जो संगर्स करके सीखी हैं मैंने भी मैं भी उस गाओं मैं आप जिस गाओं की प्रश्टबूमी से आये हो उनी गाओं की प्रश्टबूमी से मैं हूँ छटी कलास में ए भी सीडी पढ़ना सीखे हैं हम लोग तो दिल्ली तक पहुंचना एक छोटे से गाउं से बहुत बड़ा रास्ता है यार है एक छोटे से गाउं से दिल्ली पहुंचते हैं नो आप तो बहुत बड़ा रास्ता तेह करते हैं यह लगा लो आप उस रास्ते से मैं गुजराऊं मैं सोचता हूँ कि यार यह मेरा सौभाग है कि मैं देश की बड़ी बड़ी यूनिसिटियों मैं पढ़ पाया हूँ ता मैनत रही हो मेरी लेकिन यह मेरा सौभाग है कि मैं देश की बड़ी बड़ी यूनिसिटियों मैं पढ़ा हूँ तो यह मेरी जिम्मेदारी बनती है Payback Society, कि मैं आपको उसका लोटा सकूँ उसको, और ये लोटा ने कहीं एक प्रियास है, मेरी तरफ से पूरी इमानदारी के साथ, कि मैंने इस exam को 2-3-4 बार कैसे पास किया, मैं 3-time JRF Qualify किस तरीके से हुआ, मैंने PhD कैसे किया, University College में किस तरी National Generalist में कैसे चपते हैं, कैसे चपवाता हूँ, क्या करता हूँ, मैं सोचना हूगी, ये जो मेरी जर्नी है, जो पूरी जर्नी है, वो मैं आपके साथ सांझा करूँ, ये एक प्रियास है, इतना जरूर है, इतना बेसिक तरीके से, मैं चीजों को समझाने का प्रियास करता मैं अपने आपको एक शात्र मानता हूं मैं क्या हूं एक गाह में बैठावे एक शात्र हूं जिसको कुछ नहीं आता और वो टीचर से पूछ भी नहीं सकता उसके इतनी हिम्मत नहीं है कि वो टीचर से डरता है वो टीचर से पूछ भी नहीं पाता तो मैं यह सोचता हूं कि अगर मैं आपकी जगे होता ना तो मैं कहां कहां गलती करता I Mijn हमेशा जब भी पड़ाता हू तो मैं मैं हमेशा टीचर नहीं हूं मैं विध्यारती हूं मैं student मैं stiff detective to 28 साल बाद वी student रहू हूं मैं हमेशा जीवन बर स्टुडेंट हूँ, तो मैं क्या करता हूँ, आपको उस समय मालोग में टीज कर रहा हूँ कोई चीज, मैं उस समय इस्टुटेंट की तरह सोचता हूँ, कि यार मैं अगर छात्र होता, आपकी जगे में मॉबाइल के पास बैठा होता, तो मुझे दिक्कत आती बा हर कॉश्चन में दिसा लिखता हूँ, हर कॉश्चन में दिसा इसलिए लिखता हूँ, क्योंकि गल्ती होती है, मैं एक स्टुडेंट की तरह सोचता हूँ कि यार, आपकी तगे बैठा होता मैं, तो मैं क्या कर रहा था, जब मैं मुझे याद है, जब मैं नेट जार्फ की तैयारी कर रहा था तो मैं किस तरीके से सोचता था तो उस तरीके से मैं आपको समझाने का प्रियास करता हूं तब तो मैं ऐसे चलता हूँ यहां सभी दाय मुड़े बाय मुड़े तो यह से ना चीजें हमारे माइंड में बैठ जाती है ठीक डंग से और मैं अभी सुरुवात में मैं क्यों पढ़ा रहा हूं मैं पता है मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं कि नेट के बच्चों ने मैं दसवी क्ल मैं ये कहूँ कि बाई तुमको दस कॉश्चन में से दस के दस सही करा के दूँगा आनेक एडमी पर मेरे हजारों बच्चे नेट जारे पास करते हैं आप चले जाए दिल्ली विस्विधाले में पूछ लीजिए बच्चों से आप डॉक्टर लोकेस बाली को जानते हैं कितने सारे ऐसे स्टुडेंट मिल जाएंगे डियू में पीच्टी करते हुए जिनको मैंने डायरेक्ट और इंडायरेक्ट रूप से हेल्प किया है मेरे कितने सारे लोग ते जो पहले आनेकेडमी पर मेरे साथ पढ़ाई करते थे उनको मैंने प्रपोजल बनवाया उनको मैंने बतलाया उनको मैंने गाइड किया आज वो डीउ से जेनु से बीएचु से सब जगे से पीएच्टी कर रहे हैं तो ये जुडाव है लगाव है पेवेक सॉसाइटी है तो देखो आप डेली क्लास में आओगे तो इमानदारी की जाते जो मुहीम मैंने शुरू किया तो मैं कभ सकते हो क्योंकि मेरे अलग से सर में सींग नहीं उग रहे हैं समझें आप लोग है ओके चलिए गाइद मैं आपके कॉमेंट देख रहा हूं थैंक्यों जिसका सब्जेक्ट उर्दू है वो यहां पर पढ़ ले पेपर वन तो मैं पढ़ाई रहा हूं ना पेपर वन तो मैं पढ़ाई रहा हूं आपको चंतर नहीं है कि सर रिप्लाई देना क्या बेटा क्या पूछा है सर आपके उपर से पीएजडी अरे बाट मैं मैं बहुत चोटा आदमी हूं मेरे उपर पीएजडी कैसे कर पाऊगी हां कभी बहुत में अच्छी अच्छी आर्टिकल लिखे थ शुत है कि ओना मैं तो इक विद्यारती हूं मेरी बात लगे चले अगेला कोशण करना है न हम को चली इसको कश्या थे क्या कीие का यसका पbokतर है क्या थैसका पढ़ात 59 का कि यहत्त तरह जिस भी व्यक्ति ने इसका आंसर ए दिया है उन्होंने इस आंसर को सही कर दिया है अगर आपने एक आंसर दिया है तो आपने इस कोशन को सही कर दिया तो आगला कोशन करें कि इसी को समझें इसी को हम लोग एक बार समझ लेते हैं सबसे पहले दिसाओं का ज्यान जो मैं आपकी हर बार करवाता हूं यह मेरे लिए जरूरी है जाए आप कहो यह आप ना कहो मैं आपको इस सीजे करवाऊंगा इसको कहते हैं इसको कहते हैं पूर्व इसको वेस्ट कहते हैं यह अमारी दिसाओं का ग्यान हो गया एक ट्रेन पश्चिम में जा रही थी यह ट्रेन कहा है पश्चिम में जा रही थी यानि कि यह ट्रेन पूर्व दिसाओं से चलकर पश्चिम में जा रही थी यह अमारी क्या है ट्रेन है एक ट्रेन हमारी पश्ची में जा रही थी, उसी वेग से हवा उत्तर में जा रही है, उत्तर में जा रही है, उसी वेग से हवा उत्तर में जा रही है, यानि उपर की साइड जा रही है, हवा क्या जा रही है बेटा, हवा जा रही है, हमारी उपर की साइड उत्तर में जा रही तो तो ट्रेन का दुवा किस दिशा में जाएगा तो ट्रेन का दुवा बेटा इस दिशा में जाएगा इस दिशा को कहते हैं उत्तर पूर्व कि उत्तर पूर्व कि आंसर क्या है उत्तर पूर्व समा परवीन रिप्लाई मांग रहे हैं मुझसे सर बीएड और पीएचडी एक साथ कर सकते हैं क्या यह एक साल का गैब देदो एक साल मत एक साथ वैसे तो यह पीएड की जरुवत नहीं होती कर सकते हैं अगे बहुत मैं पर्मोशन वगरा में पीएड पीएड परदे दिख्ण एक साल गैब देदो दोनों में मतलब जैसे इस साल माला 2022 में आपने बिएड मेडिशन लिया तो 2023 में भीएड़ खतम होने से पहले ही प्याशनिम ले लो लेकिन एक साथ ले लो थोड़ा कर सकती है मतलब इसना कोई दिक्कत नहीं है चलिए इतना समझ गए है अब हमने एक प्रकार कि कोंशन यहां पर पड़ लिए हैं अब हम इन सबका answer मैं नौट्स में दे दूह इनसी असे को मैं नौट्स लगा दूग मैं नौट्स लगा दूग है अब हम चलते हैं 2021 में कॉश्चन कैसे आएं वैसे तो यह अलग टाइप के कॉश्चन है मैं इनको अगली क्लास में कराने की सोच रहा था बट फिर भी एक बार इस क्लास में हम देख लेता है 2020 में आया है करो अब यह पार्ट टू है इस टॉपिक का पार्ट बन खतम हो गया इस टॉपिक का अब पार्ट टू चालो उस टॉपिक में रेल ट्रेंट टाइप के कॉश्चन आते दे धुमें वाले कॉश्चन आते थे अब वह खतम अब अगलग वाले कॉश्चन शुरू इसलिए कहता हूँ कि क्लास में से छोड़ कर मत जाया करो आप मैं से बहुत से समदार लोग क्लास को छोड़ कर चले गए होंगे अब इस प्रिकार के कॉश्चन से बंचित रह जाएंगे क्लास तोड़कर नहीं जाना अंत समय तक जब तक क्लास नहीं होती तब तक पीडिएप नॉट्स के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल डॉक्टर लॉकेस बाली सीधा सट मोटे-मोटे अक्षरों में लिख रखाया यार दिखलो इसको डंक से पढ़ा करो पीपीटी को यह पार्ट टू है इस प्रस्णाव लेगा अभी चलेगी आदी घंटे के लास अभारी अभी आदी घंटा पड़ेंगे 2021 का पेपर सबसे कठीन माना जाता है इसलिए में 2021 वाले पेपर सही पंगा ले रहा हूं कि सबसे पहले उसी को तैसनेस करेंगे और चीज़ बाद में देखेंगे एक बार आप कर लो एक दो मिनिट के लिए अगर नहीं होता तो मैं तो बताऊंगा आपको देखो पचास किलोमेटर घंटे की गती से चल रही एक ट्रेन है जो पचास किलोमेटर घंटे की गती से चल रही है और ट्रेन की लंबाई एक सो आठ मिटर है जैसे कि यह हमारी जो ट्रेन है न यह कितनी यह ट्रेन है हमारी यह क्या है हमारी ट्रेन है इसकी जो लंबाई है ना वो 108 मिटर है और ये जो ट्रेन है जिसकी स्पीड के है 50 किलो मिटर पर सेकंड पचास किलो मिटर पर आवर इसकी स्पीड है लेकिन ध्यान रखने की चीज क्या है कि ट्रेन की लंबाई कितना है 108 मिटर है question को समझो पहले देखो मैं आमेसा कहता हूँ कि पहले question को जान से समझ लोगे तो चीजे आसान हो जाते करना 50 km घंटे की गती से चल रही 108 मिटर लंबी rail गाड़ी विपरीत दिसा से आ रही 112 मिटर लंबी देखो एक ट्रेन कितनी है 108 मिटर वाड़ी और एक ट्रेन 112 मिटर लंबी रेल गाड़ी को 6 सेकिंड में पार करती है इधर देखिए एक ट्रेन इधर से आ रही है एक ट्रेन इधर को जा रही है और एक ट्रेन इधर को जा रही है इस ट्रेन की जो लंबाई है वो 108 मिटर है इस ट्रेन की लंबाई है वो कितनी है 112 मिटर है अब यह जो ट्रेन ऐसे निकलेगी चुक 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 ऐसे निकलेगी कंप्लीट करवाने तो आज हम टाइम एंड डिस्टेंस का पार्ट नंबर टू पढ़ने वाले हैं शुरुवात करते हैं छोटे इस्तर पर देखो तीन चीज होती है हमेशा क्या होती है सात्यों दूरी चाल और समय जब भी हम एक शब्द होता है दूरी एक शब्द होता है च ओके गाईज अभी आवाज आने लग गई होगी एक्चुली क्या कि माइक्रोफॉन आफ हो गया था मैंने ध्यान ने दिया चार्ज नहीं किया था उसको माइक्रोफॉन अमरा आफ हो गया था ओके गाईज अभी ठीक है वाज अभी ठीक है वाज ओके माइक्रोफॉन आफ हो गया था चलिए देखो हमको क्या करना है किताब आपने कौपी निकाली लियोगी आपको अल्रेडी मैथ आती है पर हमारे सामने समश्या क्या है कि हमारे बेसिक्स बहुत ज़्यादा कमजोर ह हमको बेसिक्स नहीं आते तो मैं इस क्लास में बेसिक्स से आपको समझाओंगा देखो समय दूरी की जो प्रशनावली है ना उसमें तीन चीज होती है कि तो दूरी एक चाल और एक समय दूरी चाल समय तीन चीज होती है अब मेरी बात जान से सुझे दूरी किसे कहते है कि म इस जगे की दूरी, इसको कहते हैं दूरी, इससे कहते हैं इसको कहते हैं दूरी, चाल का मतलब क्या हुआ, चाल का मतलब कोई आदमी चल कर जाए, अगर मालो चाल का मतलब क्या हुआ कि इस पर कोई आदमी चल कर जाए, तो उसकी स्पीड क्या है, मालो उसकी स्पीड 30 किलोमे करने के कॉसिस करो। तीन चीज होती हैं। दूरी, चाल और समय। किसी भी चीज में दूरी चाल समय। एक बार मुझे कॉमेंट्स करके आप लोग यह बता दो क्या आप दूरी, चाल और समय का मतलब समझ गये होगे। क्योंकि मैं जीरो से हीरो बनाने का प्रोसेस लेकर इक बार मुझे कॉमेंटस करके बता दो कि हम दूरी चाल और समय को समझत छुके आव्यात आरे यह क्यों नहीं आ री आवात मुझे आ रही है यहारी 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 आरे एक वात बार दुझा एक बार दुबारा बता दो इस प्रसनावलीं के अंदर तीन इन तीन चीजे हैं, एक है दूरी, एक है चार, एक है समय, दूरी का मतलब क्या होता है, कि मालो किसी व्यक्ति को दिल्ली से जैपूर जाना है, तो दिल्ली से जैपूर के बीत, जो क्या है दूरी है ये, ये कितनी दूरी है, अब चाल का मतलब क्या होता, कोई आदमी अपनी बाइक से जा रहा है, 60 km प्रती गंटा की स्पीड से, तो उसको कहते हैं चाल, उसको मालो जैपुर पहुंचने में 2-3 गंटे का समय लगा, उसको कहते हैं समय, चाल दूरी समय इसी को कहते हैं, अवाज तो आ रही है यार, कैसे नहीं आ रही अवाज, अवाज आ रही है मुझ फिन तम कॉश्चन की तरफ रुख करेंगे, तो आप लोग एकसाइटेड हैं पूरी तरीके से, एक बार कॉमेंट्स में आप पर अपना सब्जेक्ट लिख दीजे, और आपका टार्गेट क्या है, देखो, आपका टार्गेट अगर नेट है ना, तो नेट लिख दो, और अगर आपका टार्गेट जियारेफ है, तो जियारेफ लिखो और अपना सब्जेक्ट का नाम लिख, तो मुझे टार्गेट का आइडिया आजाएगा कि आपका टार्गेट क्या है, पहले नेट भी लिखो साथ में, नेट और जियारेफ भी लिखना है साथ में, चलिए, अ अब हम एक चीज को समझते, बहुत ही आसान कॉश्चन हमारे सामने है, कि एक रेल गाड़ी 75 किलोमेटर प्रती घंटे की गती से दोड रही है, और 350 किलोमेटर की दूरी तै करने में उसको कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा उसको, देखो, मैं आपको पहले 3 सुत्र लि लिखो कॉपी में नौट करो इसको, पहले सुत्र, 3 सुत्र लिख दो, कॉपी में नौट करो उनको, अभी कॉपी निकालो नौट करो, सबसे पहले दूरी निकालने का सुत्र किसे कहते हैं, दूरी, आमको सबसे पहले दूरी निकालने है, दूरी निकालने के लिए क्या सु इसिक समझ रहे हैं आजम अब मालो हम दूसरा चीन निकालेंगे चाल चाल निकालने का सुत्र क्या है चाल निकालने का सुत्र है सातियो दूरी बटे समय क्या है दूरी मैं हट जाता हूं 10 सामझ निकालने का सुत्र क्या है दूरी बटे समय और यहां पर समय निकालने का सुत्र क्या है अट लगाई मैं दूरी बटे चाल यह तीन सुत्र लिख़लो हम यह काम आएंगे आपके प्रष्मनावली में अभी काम आने वाले हैं लेख लो एक बार इनको नौट करो, मैं आट रहा हूं सामने से, एक बार नौट करो नौट करो नौट कोपी में, सबसे पहले पेज बार नौट करो तीन होची, तीन सुत्र हैं, सुत्र नमर एक, दो और तीन, यह तीन सुत्र है, नौट करो नौट करो, कर लिए, अब मैं गती से दोड़ रही है रेल गाड़ी 55 किलोमेटर की गती से दोड़ रही है तो उसकी चाल क्या है महराज चाल क्या है उसकी चाल बराबर क्या है पिचेतर किलोमेटर है ना पिचेतर किलोमेटर प्रतियावर इसकी क्लास है यह इसकी स्पीड है पिचेतर किलोमेटर परावर ठ और की स्पीड आप हमको दूसरी चीज क्या रखे दूरी इसमें त्य करने में कितना समय लगेगा 300 आपको चीज मैं यह मैं साइट में आट रहाँ हूं और पहले क्या लिख रहा कि एक रहेल गाड़ी 75 kms की गती से दोड़ रही है तो 65 km का इसमे गति है चाल है उसकी चाल Sh ид तो हमने स्पीड क्या कर दी 65 km कर गरौ कि 350 km तो उसको दोड़ना है कि तो हमने हमारी दूरी क्या है 350 km होगी 250 km है है ना अब हमको क्या निकालना है अब हमको समय निकालना है क्या निकालना है हमको निकालना है समय समय का मेना आपको थोड़ी देर पहले ही एक सुत्र बताया था दूरी बटे चाल अब दूरी बटे चाल के हिसाप से हमको इन सेंख्याओं को जमा देना है अब दूरी कितनी है यहाँ पर? इधर देखेंए दूरी कितनी है? दूरी 350 चाल कितनी है? 75 किलो मेटर काटो चलिए काटना मैं सिका दूँगा आप जिंता मत करो बिलकूर मत गवराओ काटना मैं आपको सिकला दूँगा काट ये चलिए किसे काटें आपको कितने लोगों को काटना आता है चलिए एक बार बताओ आप मैंसे कितने लोगों को काटना आता है ऐसे संख्याओ को काटना आता है काटना पीटना कितने लोगों को अगर कितने को नहीं आता है सिखाने की जिम्मेदारी मेरी एक बार मैं आपसे पूछना चाहता हूँ मुझे नहीं है देखो बहुत सारी लोग ऐसे हैं जो जबरदस्ती भी हाथ उपर कर रहे होंगे कि आपको ऊफलाइन कोचिंग में नहीं हो कि आपका बघल वाला या और बगल वाला बेठा रहता है तो लोग क्या करते हैं अपने हाथ लगना चाहिए कि इसने हात नहीं उठा रखा लेकिन बगलवाली को या बगलवाले को यह लगना चाहिए है इसने रहतना होता हickå इस संक्य को काटेंगे सब से चोटी संक्या से काटता हैं Как 5 से इसको काटते हैं, इसको मैं सबसे पहले आपको 5 से'RE काटकर बतला देता हूँ कि 5 से काटेंगे। देखो 5 का भाग का है सात में देंगो सात में भाग देंगे पांच पहली संग्या होती है ततich कि उन्हेद इस सुरुवात कीller रखेता है पादफ दा कितना ट्रेल है कितना बgency गया छ्य साथ डो बाद स्वे दिया पांच सницу कर दा या इक लिदिकette बचच कितनी गया? यह दो बचगे ना, सात में और पांच में दो का अंतर है, दो बचगे अब दो को हम यहाँ लगा देंगे एक तरीके से, यानि कि यह जो पांच है न इसके आगे हम दो को लिख देंगे, इसके आगे दो लिख देंगे, तो यह पूरा दो शब्द मिलकर क् 25 हो गया इधर देखो इधर देखो यह हमारे 75 हैं हमने इसको 5 से काटा तो 5 से कम 5 दो बच गया तो 2 मेने यहां लेगे दिया तो यह सब दो गया 25 तो इसकी तरह से 25 हो गया तो 5, 5, 10, 15, 15, 15, 25, 25 यानि 15 बार कट गया यह दिए कितनी बार कट गया 15 बार कट गया आगे देखते हैं अब 5 से इसको काटते हैं 25, 25, 26, 35, 35, 35 पूरा 35 और यह 0 है इसको 0 लिख दिया यानि कि 70 बटे 5 हमारा क्या है आपर आंसर क्या है कितना समय लगेगा 70 बटे 5 अमारा समय लगने वाला है अब 70 बटे 5 को भी काट दो काटो 70 बटे 5 को काटो आगे यह यहासे भी आगे कट जाएगा अगर संक्या कट रही है तो उसको काट जाओ यहासे आगे और काट हैं कितने से काटेंगे 5 एकम 5 काटो चलिए उसको पंद्रा है ने ये ये पंद्रा था पंद्रा तीन बार गया और साथ हो ये चौदे बार गट गया यानि चौदे बटे कितना हो गया तीन हो गया साथ यह पांच से कट रहा है ने ये ये पांच से चौदे बार गट गया ये तीन बार गट गया अब अबली संख्या जो हमारे पास बची हो, कितनी बची है, 14 बटे 3 बची है, कितनी बची है अब हमारे पास संख्या, एक बार देख लिजे, 14 बटे 3 हमारे पास संख्या यहां पर बची है, अब 14 बटे 4 को भाग देते हैं, अब देखो इधर को, यह हमारे पास क्या आ गया समय आ गया है पर यार ये घंटों में नहीं आया है 14 बटे 3 अमरे पास समय तो आ गया है लेकिन ये समय अभी घंटों में नहीं आया है लेकिन ये समय घंटों में नहीं आया है 17 बटे 15 के बाद में 14 बटे 3 आया है लेकिन ये घंटों में समय नहीं आया है अब घंटों में कैसे निकालेंगे इसको घंटों में निकालने के लिए इधर देखिए आप घंटों में कैसे निकालेंगे तो इस चौदे में भाग दे देंगे हम तीन का भाई चौदे बट तीन है ना तीन का भाग देते ते चलो तीन है कम तीन तीन दो नीचे, तीन चोकू, बारा लेफट अप चार्ज में लगाओ भाई दिस हो गया तीन चोकू, बारा कितना हो गया, तीन चोकू, बारा चार बार गया चार बार गया, बारा मैंने यहां लिख दिया कितना बच गया दो बच गया आप ह्याँ पर इसका मतलब क्या हुए, इसका मतलब क्या हुआ, दो बच गया तो इसका मतलब ये हुआ कि हम लिख देंगे तीन सईवितना गंटा निकालो, अब ही भी यहाँ गंटों में मिन्टों में आना चाहिए, अब यहाँ पर क्या हो गया, चार गंटा और इतनी मिनट इसका मतलब क्या हो गया चार गंटा इतनी मिनट हो गई है समझते जाओ पूरा मैं दुबारा से रिवाइज करवाओंगा दुबारा से फिर से करवाओंगा चिंता ना करो अब हमको चार गंटा और 2 बटे 3 की मिनट इनिकाल देते है तो भाई 4 तो गंटा हो गया इसको तो हम डाइरेक्ट हठाई देते यह तो 4 आवर होग और 4 गंटा लिख दिया लेकिन 2 बटे 3 का हमको मिनट निकालना है तो हम क्या करेंगे 2 बटे 3 इसमें भाग दे देंगे 60 का चलो देख के बताओ, देख के बताओ, इनको भाग दे देंगे तो ये दोनु संख्या जो है न साथी हो, ये गुणा हो जाएंगे, 60-60-120, 120 में 3 का भाग दे देंगे, तब जाकर आप अगर 3 का भाग यहां पर देंगे, 120 में 3 का भाग देंगे, तो 40 निकल कर आएगा, एग्जाम का इस तर ऐसा ही आता है, इसलिए ऐसा ही सवाल करवा रहा हूं, सवाल में इसी प्रिकार के सवाल आते हैं, इतनी कठिन सवाल आते हैं, इसलिए ये करवा रहा हूं मैं आपको, 4.40 आंसर मैं फिर से दोरा रहा हूं इस सवाल को, मैं फिर से दोरा देता हूं, फि वीडियो को जितने लोग लाइक करेंगे एक बार इतने सारे लोग देखने लाइक करो यार सब लोग मुझे मज़ा आता है लाइक कर रहाता हूं तो चलिए, जब आप सीख जाओगे तो एक मिनिट में सौल हो जाएगा, अब तो आपको सिखाना पड़ रहा है, फिर से करते हैं इस सवाल को, फिर से इस सवाल को अमलूख करते हैं, फिर से कर लेते हैं इस सवाल को आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें, इतनी बात तो आपको आ गई है ना इतनी बात सही है देखो एक रेल गाड़ी 75 किलोमेटर घंटा की स्पीड से दोड़ती है तो यानि की हमारी चाल क्या हो गई? 55 किलोमेटर प्रती घंटा हमारी चाल हो गई वो 350 किलोमेटर की दूरी ते करती है यानि की दूरी हमारे सामने 350 किलोमेटर आ गई अब हमको क्या करना है? समय निकालना है तो मैंने समय का आपको सुत्र बताया था दूरी बटे चाल, यह सात्यों समय का सुत्र क्या बताया था, दूरी बटे चाल, यह समय का सुत्र बताया था, दूरी बटे चाल, अब यहां से आगे हम लोग समझने की कॉसिस करेंगे, अभी तो मैं बहुत सारे कॉस्टिंस चलिए, अब हम संख्या जमाते हैं इस question के अनुसार, अब इस question के अनुसार हम लोग क्या जमाते हैं, संख्या जमाते हैं, दूरी कितनी है, 350, पेन का रंग change कर लेता हूं ताकि आपको समझ में आचाए, दूरी कितनी है, 350, चाल कितनी है, पिछेतर, समय निकाल रहा हूं मैं, अब हमको सीधा सीधा सवाल आ गया है, बस संक्या है थोड़ी टेड़ी मेड़ी है, अब हमको इसको काटना है, इस संक्या को मैं यापर 5 से काट रहा हूं, इस संक्या को मैं यापर 5 से काट रहा हूं, इस संक्या को मैं सुरुवात कि सेंख्या? साथ इस चाटिंगी। साथ में भाग दो पांच का, साथ एक बार गया, एक लिख दिया नीचे, दो बस गए, दो को पांच के साथ अटेस कर देंगे, पचीस बन गया, पांच का पचीस बन गया, पांच के आगे दो लिख देंगे, तो पांच का पचीस बन गया, तो फिर पांच का बाग देंगे, पचम 25 तो पांच बार चला गया पंद्रा पंद्रा आ गया उसी तरीके से उपपर इसको 350 को काटेंगे हम गाई 350 काटेंगे 35 35 साथ बार गया और इस जीरो को यहां पर जीरो लिख दिया है इसका मतलब क्या हुआ हमारा आगे जो संक्या छूट कर आई है 17 बटे 15 आ गयी अब हमको 70 बटे 15 को भी काटना है क्या करना है हमको 70 बटे 15 को भी यहापर काटना है किस से काटेंगे 5 से काटेंगे तो पांच काटेंगे पांदिया पंदरा तीन बार भाग चला गया और यहाबर फिर पांच का भाग दो पांच एक एक बार चला गया अब कितने बचे? दो बचे दो किसके आगे आ जाएंगे? जीरो का आगे दो चार बार चले गईough 14 बटे 3 अब संख्या कितनी होगी हमारी 14 बटे हमारी 3 संख्या हो गई है यानि 14 बटे 3 इतना टोटल समय हमको लगेगा लेकिन 14 बटे 3 को घंटों में convert करना है यह direct 14 बटे 3 नहीं घंटों में convert करने के लिए 60 का भाग देंगे आओ अब कैसे करेंगे अब हम यहाँ इस संख्या को और चोटा कर लेते हैं 3 का भाग दे देते हैं बेटा 14 में 3 का भाग 14 में देंगे कैसे देंगे तीन हिकम 3 तीन दून 6 तीन चौकु बारा, तीन चौकु चार बार गया, और चौद बारा यहां लिख दिया, बच गया कितना दो, अब दो को तीन का भाग में नहीं जया, तो इसका मतलब भी होगा, अगले जो संख्या हो गई, वो हो गया, चार घंटे, दो पॉंट, यह हमारी संख्या हो गई सातियों आगे, कितने हो गई, दो बटे, तीन यह हमारी संख्या हो गई, अब हमको पता लगया कि चार घंटे और इतनी मिनट हैं, तो चार घंटों का तो पता लगया, लेकिन मिनट का पता नहीं लगा, तो अब हम यहां पर मिनट निक चाल नेगे इदर देखें कि kol लोगतेने को मिनटे निकाल रहा हूं चार गंटों का मुझे पता है अम मैं याँ पर क्या करूंगा दो सही दो बटे ती जा इस संख्यां को इस संख्या से गुणा कर देंगे तो 60 और 60 क्या हो गया 120 हो गया और 120 में भाग कितना दे देंगे तीन का दे देंगे अगर हम इसको भाग दे देंगे तो हमारा आंसर आएगा 40 इस तरीके से हमारा उत्तर आजाएगा 4 गंटे 40 मिनट अब बताओ समझ लगा कितना प्रतिसत समझ आ गया आपको प्रतिसत में जवाब दो सारे लोग कॉमेंट्स करके बताओ कि इतना प्रतिसत हमको समझ आ गया है एक कॉश्चन में कॉमेंट करके बताओ प्रतिसत में चलिए अब मैं आपके कॉमेंट देखूँगा एक बार देखो प्रिशनाव लिए ट्रिक्टी हैं अ कि सो परसेंट सो परसेंट सो परसेंट सो परसेंट बताओ बताएए करते जाए सोच यह सोच दिमाग पर जोर दो भी बहुत सारे कॉशन करने बागी हमको चिंता ना करें आप लोग डेकली जेए अब हम कल वाले कॉशन पर चलते हैं जो कॉशन हमने लाश्ट में किया था और उसको अमने ये कहा था कि समय हो गया है मैं समझा नहीं पाऊंगा मैंने कल की क्लास में ये कहा था कि समय हो गया इस पूरी प्रसनावली के लिए पूरी क्लास चाहिए और अब मैं उनी कॉशन पर आपको ले चलता हूँ अभी चाओ तो इस प्रकार के कॉशन्स और कर सकते हो गाई चलिए ये कॉशन नमबर 23 एक बार आप यहापर जरूर से देख लीजे 23 वाला कॉशन यहापर देख लीजे गाई चलिए करता है है कि यह वाला कॉशन देखने साथ तो साथ साथ नम्मर वाला कॉशन देखो देख एक बार कि यह सारे कॉशन मैं आपको सॉल करवाने वाला हूं और एक कहां गया महारा जो कॉश्चन हमारा लगाया तो था यार लगाया था वही कहां गया अरे लगाया तो था यार कहां गया किदर रख दिया तील साथ तेजिस हाँ तील साथ तेजिस हाँ यह वाला यह वह कॉश्चन 2019 वाला यह कॉश्चन है यह रहा चलिए इसको आप पढ़िए और मैं इसको अच्छी तरीके से आपको समझा दूँगा आप बिल्कुल चिंता ना करें 2019 में कॉश्चन आया था 2019 में कॉश्चन आया था करिए एक बार कर रहे हैं आप लोग मैं इसको समझा दूँगा अच्छी तरीके से कॉमेंट देख रहा हूं सबके मैं कमेंट देख लेता हूं एक बार आप लोग ट्राइ करो करने की मैं आपके कॉमेंट देख लेता हूं सर लास्ट वाला कॉश्चन करवा दो प्लीज करवा रहे हैं सभी कॉश्चन करवा रहे हैं लास्ट वाले कॉश्चनों पर ही आ गए हैं देखो बेसिक सीखना बहुत जरूरी है वीडियो को लाइक कर दीजे एक बार बताव वार हे आपको मेरी क्लासेज में मज़ा दो आ रहा है न आप लोगों को देखो ऐसा है कि मैंने जो आपका हाथ थाम लिया है न यह किवल नेट जियारे पास करवाने के लिए नहीं थाम आए चार मैं आपको नेट जियारे भी बतलाने वाला हूँ कि कैसे इंट्रिव्यू देनी है कौन सा टॉपिक लेना है हर चीज में मैं आपके हेल्प करूँ तो मतलब नेट ज्यारेफ से लेकर असिस्टेंट प्रोफिसर बनने तक के सफर में मैं आपके साथ रहूंगा और ये सारा रा आष्टा चाए नेट ज्यारेफ पास करने का हो छा प्ह.ड पास करने का हो चाए यूनिसटी कॉलीज में पढ़ाने का हो ये सारे राष्टे मैंने पार कर लिये हैं तो इसलिए मैं आपको इसमें भैतर सला दुआंगा जो आपको मददगार साबित होगी गांडी विधारी अरुजुन मैथ भी कैसली तो सिखा रहा हूं मैं आप लोगों को अपने हिसाब से आंस्वर दीजिए इसमें अब मैं इसको सॉल्व करवा देता हूं जैसा कि हमने आप लोगों के लिए पढ़ा था उस तरीके से अब मैं इसको सॉल्व करवा रहा हूं कॉपी पैन निकालो और बेसिक से समझ समझ कर सॉल्व करते हूं सबसे पहले तो हमको दूरी का पता है दो साइकल सवार एक ही इस्तान से विपरीत दिशा में प्रस्तान करते हैं दो साइकल सवार हैं मालो एक साइकल यह इस्तान है एक व्यक्ति इदर को जाता है और एक व्यक्ति इदर जाता है मतलब क्या होता है विप्रीत दिशा में प्रस्तान करते हैं एक साइकल सवार प्रती गंटा 9 किलोमेटर की गती से उत्तर दिशा में जाता है अच्छा उत्तर दिशा में जाता है ये वो इस्तान है जहां से साइकल वाले चलेंगे एक व्यक्ति है जो इधर की साइट कितना 9 किलोमेटर प्रती घंटे की स्वाइट से चला अन्य साइकल सवार प्रती घंटा 10 किलोमेटर की घंटी से दक्सल निशा में जाता है यानि कि एक दूसरे के विरोध में जाते हैं, ये 10 km प्रति घंटे किसाब से जाता है, तो दोनों cycle सवारों को एक दूसरे से 47.5 km की दूरी पर होने में कितना समय लगेगा, यानि कि ये दूरी यहां से लेकर यहां तक की दूरी 45.5 km होने तक कितना समय लगेगा, अर्थात हम पूछा गया है समय पूछा गया है हमको यहां पर क्या दे रखा है हम को यहां पर दे रहख אז एक तो सब से पहले दूरी दे रखिए हैं कि दूरी दे रखिए किस बीला कि बता हो दूरी दे रखिए सयसी द्रीश पॉयंट पाँंच 47.5 हमारी क्या है दूरी है 47 इतना इतनी बात समझ गए दूरी थोड़ा नीचे लेग देता उनको यहां लेग दूरी कि इतनी है 47.5 यह बात समझ गए आपको यह 47.5 कहां से आए इस बात का पता लग गया समय निकालना है समय 47.5 कहां से आए पता लग गया चाल कितनी है हमारी चाल अब देखो चाल का मतलब क्या होता है स्पीड होता है चाल का मतलब क्या होता है स्पीड होता है अब यहां पर क्या हो रहा है यह दोनों लोग चल रहे हैं एक व्यक्ति इधर को जा रहा है एक व्यक्ति इधर को जा रहा लेकिन दूरी तो ज़्यादा हो रही है ना तो यहाँ पर क्या करेंगे 9 प्लस 10 हमारी चाल होगी 19 किलो मिटर प्रती घंटे की इस बात को समझगे कि 19 कहां से आया है 19 कहां से आया है चाल यानि हमारी गती किस तरीके से हम लोग चल रहे हैं चाल हमारी क्या है गती हमारी क्या है कि हम इसको समझगे कि 19 कहां से आया 19 कहां से आया है समझ रहे है इसको पक्का अब हमसे सवाल क्या पूछा गया है हमसे सवाल यह पूछा गया है कि समय बराबर क्या होगा तो समय बराबर सुत्र मैंने आपको बार बार समय बराबर सुत्र बतलाया है क्या सुत्र बताया है मैंने आपको दूरी बटे चाल दूरी बटे चाल यही सुत्र बतलाया है न गाईज क्या मैंने आपको यही सुत्र बताया है समय निकालने के लिए दूरी बटे चाल दूरी बटे चाल यही सुत्र बतलाया है समय निकालने के लिए दूरी बटे चाल तो हम यहाँ पर लिख देंगे सबसे पहले दूरी कितनी है हमारी बहुत आसान है 47.5 हमारी दूरी है कितनी है दूरी कितनी है 47.5 हमारी दूरी है तो दूरी बटे चाल में क्या लेगेंगे 47.5 दूरी है चाल कितनी है हमारी 19 की हमारी चाल आप 19 का भाग दे दो आप 47.5 में 47.5 में 19 का भाग दो चलो 47.5 में 19 का भाग दीजिए निकालो बहुत से लोगों ने काया कि 2.5 अब 2.5 सही बात है 2.5 आया कैसे है अब बहुत से लोगों को पता नहीं हो गए 2.5 कैसे आया है निकाल लेते हैं देखो बेटा जब ऐसे होता है कि जब भी कोई उपर पॉंट लिखा रहता है ना इस पॉंट को महटा सकते हैं अगर नीचे 0 लगा दिया अगर मैंने नीचे 0 लगा दिया ना इस पॉंट को अटा दिया 0 लगा दिया तो इन दोनों का भाग देंगे तो 2.5 समय लगेगा रथाथ 2 गंटे और ये वाला आंसर आपका सही हो जाएगा क्या ये कॉश्ण आप समझ चुके हो केवल समय निकल वाया है आपको दूरी दे रखी है आपको चाल दे रखी है और आप से समय पूछा है उसका सुत्र बनता है दूरी बटे चाल अब बताओ 2019 में पिपन कहां कटिन कॉशन है यह कितना आसानी से कॉशन सॉल कर लिया अगर आप मेंसे कोई यह चाहता है गुरुजी यहां से भी सॉल करो तो मैं यहां से भी सॉल कर दूँगा आप एक बार देख लो लेकिन इसको मैं अब आपकी कॉमेंट देखने वाला हू अब मैं आपके कॉमेंट रहा हूं साइड से इधर एधर आ जाता हूं इधर आ जाता हूं चलिए अच्छा चलिए बताओ आपकी स्पीड को सही करिए यार मेरी तो सही चल रही है मोना कहरे मुझको इससे पहले वाला समझ नहीं है फिर से समझा देंगे पर अभी इस वाले इससाथ आपको समझाया फिर से समझा दूंगा घर का मास्टर घर का आप हो मैं फिर से समझा दूंगा को साइकॉलजी टीचर बता दीजिए आप बता देता हूं देखो अरे नेनी बिटा मैं भगवान नहीं हूँ आप भगवान हो सर मंकेश रोए अरे नेनी बिटा यार ऐसी बात नहीं है दोस्त मेरी भाई मेरे बंदू मैं आपका दोस्त हूँ और आपको आगे बढ़ाना मेरी जिम्मेदारी है very good मेरी क्लास पेपर वन के लिए इनफ है अगर जिस व्यक्ति ने मेरी क्लास देख ली पेपर वन में एक शब्द कहीं से पढ़ने की आउश्चता नहीं है रीजन समझो क्यों इसलिए नहीं है आप मार्केट में बहुत सारी गाइड देखते होंगे बहुत सारी गाइड आप देखते होंगे, मार्केट में वो गाइड आससे 3-4 साल पहले लिखी गई है वो गाइड आससे 3-4 साल पहले लिखी गई है लेकिन जो एक्जाम है नहीं हर 6 मेने अपने इस्तर को बहुत उचा बढ़ा रहा है मान लोग कोई किताब है जो 2018 में लिखी गई है अब वो 2018 तक की एक्जाम्स को ध्यानमे रखकर ही उनको लिखा गया थी गाइड्स को लेकिन आज का जो एक्जाम का लेवल है वो अलग लेवल का रहा है तो वो एक्जाम उसको बीटी नहीं कर पाएंगे वो किताब है लेकिन जो हम लोग जो पढ़ाते हैं टीचर्स जो पढ़ाते हैं वो आज के सिलेबस को ध्यानमे रखते वे अभी 2022 में कैसा पेपर आया है 2023 में कैसा पेपर आया है उसको ध्यार में रखकर अपने नॉट्स तयार करते हैं इसलिए यह perfect होते हैं इसलिए मैं मेरी class में दावा करता हूँ अगर किसी व्यक्ति ने रोज daily class देख ली और नॉट्स में देता हूँ आपको पता है नॉट्स मिली जाएंगे आपको तो आपको कोई और चीद पढ़ने के आवशक्ता नहीं है मेरी गैरेंटी अब बताओ पेपर वन का मैं पूरा सिलेबस करवा दूँगा बैस आप आओगे तो अगर आप लोग आना बंद कर दोगे तो मैं फिर पढ़ाता बंद कर दूँगा बड़ आप लोग आते रहूं मैं पढ़ाता रहूंगा चलिए अम इसको फिर से एक बार समझा देता हूं लेकिन फिर से वार समझाने से पहले आप लोग बहुत सारे लोग है जो कॉमेंट्स करने ये तीचर का मिलेगा वह तीचर का मिलए एक बात बताओ मैं आपको चलिए कॉशन नंबर साथ देखिए आप आप अपने एसाब से करने की एक बार कॉसिस करो मैं जब तक पानी पी के आता हूं पानी ले आता हूं फिर हम लोग सब मिलकर करेंगे सवाल करें आप लोग गाल दे ना ले ले रुटोध दे रुटोबॉ मैं देड़ा दे रहां हाने हाने कि अरे यह तो खराब हो रहा है तो कप में दे दो कप में बहुत ज्यादा क्या सवाल है मेरी आवाद तो आपको आई रही होगी क्योंकि यह वायरलेस माई के दूर तक काम करता है किया कुछ किया क्या क्या कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि शाथ छोड़ू ना तेरा चाहे दुनिया हो कफा यह है पूरा गाना नहीं गाऊंगा भाई चले गाइज करिए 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 सवाल को सौल करिए बड़ा सरल है अरे बहुत सरल कौशन है मैंने आपको जो सूत्र लिखाया ना उसी सूत्र के आदार पर आपसे कौशन करवा लिया जाएगा आप लोग एक बार लाइक कर दीजे वीडियो को जिन लोगों को कुछ समझ कम लगा इस कलास को फिर से देखना है उनको मेरा कॉमेंट नहीं पढ़ती हैं आप कभी भी ॉली पाल अरे बेटा रॉली अगर आपके comment नहीं पढ़ता तो मैं ये comment कैसे पढ़ता देख रहा हूं सब के comment देख रहा हूं मैं अरे सब का देख रहा हूं ओस बोलड़ पढ़ाता रहता हूं इस बाली मोबाइल यहां पर आ इसके comment देख रहता हूं चले समझते हैं कॉशन हो क्या कह रहा है हमसे कॉशन दो व्यक्ति साड़े साथ बजे एक दूसरे की और चलना आरंब करते हैं एक दूसरे की और मालो एक व्यक्ति यहां है और एक व्यक्ति यहां है एक व्यक्ति ने इधर चलना शुरू किया, एक व्यक्ति ने इधर चलना शुरू किया, ध्जान से समद्धुई सीрь तो, दो व्यक्ति प्राते 6.30 बजे एक दूसरे की और चलना आरम करते हैं यदि उनकी चाल 4 किलोमेटर प्रति घंटा तथा 6 किलोमेटर प्रति घंटा की मालो इसकी 4 किलोमेटर प्रति घंटे की साब से है और इसकी 6 किलोमेटर प्रति घंटे की साब से है एवं प्रारम में उनके बीच की दूरी 25 किलोमेटर है, शुरुवात में इनकी दूरी मालो यहां से लेकर यहां तक क्या दूरी है, 25 किलोमेटर की है, तो वो कितने बजे आपस में मिलेंगे, जबकि एक स्लो चल रहा है और एक साथियो स्लो चल रहा है, अब बताओ कि वो कितने बजे आपस में मिलेंगे, जबकि वो चले थे साड़े साथ बजे, अब आपने पड़ा, और उसके बाद में आप लोग कनफ्यूज होगे, घबरा गए, और आपने सब को छोड़ दिया, कि सरब क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, ऐसा भाव आपके मन में आ रहा है लेकिन बेटा ऐसा बिलकुल भी नहीं है सबसे पहले हमको चाल दे रखिए चाल कितनी है मैं आपको यहाँ पर चाल लेग दूँ चाल क्या है चाल बराबर क्या है देखो दो व्यक्ति हैं एक चार किलोमेटर के साब से चल रहा है और एक व्यक्ति चल रहा है छे किलोमेटर के साब से यानि दोनों व्यक्ति की स्पीट जोड देंगे तो क्या हो जाएगा चाल है हमारी 10 km प्रिती घंटे के साभ बराबर इतनी बाद समझ लगी चाल का हमको क्या लग गया है साथियों यहाँ पर चाल का हमको पता लग गया है कि चाल कितना है अब हम समय का पता लगा लेतें कि यार हमारे पास समय क्या है और दूरी उन्होंने अल्रेडी हमको दे रखी है दूरी उन्होंने अमको दे रखी है लेकिन यहाँ पर हम समय का पता लगाते हैं कि समय हमारा क्या है अब देखो एक बास समझो कि ये 25 किलोमेटर की दूरी हमको इनोंने दे रखी है, क्या दे रखी है, ये दूरी कितनी दे रखी है हमको, 25 किलोमेटर की इनोंने हमको आलरेडी दूरी दे रखी है, तो 25 किलोमेटर जाने में उनकी स्पीड क्या है, 10 किलोमेटर प्रती घंटे की इतापती स्पीड है, तो दूरी निकाल लेंगे, तो दूर दूरी निकालने के लिए हम क्या करेंगे यह जो है सात्यों 25 किलोमेटर इसमें भाग दे देंगे दसका कि मैं राई सुत्र लिखा रखा है आपको कि सुत्र लिखा रखा है कि यहां पर 25 में दसका भाग दे देंगे पच्चीस में अगर हम दसका भाग यहां पर दे देंगे अरे दूरी क्या क्यूं इसमें तो भाग दे कर देख लो ये सात्यों 2.5 एचार आएगा डाई गंटे भाग देकर देखो गाइज दोगंटे 30 मिनेट आ रहा है कि नहीं आ रहा दोगंटे 30 मिनेट आ रहा है भाई दो गंडे यहां तक किस-किस का सवाल सही है यहां तक देखो आप आगे की बात छोड़ दो न भाई सबसे पहले हमको चाल दे रखा है 10 किलमेटर दूरी दे रखी है 25 किलमेटर समय निकालना है न तो हमको तो क्या करना दूरी बटे चाल लिख दी हमने, हमने समय का आपको कितनी बार सुत्र बता दिया है, समय का सुत्र मैंने स्टार्टिंग में लिखाया था आपको, दूरी बटे चाल, समय का सुत्र दूरी बटे चाल, तो दूरी कितनी लिख दी, 25 किलो मेटर, चाल कितनी है, 10 कि जाँG MKRि असमेट इसाब से तो समय निकल जाएगा ह्गाई घंटे यानि कि इस दूरी को तै करने में कितना समय लगएगा धाई-गंटा लेकिन हमसे सवाल पूंचा कितने बजे चलेते, साधे साथ बजे, ज्यान से देखते जाओ, चीजे समोज हो जाएगे, चलेते कितने, साथ बजे चलेते, कितने बजे चलेते, एक वेक्ति चलाता, साधे साथ बजे, और कितने बजे बाद मिलेंगे, दो गंटे तीस मिनट, तो इसमें दो गंटे तीस मिन और दोर दो इसका मतलब यह हुआ सातियों वो दस बजे मिलेंगे क्या करेंगे दस बजे वो मिलेंगे कितने बजे मिलेंगे दस बजे प्राथ में अब समझ नहीं लगाया तो थोड़े दिमाग के घोड़े खोलो तीन सुत्र बेश तीन सुत्रे केवल हमको दे रखा है यहाँ पर हमको ओल्रेडी चाल दे रखी है दस किलोमेटर दूरी दे रखी है पच्चीस किलोमेटर समय निकालना है ना कितनी बार कहा है कि समय निकालने का सुत्र है दूरी बटे चाल तो दूरी पच्चीस चाल दस डा जाड़े साथ में 5 गंटे जोड़ देंगे, 10 होजे मिलेंगे, अगर समय निकालना होता तो ये कॉश्चन हमारा यही खतम हो गया होता, पर ये न कहें, आपस में कितने बज़े मिलेंगे, अब बताईए, थोड़ा-थोड़ा मज़ा आने लगा, थोड़ा-थोड़ा, दसवी कलास के बाद, पहली बार पढ़ रहे हो, थोड़ा-थोड़ा मजा आने लगा, बताओ, थोड़ा-थोड़ा आने लगा, अच्छा लग रहा है अंदर से, अब मैं आपके कॉमेंट्स ले लेता हूँ अभी और पढ़ाना है मुझे अभी और चले किलास आदी गंटा अभी आदी गंटा और रुख जाओ अभी थोड़े दो-चार कॉश्चन और घट रहे हैं अभी अच्छे-च्छे उनको पढ़ा करी जाओंगा ताकि कल मैं दूसर प्रसनावली शुरू कर सकूँ क्योंकि मुझे फटा फट से इस प्रसनावली को कम्प्लीट करना है अब मैं आपके कॉमेंट्स देख रहा हूँ समाज आने लगा वेरी गुड क्लियर हो गया बहुत बढ़िया मजा आने लगा सब लोग कॉमेंट करो ताकि आप फिर बात में यह मत करना कॉमेंट नहीं देख रहे हमारा कå i backmbach किलमेटर प्रति गंटे की साथ देखो एक व्यकतीं चार किलमेटर प्रति गंटे की साथ चल रहा है और यह भी व्यकति शएंचलमेटर प्रति coupon की साथ पतला जोड देंगे तो चाल हमारी जस आ गई हैं अम पर और बताओ एक बार अना दिल से दिल से लाइक कर दो अगर जिन्होंने कर रखा है वो मत करना क्योंकि वो दुबारा अनलाइक हो जाएगा नहीं तो जिन्होंने नहीं किया वो लाइक कर दो मेरे कहने से मेरा चोटा बेबी है मुझे नौट्स चाहिए मैं क्लास में कर पाऊंगी नहीं कर पाऊंगी नौट्स मिल जाएंगे न आपको इसी वीडियो के इसी वीडियो के फस्ट कॉमेंट में क्लास के बाद में आदी गंटे बाद में मैं आपको अपलोड कर दूँगा या फिर टेल टेलिग्राम चैनल है यह वाला टेलिग्राम चैनल है जिसमें लगबग 5000 के आसपास अभी लोग जुड़े हैं लेकिन जिस प्रकार से आप लोगों ने आसपास है आप डॉक्टर लोकिस बाली लिखो और यहां पर इसको आप जोइन कर लेना यहां पर मैं रोज क्लास के बाद में टेलिग्राम पर डालता हूं डेट के हिसाब से वित आणसर की आपको नॉट्स मिलेंगे मेरे नॉट्स आपको मैथ के अलावा मैथ मैं केवल ही इंग्लिस में मिलेंगे तो अभी थोड़ा मैंच को थोड़ा मैनेज कर लीजी यार हंदी में चैनल में 5,000 न जिस प्रकार तें आप लोग प्रेम दिखा रहे हो ना तीन चार दिन में पांच जार लोग होगे जब मैं क्लास खतम करके जाओंगा ना आई तिंग जब तक छहाजार भी हो जाएंगा तो आप जाओ इस डॉक्टर लोकेश वाली टेलीग्राम पर आपको हर चीज आपको मिल जाएगे चलें चलें सात्यों अगला कौशन के हम तरब चलते हैं और अगला कौशन है हमारा 23 नमबर का चाल का उसा तम से पूछ रहा है यह करवा 22 नमबर करो 23 सो असके बाद में करें अरे मजा आएगा पूरा सिखा कर जाओं चिंदा ना करें यह बरोसे का हाथ है गाई यह बरोसा है यह बरोसे का हाथ है यह आपने इस हाथ को थामा है ना तो सफलता तक ही जाकर रुके गए आप लोगों के मेरे प्रेम का बिलकुल विक्रम आप अपना आप सेयर के अगरों देखो ऐसा है यह देखो अगर आप चाहते हो कि मैं पूरा स्लेबस पढ़ा दूँ इस चैनल पर जल्दी से जल्दी पूरा से पूरा स्लेबस तो आपका काम है वीडियोज को सेयर करना एक तो दिल में पूरी इमान दारी ऐसा मत करना जिम्मेदारी नहीं ऐसा नहीं दिल में प्रेम के साथ कि यार सर ने एक महीम सुरू की है और हमको इस महीम में हिस्सा बनना है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सेयर करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुडएंगे जब ज़्यादा लोग क्लास में आएएंगे तो मेरा भी कॉनFIDENS बना रहेगा कि यार जो मैं मेनत कर रहा हूँ न वो काम आ रही है और आप लोगों तक पहुँच रही है देखो मैं मेरी जिम्मेदारी से पीछे नहीं आटूँगा यह वादा है मेरा डेली क्लास लोगा डेली पडाऊंगा पूरी इमानदारी के साथ लेकिन आपको भी जिम्मेदारी लेनी होगी कि रोज जैसे ही क्लास का पता लग जाए आपको अपने वाटसेप पर टेली ग्राम पर हर जगर लिंक को सेयर करना है और आपको डेली क्लास में आना है आपको भी डेली क्लास में आना है आप यह वादा करो जिल लोगों का PG complete नहीं हुआ है वो भी इस exam में forum fill कर सकते हैं तो आप लोग फटा-फट से forum fill कर दीजिए आंसर दो फिर मैं solve करवा हूँ इसको क्या answer आ रहा है बता बाइस का चालिए आनसर दो फटावट से अरे library science का पेपर सुमें तैयारी करना है सर प्लीज library science नहीं पढ़ाता बेटा में मेरे राव सब्जेट library science नहीं है मैं आपकी मदद नहीं कर पा हूँ वहाँ पेपर वन में मैं आपकी पूरी मदद करूँ फॉरम जैसे निकलेंगे मैं वीडियो बना दूंग आप लोगों को कि म्यूजिक को बंद कर दीजिए ठीक है कुछ लोग एक बच्चा कह रहा है कि सर म्यूजिक से थोड़ा irritation होती है म्यूजिक को बंद कर आया था मुझे लग रहा था कि आप लोगों को थोड़ा energy मिलेगी अब ठीक है अब बंद कर दिया मुझे लगा आपको थोड़ा energy मिलेगी इसलिए चलिए गाइच अब हम इस question को समझने का प्रियास करते हैं अब इस question को हम करने का प्रियास करते हैं आप लोगों से तो मुझे पता है question नहीं हुआ है सिंपल सी बात है एक गाड़ी 80 किलोमेटर प्रति गंटे से चल रही है यानि कि चाल क्या है उसकी 80 किलोमेटर प्रतिक हिताब से उसी गती है यानि चाल यहां पर क्या है इसकी गती अबलिक चाल कितनी है 80 किलोमेटर प्रति आर ठीक है उसे 3.2 किलोमेटर की दूरी ते करने में कितना समय लगेगा हमको दूसरी चीज क्या दे रखी है दूरी दे रखी है दूरी बरावर कितना है 3.2.3 किलोमेटर भाई इतनी बात समझ लग गई कि आपको क्या आपको इतनी बात समझ लग गई कि मैंने जो लिखा है वो इतनी बात समय लग गई कि क्या आपको इतनी बात समझ लग गई कि अब हमसे क्या पूचा है हमसे पूचा है समय पूचा है तो मैंने समय के लिए आपको एक सुत्र लिखवाया था, कितने लोगों को समय का याद है, समय का सुत्र, बताओ मुझे, दूरी, बटे, चाल, दूरी, बटे, चाल, चाल मतलब गती, ये सुत्र लिखवाया था मैंने, क्लास के स्टाटिक, अब इसी के अनुसार हम संख्याओं को यहाँ पर, अब हम इसी क के अनुसार संख्याओं को नमा लेंगे, तो सबसे पहले दूरी कितने हैं हमारी, दो बटे, तीन, बताओ कितने दूरी, दो बटे, तीन हमारी दूरी है, बटे क्या है, चाल है, असी, क्या ये चीज समझ लग गई, ये मैंने कैसे लिखाए, ये चीज समझ लग गई, क्या लाइबरीड नहीं पर नहीं है बेटा बाई यह वाला पॉइंट समझे लिखाया क्या मैंने कैसे लिखाया यार यह वाला इतना आखरो एक बार लग गया है अब मैंने पिसली क्लास में आपको एक नियम बताया था कि आप इन संख्याओं को आपस में गुणा कर दो आठ दूनी सोला एक सो साथ बटे तीन कर दो मैंने आपको पिछली क्लास में ये चीज बदलाई थी कि उपर से नीचे की संख्या को गुणा कर दो और नीचे की संख्या का भाग दे दो अब एक सो साथ में तीन का भाग आप दे दीजिए काट लो इसको एक सो इसको काट लो पहले तो एक सो साथ में तीन का भाग दे लो आप लोग देखे बताओ थोड़ा देखो एक्सरसाइज करो आप लोग मैं आपको कर लेता हूँ चलो तीन का भाग दें क्या गया बेटा तीन पंजो पंदरा इसको कितना गया पांच बार कट गया बचा एक तीन एकम तीन तीन दून शेर तीन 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 नो कितना आ गया त्रेपन आ गया तिन तीन तीन नो बच गया एक कि अब त्रेपन पॉइंट कुछ होने वाला है कैसा आती हो यहां पर त्रेपन पॉइंट के आसपास कुछ यहां पर होने वाला है यानि कि अब पॉइंट पांच के आसपास लगा तो यह जो संख्या निकल रही है पॉइंट पांच के आसपास निकल रही है तो लगबग इत यहां पर निकल जाएगा यह हमारा आंस्वर आ चुका है एक तरीका और यह करने का भिन्द के हिसाब से या तो हम इसको डायरेक्ट के से कर सकते हैं या इसकी भिन्द बना सकते हैं लेकिन इस तरीके से करना ही आसान होता है अब बताओ, चाल, दूरी, टमे, ये प्रिस्नावली के हमने बहुत सारे कॉशन्स कर लिये हैं, अब आपका क्या सुझाव है? अब मैं आपको एक कॉशन्स दे रहा हूं, कि आप में से कितने लोग सही करते हैं, ये चीज़ को बतलाओंगा. असी किलोमेटर पृती घंटा से चल रही, उसे 90 किलोमेटर या इसकी जगए मैं 90 किलोमेटर लिख रहा हूं. 90 किलोमेटर की दूरी तै करने में कितना समय लगेगा? ये आंसर, ये बना दीजे, इसको मैं 90 बना रहा हूं, 9 और 0. अब करो इस सवाल को अब समय निकालो इसका तो समय निकालो आंसर दो कॉमेंट बाएंसर देना यह देखो कॉशन गड़बड क्यों हो रहा है क्योंकि यहाँ पर इन्हों उल्टी-पुल्टी सेंख्या दे दी अगर सीधे-सीधे को सिंख्या होती तो आप तुरंद कर दो कर देते इसको करिये अब चलिए इसको करिया और कॉमेंट मान सल दो दीजे अ अन्सर दो अरे केलास राठोड आने केडमी पर लाइबरी रिसाइंस नहीं है कितनी बार बोलू भाई नहीं है और जिनका सब्जेक्ट है वो जोइन करो वेरी गुड बहुत बढ़िया मैं केलास राठोड ब्लॉक कर दूँ अगर बार-बार कॉमेंट किया तो एक ही कॉमेंट को बार-बार मत करो बेटा मैं आसे ब्लॉक करने का उप्शन भी आता है एक बार सुन ली आपकी बात का जवाब दे दिया सर कैसे आया समझ नहीं आया देखो एदर देखे ओ एक गाड़ी असी किलोमेटर की घंटे की गती से चल रही है तो गती यार्थात चाल कितनी है बेटा असी आसी किलोमेटर के हिसाब से हमारी गती और चाल है ठीक है और दूरी कितनी है दूरी कितनी है 90 किलोमेटर की है पूछ क्या रहा है हमसे समय पूछ रहा है कि कितना समय लगेगग यह सवाल है गती 80 किलोमेटर के इसाफ से चल रही है दूरी 90 किलोमेटर है समय कितना लगेगा यह सवाल हमसे पूछा है तो जब भी हमसे समय पूछा जाए तो मैंने आपको कितनी बार काए एक सुत्र को याद रखना समय निकालने का सुत्र है समय निकालने का सुत्र मुझे कॉमेंटर करके बताओ क्या है बताए दूरी बटे गती यह है समय निकालने का सुत्र दूरी बटे गती तो हमारी दूरी क्या है यहां पर हमारी दूरी है सातियों यहां पर नब्बे किलोमेटर कितनी है नब्बे किलोमेटर हमारी दूरी तो हमिया का करेंगे नब्बे बटे असी कर देंगे तो अब असी में इसका भाग दे दीजिए अब असी में अगर 90 का अगर भाग दे देते हैं तो मैं डारेक्ट केलकुलेटर से भाग दे लो लो कितना आया है वैसे तो काट पीट के तो आई जाएगा नब्बे में भाग दे दो असी का 1.15 1.1 के आसपास का ये आंस्वर आ रहा है 1.1 इतना इसको क्या लगेगा इतना इसको समय लगेगा एक घंटा 10 मिनट के आसपास इसको समय लगे बात समझ लगी गाईज एक तो इतनी ज्यादा लाइट होती है रूम में मेरी आखे दर्द करने लग जाती है जब भी मैं पढ़ाता हूँ ना तो बहुत ज्यादा लाइट जलानी पड़ती है बात समझ लगी गाईज आपको अभी तक आप मेंसे इतने कितने लोग हैं जिनको ये चीजें जिन्होंने लाइक नहीं किया इस वीडियो को आईए इस कॉशन के अलावा हम और कॉशन एक बार यहां पर देख लें चालिए सर ये confidence आने लगा है कि 10 के बाद अभी पढ़ना शुरू किया है अरे मैं आपको पूरी मैत पढ़ा दूँगा वो कहते हैं एक दिन में कोई आ रही है बट नहीं बनता इसलिए समय लगेगा आपको थोड़ा पढ़ते रहना पड़ेगा डेली क्लास में आना पड़ेगा डेली क्लास में आना पड़ेगा तो मैं आपको सिखा दूँगा अगर आप मालो एक दिन आओगे एक दिन नहीं आओगे आप लोग किसी दिन आ रहे हो किसी दिन नहीं आ रहे हो तो पार नहीं पड़ेगी अगर आप डेली आओगे तो हम लोग डेली सीख लेंगे और अब मैं आपके कॉमेंट्स लेने वाला हूँ बतलाइए वीडियो को लाइक जरूर से कर दिया करो आप लोग विक्रम कह रहे हैं सर आप कॉन्फिडेंस आने लगा है दस के बाद अभी पढ़ना शुरू किया है बेलकुल चिंता मत करो अब बेडा पार हो जाएगा लेकिन जिनको थोड़ा कम समझ आया है न वो इस वीडियो को दुबारा से देखना एक बार फिर से देखना आपको सब कुस्समझ आ जाएगा सर एमपी में असेटनर प्रोफेसर के दो पेपर होने होंगे क्या मुझे एमपी का कोई आइडिया नहीं है कि बेटा कितना होगा पर नौटिफिकेशन में सब कुछ लिखा होगा अगर नौटिफिकेशन आ गया तो उसको पढ़लो नहीं आया तो थोड़ा वेट करो उसका मेरे हिसाब से जून के पेपर स्टार्ट होने वाले हैं मार्च के लास्ट में निकल जाएंगे फोरम साथियों क्लासेज की जानकारी के लिए आप हमें इस नंबर पर भी संपर कर सकते हो जो आपके सामने समय स्क्रीन पर दिख रहे हैं यहां पर साथियों हम लोगों ने रिकॉर्ड बना रखा है बहुत ही तगडी संख्या में स्टुडेंट है हमारे साथ जो जुड़े हुए हैं और लगातार UGC NET की तयारी कर रहे हैं तो आपको इस वीडियो को देखकर यह अंदाजा लग गया होगा कि हमारा पढ़ाने का लेवल क्या है और किस तरीके से हमें एक यह चीज को समझते हैं तो चलिए साथियो देखो जितने भी लोगों ने बाकी की किलास नहीं देखी न वो देख ले न आज पांचवे नमबर की किलास है चार किलास मैं अल्रेडी करवा चुका हूँ चार पसनावली हिस्ट्री भाई अरुन पाठक बड़े भाई लिंक अल्रेडी दे रखी है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी ति इस कलास की समापती के बाद मैं कॉमेंट में लगा दूँआ आप लोगों ने सबने बियांसर दिया है बहुत अच्छी बात है बियांसर दिया लेकिन कैसे आया ये पता लगाना ज़्यादा जरूरी है किसी पुरुस के साथ फोटो की तरफ देखकर किसी पुरुस के साथ फोटो की तरफ देखकर रवी ने कहा कि उसकी मा मेरे पिता के पुत्र की पतनी है अब ध्यान से देखो हम यहाँ पर रवी का डाइग्राम बना लेते हैं और कैसे काम करेगा यह हमारा रवी है इधर देखिए ध्यान से चीजे समझा जाएंगी किसी पुरुस के फोटो की तरफ देखकर रवी ने कहा कि मान लो कि यह कोई फोटो है इसकी तरफ देखकर रवी ने क्या कहा कि उसकी मा मेरे पिता मेरे पिता के पुत्र की पतनी है अरे भाई जबकि मेरा कोई भाई बेन नहीं है अरे तो मेरी तो पतनी है फिर वो तो चो कितना आसान बात कह दी कि फोटो की तरफ देखकर कह दिया कि वो फिर हाँ मेरे पिता के पुत्र की पतनी है कि मेरे पिता मेरे पिता के पुत्र कौन हुआ मैं उसकी पतनी है मेरा कोई भाई भेन नहीं है तो रवी किसके फोटो की तरफ देख रहा था तो भाई साथ उसकी मा है ना उसकी मा यानि कि वो अपने बेटे की फोटो की तरफ देख रहा था कितना सरल कॉशन था यह यार और यह आई फॉन जिसके इतना घरा फॉन है ने यार इसमें पता है यूटूब चलता चलता ही बं ही चल रहा और कॉमेंट चल रहे हैं यह आलत है एक लाख सतर हजार रुपए का मोबाइल फॉन खरीदा है लगबग दो लाख रुपए का और यह यह सिला दे रहा है कि फैको इसको कि अच्छा सिला दिया तुने मेरे प्रेम का अब चल लो अड़ा दे दूर अपना पोको फॉन जिंदाबाद इकीस अधार रुपए का खरीदा चार-पांच साल पहले सबसे बैस्ट चल रहा है यह शांदार यही फॉन है इस फॉन से बहतर कोई हो नहीं सकता कि मजा आया कि चलिए अगला कॉशन करें कि चलिए वाई साथ कॉशन नंबर थ्री थोड़ा ध्यान से महिलाओं की कॉश्चन बहुत जादा आ रहें गाईद बचके रही हो कि अरे वह दीपक क्या कह रहाता स्टार्टिंग में कि भयंकर अकेला क्या कहा था दीपक क्या कहा था दुने बड़ी अच्छा सब्द बोला था क्या कहा था बहंकर अकेला बहंकर सिंगल क्या बोला था कुछ समझा नहीं आखंड सिंगल हा दीपक ने काखंड सिंगल बिलकूल अखंड सिंगल हो भाई आप लोग समझ गया तुमारी बात को भए कखंड सिंगल और कॉशन बहुत महिलाओं, महिलाओं की कॉशन आ रहे हैं सारे, एक महिला ने अपने पती से ये कहा, एक नहीं ये कहा, महिलाओं का आप अपने पती से कहने कही है, अखंड सिंगल सही हो आप, अखंड सिंगल की बात ये लग है, एक महिला ने अपने पती राकेस का परिचे कराते वे क्या कहा एक महिला ने अपने पती से राकेस का ये लगा लो हमारी महिला ये इसका पती और ये राकेस क्या कहा एक महिला ने अपने पती से इन दोनों का परिचे करातवे क्या कहा कि इसके भाई एक महिला ने अपने पती से राकेश का परिचे करवातवे राकेश का परिचे करवाया पती से महिला पती राकेश राकेस से ऐसे कहा कि इसके भाई के पिता इसके भाई के पिता इसके यानि पती के भाई के जेट जी के पिता यानि ससुर जी इसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलोते पुत्र है तो महिला राकेश की क्या लगती है बताओ राकेश की क्या लगती है कॉमेंट्स करके आंसर दो बहन लगती है बहन ए बहन क्या लगती है बहन लगती है देखो क्या है दुबारा समदो एक महिला ने अपने पती से राकेश का परिचे करवाया एक मेला ने अपने पती से राकेश का परचे करवाया और कहा कि इसके भाई के पिता, राकेश के भाई के पिता, मैं थोड़ा सा गलत हो गया यहां पर, राकेश का जो भाई है, इसके भाई का जो पिता है, इसके भाई का तो मेरे दादा के इकलोते पुत्र हैं यानि कि इनके दादा के इकलोते पुत्र कौन है ये हैं तो महिला राकेश की क्या हुई? महिला राकेश की बहन हुई क्या हुई? महिला राकेश की बहन हुई मैंने पिछली बार पती पर उंगली रख दी थी ना एक्चली वो राकेस के इसलाब से पूछ रही थी मैं एक शब्द को पढ़ने में गल्दी कर गया था यहां पर इसलिए ना जब भी आप आप रिलेसंसिप वाले कॉशन को करो एक बार शब्दों पर जरूर से ध्यान दे लिया करो यार देखो ऐसा है कि बेड़ा आप लोग बलें कितना भी अखंड सिंगल क्यों ना हो अखंड सिंगल बलें कितना भी क्यों ना हो पर इस देश में बड़े बड़े रिसी मुन्यों की तफश्या भंग हुई है पहले इस बात को समझ लो तो जब भी आप तफश्या में लीन रहें आप एक बार प्रिपोजल को ठीक से पढ़ लें समझ लें कि आपके पास जो प्रिपोजल आया है वो क्या है क्योंकि शब्दों का हेर फेर ही घड़बड करवा देगा क्या का का इवा इसलिए जो प्रिपोजल जो आता है न उसको डंग से समझो परको ने तो अखंड सिंगल भजन करते मिलेंगे ऐ भाई ठीपक अखंड सिंगल क्या भजन करते मिलेंगे को हóc तो पूनम कुमारी लेट नहीं होने का बेटा डेली ने भज़न करते मिलेंगे अखंड सिंगल पढाये लिखाई पर ध्यान चोटि कर दूसरे कामों में ध्यान लगा लेंगे एक किस्सा सुनाता हूँ तुमको आज यार बड़ा मज़ा रहा है एक किस्सा सुनाता हूँ एक बार क्या होता है एक बार ना राजा इंद्र होते हैं राजा इंद्र एक ऐसा एक मातर राजा था जिसको सबसे ज़्यादा अपनी कुर्सी की चिंता थी सिंगासन की उसको लगता है कि यह कोई भी आएगा और भगवान को प्रसंद करेगा और स्वरग का राज ले लेगा ऐसा स्वरग में पता क्या नहीं था ऐसा क्या था कि इंद्र को अपनी कुर्सी की सबसे ज़्यादा चिंता थी मतलब इंद्र लगा लो आज कल का राजनिता कि कब कुर्सी निकल लिया कोई पता नहीं तो बहुत ज़्यादा चिंता रहा करती थी इंद्र को अपनी कुर्सी की पता है सारी जितनी भी सुन्द्रियां थी न वो इंद्र के पास थी वो क्या करता है कि जैसे से कोई कई मु alcohol तपश्य करने लगता है उसके पास अपनीस सुन्द्रियों को ठोड़े थे उनकी कि तपश्या भंग करवाने के लिए उसको हमेज़ा इस बात का खत्रा था कि कोई साधू रिसी मुनी तपश्या करके इस्वर को वो करके मतलब कहीं मेरा राज न मांग ले तो वो क्या कि उसने अपना एक पूरा सुरग लोग में सुंद्रिया विठा रखी थी जिनका काम था आप जैसे जो अखंड सिंगल थे ना उन लोगों की तपश्या भंग करवाने का उनका काम था तो एक बार राजा इंद्र क्या हैता है कि उसने इस सारे काम ट्राई कर लिए एक महत्मा के उपर एक संट के उपर वो काम नहीं बना तो एक जंगल से गुजर रहा था एक बार उसने एक महत्मा एक सिद्ध पुरुस अपनी एक साधना में लीन था बहुत तगड़ी साधना कर रहा था इंद्र ने सूची कि यार इसका तो मुझे पता ही नहीं कि ये बंदा खांची पक रहा था ने तमें कुछ तर्कीम निकाली इसकी तरकीम तो क्या करता है कि वह उसकी कुटी में जला जाए राजाइंदर कुटी में जाकर कहते है कि महराज की जैओ सादू मातमा की जैओ लो महराज एक थोटा सा काम बाबा बोल्या अरे बाई मैं तो सारा काम दंदा छोड़ करते हुए जंगल माया हूँ, अब तो मुझे यहां भी काम बतला रहा है, मैं भाई कोई काम नहीं करता, मैं तो सादू आदमी हूँ, मेरा काम है इस्वर का नाम लेना, मुझे आपके काम दंदों से कोई मतलब नही राजा इंद्र बोलिया कि महराज मेरी सुन लियो आप मैं कोई जरूरी काम पर खाई जा रहा हूं और मेरे पास नहीं यह तलवार फालतू पड़िये अब जंगल में जा रहा हूं यह तलवार साथ लेके जाऊंगा कोई अपराद हो जाया मुझसे आप इस तलवार को अपनी कुटी में रख लो माना नहीं राजा सौट कर रहा हूं कहानी को संचित कर रहा हूं माना नहीं राजा बार बार राजा के कहने से बार बार जिसको करना है वो कौशन को करते रहो बार बार राजा मना करने के बाद भी वो नहीं माना और राजा की मात्मा की कुटी में वो त को तपश्य करंने लगता कोटिएं में एक कौने में तल्वार रखी थी तो दो चार दिन चार-5 तो उससे इग्णोर किया तल्वार को मैं आप जैसे जूँछ सिंगल है उनके लखड़ी काटने में काम ले लुँ बहुति इसका मूल काम क्या था बहुन तेकिन अपने इसवर की भक्ति छोड़ कर यह सेकंडरी काम पर फोकस करना शुरू कर दिया इस सेकंडरी काम पर फोकस करना उसने शुरू कर दिया आप इसको में आप एक को यह विए आप इसको में आप एक को मैं कॉल कर रहा हूँ जब तक आप यह देए ठीक है कर दमा कर दो कर दो कर दो से कुल देए एक कदसाय से उते है अ, हमी हो तो नहसे रहा हूँ तक पाझ कुल का यह विए तक झाल झाल चले घाई आगे हम फिर से आज थोड़ा था एक इमर्जेंसी काम फस रहा था उसके चक्कर में चीजे उपर नीचे हो रही है अच्छा इस कौशन को आप लोगों ने कर लिया वैरी गुट आप लोगों ने बी आंसर दिया है इसका सब लोगों ने क्या दिया है कि बी अंसर अगले कोशन की तरफ चलते हैं अगला कोशन का प्रेक्टी सांब कर लेते हैं एक लड़की देखो यार एक लड़की ने लड़के का परिचे दिया एक लड़की ने लड़के का परिचे दिया कि वह उसके अंकल के पिता की बेटी का लड़का है तो लड़के का लड़की स से क्या रिस्ता है 2015 में कॉश्चन आया था यह मैं आपको इए तरीक से कर वा रहा हूं सोचो ज्यांते ज्यांते सोच कर करना है कॉश्चन थो पेचिद है कि आप आंसर दे सकते हो का नहीं तो मैं तो आपको समझाओंगा इसमें कोई डाउट नहीं है कर दो आपको समझाओंगा झाओंगा लो उसी दिए हमा nggak बत्त Lind एका Fangत मैं तो आपको समझाओंगा यह में कोटकासर cage से क्वघर स बात्त खेश़ है कि पी एवारा का पर रहा है, को आपको पाना है चलिए गुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग कैसा आती हो फूपा का बेटा एक लड़की ने एक लड़की का परिच्छ दिया यह है हमारी लड़की ने एक लड़की का परिच्छ दिया यह हमारा लड़का यह वह वह यह यह वह उसके अंकल के पिता की बेटी का लड़का यह यह लड़का उसके अंकल के पिता के बेटी का लड़का है अरे तो बाई जाहिर सी बात है ना फिर बेटी का लड़का तो कल्दी नहीं हुआ ना यह बाद सोच दिमागे लगा वे मैं कॉल ठालू झालूए झाल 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 करफो कि को कि अधोड़ी से एक चलि़ किना ब्यंटी ड्रटी टी ड्रटी हो गई कुछ चलिए गाइस, कॉशन नमबर दस्वा कीजिए आप, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलो होता है, मैं भी आ थोड़ा था, दस मिंट तो मैं भी कुछ लेट आया था, क्लास में आया था, ए का भाई, ए बी का भाई है, क्या है सात्य आपर क्या है, ए है ना, जो बी का भाई है, क्या है, ए बी का भाई है, ए किसका भाई है, यहाँ पर जो ए है वो है ना, सात्य वो किसका भाई है, बी का भाई है, है तो मालोम ए है ये राकी कि एक किसका भाई ये क्या दोनों ये क्या दोनों about it यह दोनों के हैं पती पतनी है यह माइनस है अगर आप ऐसा डाइग्राम बनाते हो ना पुर्सपर प्लस कर दिया करो और इस तरी परहते माइनस कर दिया करो ऑफ इस दी का इस ए से क्या समंद होगा इस पुत्रवदू एक नहीं है पुत्रवदू नहीं है यह बहुत यह भाई इधा देगे इधा देगे यह देखो इस तीनों आपस में भाई यह क्या है इनकी पत्नी है ती की पत्नी है अब मालो एका पिता ई है तो इबी का भी पिता है आप इस तरीके से डाइग्राम का भी सारा ले सकते हैं किया कि आप इसमें डाइग्राम का सारा भी ले सकते हैं अगले कॉशन की तरफ चलते हैं और यह कॉशन को लिएँ आगा है लाश्ट कॉश्टन होगा क्योंकि कुछ पर्सनल इमर्जेंसी के चक्कर में आज में क्लास जल्दी समाप्थ करनी पड़ रही है मुझे एक इमर्जेंसी कॉल करना है कहीं तो इसलिए थोड़ा पर्सनल इमर्जेंसी हो गई बट इतने में हम रिलेशंसिप वाले कॉश्टन को कवर कर लेंगे अब हम कल अगली प्रसनावली पड़ेंगे सायद मैं सोच रहा हूँ प्रतिसत निकालना सिखा दूं कल या ओसत निकालना सिखा दूं ऐसी कल कोई हम एक प्रशनावने लेकर आएंगे तो साधे नो बजी आपको आना है इस वारे कॉस्टन करो और भी जरूवी बात और बताऊंगा भी मैं आपको कि क्या बात दीपक एक महिला की और इंगित करते वे आदमी ने कहा यह महिला है और यह आदमी एक महिला की और इंगित करते एक आदमी ने कहा कि उसके एक मात्र भाई का पुत्र उसके एक मात्र भाई का पुत्र भाहिए वा उसादमी की वै क्या लगती है ऐसे विद्उखता होता है क्या बोलते हो तो फॉसको ि क्या क्या फोरे उसकी बहन को क्या कर ले गरेती हो अहला हमारी साइड तो बॉहाजा सासू कहते हैं आप लोग जया देखो आज इस किलास को रिवाइंड करके देखना किलास भी हमारी चोटी है क्योंकि मुझे जरूरी कॉल करना है अभी मैं थोड़ा बिजी हूँ आज मेरे पास भी कही वार कॉल आ रहे हैं लगाता है आपके पास प्रतिसत का मतलब है कुछ हिस्सा प्रतिसत का मतलब होता है कुछ हिस्सा होता है अब मालों बेसिक से शुरू करते हैं बिलकुल क्या है जैसे कि 100 रुपय का 20 प्रतिसत क्या होगा अब आपके मुन में ये खयाल आ रहा होगा गुरुजी हम तो महान आत्मा है हम तो इसको ऐसे ही कर देंगे लेकिन आपको हमारे बद्री गुरुजी के तरह ये पता लगाना होगा कि किश्या पतो पड़ेो कैसे पता लगा किसमा क्या अंसर आएगा तो एक तरीका है इस वरकार के सवालों को सौल करने का क्या लिका है 100 रुपय का 20 परसेंट क्या होगा अब मैं एक फॉर्मूला समझाओंगा लेकिन बेसिक कॉश्चन के माद्दम से आपको समझाने वाला हूँ मनिशा मीना सर मेरा तो नाम नहीं लिया ले लिया मनिशा आपका नाम ले लिया बेटा जा लिया 100 रुपय का 20 परसेंट क्या होगा बस तो हमको क्या लिखना है सबसे पहले जो संख्या लिखना है बस बिलकुल समझते हुए जाना है कॉपी मनाट करो कॉश्चन को फटाबर से सबसे पहले लिखा है 100 रुपय तो मैंने यह लिख दिया 100 रुपय अब लिख दिया का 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 मतलब है बीच में गुणा, फिर है 20, मैंने लिख दिया 20, पृतिसत का मतलब होता है भाग, पृतिसत का मतलब होता है भाग देना, और मैंने इसमें 100 का भाग दे दिया, आइए बिलकुल 0 से शुरू करूँगा, अगर आपने जीवन में कभी भी मैथ नहीं पड़ी है, तो मेरी गैरेंटी एक मैं आपको सिखा कर रहूँगा, ओके, तो 0 से सुरू करते हैं, अब यहां से इस 100 से, इस 100 को काट दिया, तो 20% हमारा सही आंसर आ गया, लेकिन इतना खुस मत हो ये, अगला कौशन 100 का नहीं है, इतना खुस होने के जरूत नहीं है, अगला कौशन 100 क यहां पर नहीं आने वादा, चलिए, अगला कौशन क्या है, सत्यासी का सत्रा प्रतिसत क्या होगा, सत्यासी का सत्रा प्रतिसत क्या होगा, अब यहां पर इस लॉजिक को समझने की कौशिस करो, कि यह जो सत्यासी है ना, 87, इसका सत्रवा हिस्सा क्या होगा, इसका जो सत्र वहाज हिस्सा है वह क्या होगा? तो हमको सबसे सवालों को लिए कैसे करना है बिलकुल गबरा नहीं आदब देखो, सत्यासी तो मैंने सबसे पहले सत्यासी का मतलब गुणा आगे क्या लिकिया सत्रा और पृतिशत मतलब भाग बस इस चीज़ को ध्यान वर रेको, देखो, प्रतिसत निकालना, ओसत निकालना, लाब, हानी, समय, कैलेंडर, ये चीजें बहुत आसान हैं, बसरतें आप उनको ढंग से समझ लो, आपको अगर संख्या जमाना आ गई, तो आप कोई भी सवाल को हल कर सकते हो, अच्छा, इस क्लास में मैं आपको एक रोकूंगा, कि इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, टेलीग्राम चैनल का नाम है डॉक्टर लोकिस बाली, इस टेलीग्राम को आपको जोइन करना है, इस टेलीग्राम पर रोज की क्लास के नौट् फिर इस class के first comment में, after class, first comment में आपको notes का PDF का link मिल जाएगा और playlist का link मिल जाएगा, आप वहापर जाकर देख सकते हूं, कि तो answer क्या दिया आप लोगों ने, answer दिया है, so the mind nine, में अब एक सवाल है, सर हमसे काटना नहीं आथा, आप मैंसे कितने लोग हैं जो काटना नहीं जानते,icymcendhymadari के सात्ठ चुपाऊ मत, कह दो, कि आप मैंसे कितने लोग हैं जो काटना नहीं जानते, इमानदारी के साथ अरे चेले लाएंगे क्रांथी नमस्ते प्रिय लोकेस सर जी अरे मनीशा कैसी हो ठीप कर्लिच कैसी हो ठीप क्या चल रहा है नया ताज़ा .... अब बई हमारी चात्रह है मनिसा वालिया डिल्ली विस्विदाले से PhD कर रही है हमारे साथ आने साने काड्मी पर जुड़ी हुई थी पहले और और अच्छा मुकाम हासिल कर रहे है त को काफी अच्छा लगता है खुशी भी होती है कि अपने दोस्त मित्र कुछ अच्छा काम कर रहे हैं कि कौमल तिवाडी आपका नाम ले लिया बेटा अब यह सवाल को मैं आगे सौल करने से पहले आपको काटने का प्रोसेस भी समझाऊंगा लेकिन इस तरीके से हमको संख्य संख्या जमानी है इस तरीके से ये चीज़ हमको सीखनी है अब एक सवाल आपने देखा होगा कि यहां सवाल क्या है सत्या सीखा 17 प्रतिसद क्या होगा लेकिन अगला सवाल क्या है 20-100 का कितने प्रतिसद है मैं सिखा रहा हूं यह इतना सरलब वह क्यों लाया? ताकि आप संख्या जमाना सीखें अब अगला सवाल है कि 20-100 का कितने प्रतीज़त है तो संख्या कैसे जमेंगी इस चीज को समझने की कौसिस करो कैसे जमेंगी सुरुवात में जो संक्या लिख रखी उसका हम सुरुवात में लिख देंगे 20 अब यहाँ पर यह लिख रखा है देखो यहाँ पर मतलब का नहीं लिख रखा का होता तो गुणा हो जाता का नहीं लिख रखा तो 20 अब यहाँ पर भाग दे दो इसमें इस संक्या का, जो भी संक्या है, उस संक्या का यहाँ पर भाग दे दो, का मतलब गुणा, का का मतलब गुणा, तो हमने यहाँ पर क्या कर दिया, गुणा कर दिया, कितना कर दिया गुणा, का गुणा, कितने में, सो, तो इस सो से इस सो को काट देंगे, बीस आंसर आ जाएग अब अगले question पर जम्प करेंगे ताकि आप बहतर तरीके से समझ पाओ 90-985 का कितना प्रतीसत है जो 90 है सातियो वो 985 का कितने प्रतीसत है हमको केवल संख्या जमाना सीखना है प्रतीसत आटोमेटिक आ जाएगा इस सवाल को सौल करो 90-985 का कितना प्रतीसत है बस इस चीज को देखो हर्सित अरे हर्सित चलिए चलिए पढ़िए 90-90-80-985 का कितना प्रतीसत है हमको सबसे पहले क्या लिखना है जो पहली संख्या लिख रखी है उसको सबसे पहले लिखना है 90 अब यहाँ पर डायरेक्ट अगली संख्या आगी तो हमको क्या करेंगे इसको नीचे लिख देंगे कितना आया है 985 का का मतलब होता है गुणा और प्रतीसत मतलब 100 काटो चलो इसको काटो अब मैं आपको काटना भी सिखा देता हूँ तो थोड़ा ध्यान से समर्तिवे काटना सीखे आप लोग आये बिलकुल जीरो से आगे बढ़ते हैं और काटना सीखते हैं हाँ देखो सबसे पहले आप ऐसा निर्धारन करो कि जीरो जीरो अगर है तो जीरो जीरो पहले काट लो अब ऐसी संख्या ढूंडो जिनका भाग आपस में चला जाए अब मालो मेरे पास यह 985 है मेरे पास क्या है आपर 985 है इसमें 5 आ रहा है और 5 का भाग 100 में भी चला जाएगा तो चलिए 5 का भाग पहले 985 में देखर देख लेते हैं तो जब काटने की प्रोसेस सब सुरू करो तो को मन संक्या पकड़नी ऐं भाई अगर आप कोई चीजource काट होगे तो समान रूप से से काटेंगे तो मैं क्या गरूँ को पांच का भाग दूँगा पहले सबसे पहली वाली संख्याम देखो 985 को मैं 5 से काट रहा हूं तो सबसे पहले मुझे 9 में 5 का भाग देना है पांच कितनी बार गया एक बार गया भाई और नो पांच ऑने दस दो बार चला अब पांच एक बार लेकिन चार सेस बच गए उस तो्हम क्या करेंगे इस चार को इस आठ के लगा देंगे और यह संक्या को हम मान लेंगे दिमाग में कि यह 48 हो गई है दुबसक्त समझां कि यह संक्या कितनी थी 900 900 कितनी है 900 पिच्चा सी अब हम इसको 5 से काट रहें ध्यान से देखो किसी को एक भी चेला चूटा ज्यारेप संकल्प तूटा 5 का भाग देंगे इधर वाली संख्या में इसमें मैंने 5 का भाग दिया 5 एकम 5 पूरा-पूरा एक बार गया पूरा-पूरा एक बार गया लिख लेकिन चार बच गया तो चार को मैं क्या करूँगा दिमाग मैं सोच लोगा कि इस आठ के पास लगा दूगा और यह संख्या मेरे दिमाग में कितनी हो गई अड़तालीस हो गई तो हम 5 कब भाग देंगे 5-1-5-5-10-5-15-25-25-35-31-5-35-45-45 पानम पैतालीस अब यह अड़तालीस है यानि 9 बार पूरा-पूरा भाग गया लेकिन 45 आया ना अड़तालीस है तो 46-47-48 कितने बचे तीन बचे अब हमने जिस तरीके से चार हम आना था ना उसी तरीके से तीन हम इसके आगे मान लेंगे यानि कि नियम का अनुसार ये कितने हो गए इस समय 35 हो गए तो कहरेंगे 5, 5, 5, 10, 5, 3, 15 5, 25, 25, 35, 5, 7, 35 तो ये कितने से कट गया 117 में से कट गया ये बात समझ लगें आपको ये संक्या कितने से कट गई 117 में से कट गई साथी 117 में से कट गई अब हम 100 में देंगे 5 का भाग सुरुवात की 2 संक्याओं में भाग देंगे 5 एकाम 5, 5 दुनी 10, दो बार गया पर बचा कुछ नहीं और ये 0 है तो 0 लिख दिया अब हमारे पास जो फाइनल संक्या आ गई है वो फाइनल संक्या क्या है 90 बटे 117 में into 20 क्या और भी कुछ कट रहा है क्या और बताओ और भी कुछ कट रहा है क्या जिसको भी नहीं आता है काटना उन सब को मैं साथियो यहाँ पर सिखा दूँगा तो आप यह काम कर सकते हो 90 को और इनको आपस पर गुणा करके इसका बाग दे सकते हो और आंसर इसका आ जाएगा यानि संक्या जमाना हमको आना चाहिए अब एक इतनी बड़ी संक्या में लोग आप देख रहे हो मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि रोज रात को 9 बजे ये क्लास कितने बजे होती है रात को 9 बजे टाइम है मैं नौट कर देता हूँ ये लोग टाइम लगा दिया ये क्लास सात्यों रोज रात 9 बजे होती है रोज रात 9 बजे तो आपको रोज रात 9 बजे आना है यहाँ पर मैं अभी paper 1 करवा रहा हूँ और यहाँ पर साथ यो daily class होती है जिसमें 10 के 10 unit आपको complete करवा दिये जाएंगे अच्छा आगे बढ़ते हैं अब इनकी मैंने तुलना भी कर रखी है आईए अब मैंने तुलना कर रखी है दो तरीके के question है दोनों की language समझने के causes करो एक जगे क्या लिख रखा है एक जगे लिख रखा है 100 रुपय का 20% क्या है तो दूसरी जगे लिख रखा है 20 100 का क्या है इन दोनों language को समझो यहीं आप सबसे बड़े confusion में आते हो तो हम क्या करेंगे इस question को अगर संख्या जमाएंगे तो क्या लिखेंगे सबसे पहली संख्या है अमारी क्या आशियाबर 100 है सबसे पहली संख्या हमारी 100 है हमने 100 संख्या लिख दी का का मतलब हो गया गुणा ये वाली संक्या ये री और ये वाली संक्या ये री ठीक अब आगे आ जाते हैं अगली संक्या कैसे जमेगी 20 सबसे पहले 20 है इस 20 को मैंने यहां लिख दिया 20 लेकिन यहां पर का आ रहा है और यहां पर का की वज़े से हमने गुणा किया था और यहां का नहीं है तो सीधा भ क्या करेंगे गुणा कर देंगे इस तरीके से दोनों की संख्या जमाई जाती है और यह सबसे जीरो सवाल है और यह सबसे बेसिक सवाल है अब आपको प्रतिसत निकालना इतना आ गया होगा अब मैं यहां से जंप करूंगा गहरे और मोस्ट कॉश्चन की तरफ बलर हो गया है कोई बात नहीं रजूम करते हैं हाँ अब मैं आपको यहां से थोड़ा स्किल आपका अप करना चाहता हूं गाईज मजा आया इतना सीखने में कॉमेंट्स करके बताओ सब के सब मजा आया यह रहा साथियों आपके सामने एक बहतरीन कॉश्चन लेकिन यह देख कर डरना मत इस कॉश्चन से पहले मैं आपको बड़ा ही सरल कॉश्चन यहां पर करवाने वाला हूं अब थोड़ा साम ग्रेड को अपने को उंचा कर लेते हैं कॉश्चन नमबर थर्टीन हाँ कॉश्चन नमबर फोटीन हम यहां पर करेंगे अब अपने ग्रेड को थोड़ा अपिस्केल हम लोग कर लेते हैं ग्रेड को सुधार लेते हैं अच्छा बेसिक्स सबको समझ आ ग यार डेली आप लोग बंद कर्वाने के चक्कर में रहते हैं आज मुझसे चालू करवा रहे हो कि energy कम लग रहे है क्या background sound चला देते हैं चलिए music चला देता हैं आप जोड़ा सुखान सुना देते हैं हलका से चलिए हल्का साथ मैंने चला दिया है उम्मीद है कि हल्का साथ चल गया होगा चलिए कॉशन नंबर इसको करिए अब मज़ा आएगा चलिए पढ़िए सात्यों अच्छे से पढ़िए कॉशन को मैं यह देख लेता हूं कितने लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया आरे यार मतलब आप लोग तो गुरू दक्षणाई नहीं दे रहे हैं आप लोगों ने बहुत कम लोगों लाइक किया किलास को यह बिल्कुल गलत बात है चलिए समय दे रहा हूं और आप एक बार ट्राई करो समझाने का काम तो मेरा है आप एक बार केवल ट्राई करिए एक बार केवल ट्राई करिए देखो ये question वो ही है बस इसने का पूछने का तरीका इसने बदल दिया है question वो ही है बस बस पूछने का तरीका बदल दिया है कैसे आई ये इसको समझते हैं अधिकांस लोगों ने सही answer दिया है लेकिन मैं आपको पता एक थोड़ा अपग्रेड कर रहा हूँ चीजों को किसी हाल में 20 कुल संक्या कितनी है यानि कुर्सी कितनी है total all कुर्सी या कितनी है जो कुर्सीया है उनकी संक्या कितनी है 20 अब इसमें से 40% कुर्शियों का रंग लाल है तो लाल कुर्शियों के संख्या क्या हो गए तो यहाँ पर 20 का 40% निकालना है 20 का 40% क्या होगा तो मैंने जैसा कि आपको नियम मतलाया था सबसे पहले 20 को लिखेंगे का का मतलब गुणा करेंगे फिर साथियों 40 को लिखेंगे और फिर इसमें भाग देंगे 100 का तो इस 0 से इस 0 को इस 0 से इस 0 करेंगे तो 4 दुनी 8 हमारा आनसर आजाएगे यानि कॉशन वो ही है चीज वो ही है लेकिन उन्होंने चीज को क्या कर दिया है बदल दिया है अब मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि जिन लोगों ने 10 वी कलास में मैथ पढ़ना बंद किया था क्या आपको समझा रहा है क्या देखो intelligent बच्चों की मुझे इस कलास में जरौत भी नहीं है मुझे उन्हें चात्रों की जरौत है जो सीखना चाते हैं बेसिक से सीखना चाते हैं जो बेसिक से टॉप तक सीखना चाते हैं लेकिन अगर आपका बेसिक कमजोर रह गया तो फिर आप इस प्रस्णावली को नहीं सीख पाऊगे और खासकर प्रतिसत को बेसिक में इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि ये हमारी डियाई में भी काम आने वाली चीज क्या गाईद आपको मज़ा आ रहा है अच्छा लग रहा है पड़कर कि सर बेसिक से समझाओ अच्छी तरीके से चलिए अब थोड़ा और अगले टाइप के कॉशन्स की तरफ हम लोग चलते हैं सर मैं अभी नाइंथ में ही हूं ओहो रॉयल विसेश क्या बात है हाई रिम्पी जी हलो रेखा लड़कों की सेंख्या दिखाई नहीं दीती यार क्लास में हलो विरिंदर दीपक लड़के तो क्लास में यहीं नहीं है कोई मुझे लगता 95 लड़की है 95 प्रतिशत मैं बतला देता हूं तीन मंत में पूरा सिलेबस हो जाएगा कि सर क्या कहते हैं टीचिंग अप्टिट्यूट को शुरू कीजिए अरे नहीं भाई एक एक पढ़ लो टीचिंग को भी पढ़ा देंगे और और चीज़ों को में मैं पढ़ा देंगे एक एक चीज पढ़ो ऐसे नहीं कि कुछ भी ऐसे मत पढ़ो हर चीज को पढ़ाएं है दीरे धीरे पहले मैंसरी इस निग पढ़ना हम लोग कूच करते हैं और चलते हैं अगला कॉशन यहाँ पर तेर्वे नमबर का कॉश्शन यह करिए किसी संख्या का 25 प्रतिसत उसके 10 प्रतिसत से 15 अधिक है तो वे संख्या बतलाईए अब आपको इसमें बिल्कुल कन्फ्यूज होने की गूमने की जर्रोत नहीं है सवाल बहुत सीधा है बहुत सरल है बस लेंग्वेज के इस्तर पर इसको कठिन बनाने की चेश्टा की गई है हाँ लेकिन इसको मैं पहले नहीं कराऊंगा तोड़ा इसका ग्रेड उंचा है यह वाला करिए यह वाला इसके बाद कराऊंगा इसको चलिए यह वाला कॉशन करिए हाई अजे हलो भाई नेहा हलो गाईज हलो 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 चलिए जिन लोगों ने मुझ पर वरोसा किया है मैं उनके साथ हमेशा खड़ा हूँ यारी दोस्ती है वरोसी के आप चिंता ना करो सर कितने दिन को कितने बजे क्लास होती है सब से उपर लिख रखा है यहां पर सब लोगों को दिख रहा होगा नौ बजे क्लास सुरू होती है डेली अरे यार हाँ यदि रमेश का मासिक वेतन दीपक से 40 प्रतिस्यत अधिक है सही आंसर देना है यदि रमेश का मासिक वेतन दीपक से 40 परसेंट अधिक है यानि रमेश का मालो अगर 100 रूप है अगर मालो रमेश का वेतन दीपक से अगर मालो दीपक का जो वेतन है 100 रूप है तो रमेश का 140 रूप है तो इस तरीक से आप समझ कर चलिए रमेश का मासिख वेतन दीपक से 40 प्रथिसत अधिक है तो दीपक की आये रमेश से कितने प्रथिसत कम है अभी तक आंसर नहीं दिखा किसी का एक का अंसर आया है वेरी गुड वेरी गुड एक का अंसर आया है बहुत सारे लोग गलत कर रहे हैं इनी गलतियों को मैं सुधार ने इस क्लास में आया हूँ देखो रदी रमेश का मासिक वेतन दीपक से 20 प्रतिसत अधिक है यानि रमेश का वेतन कितना कम है रमेश का वेतन कितना कम है 40 प्रतिसत कम है और अगर हमने मान लिया 100 प्रतिसत अधिक है डीपक से माना दीपक का वेतन 100 रुपए है माना दीपक का वेतन कितना है 100 रुपए है और कितना दिखे 40 यानि कि और उनका कितना है इस हिसाब से 140 है तो हम क्या करेंगे 40 बटे 100-40 into 100 अब इस calculation को मैं समझा दूँगा कि ये calculation मैंने किस प्रकार से लिखी है ये calculation मैंने किस प्रकार से लिखी है आईए इस गणित को हम लोग समझ लेते हैं माना दीपक का वेतन कितना है 100 रुपए है माना दीपक का वेतन कितना 100 रुपए है तो रमेश का वेतन कितना हो गया 40% अधिक है तो 140 तो 100 प्लस 40 कर देंगे यहाँ पर तो यह पर यह संख्या क्या बन गई है 40 बटे 140 इंटू 100 अब यहाँ पर क्या करेंगे इस 0 से हम क्या करेंगे इस 0 को काट देंगे अब चाओ तो 2 का भाग देलो यह चला जाएगा 7 बार और यह चला जाएगा 20 बार तो अगर यह कॉशन कितना हो गया यह अगर उनको यह हो गया 200 200 बटे 7 200 में अगर 7 का भाग देंगे तो 28 पॉंट कुछ आंसर आएगा 28 पॉंट कुछ आंसर यहां पर आने वाला है 28 पॉंट 56 अभी कई सारे कॉशन करेंगे ऐसे तब आपको धीरे-दीरे समझ आएगा कई सारे कॉशन करेंगे तब समझोगे आप चिंता ना करो सर आप बैठ जाओ मैं लाब मुझसे धक रहा है क्या मुझसे धक रहा है क्या यह है भाई मुझसे धक तो नहीं रहा है यार एक बार इसको देख लो आप अच्छे समझ लो इसको इसको आप अच्छे समझ लो माना दीपक का वेतन कितना है 100 तो फिर यहाँ पर तो रमेश का वेतन कितना है 40 पृतिसात अधिक है दीपक से तो 100 पिलर 40 बटे बर 140 तो हमने क्या किया है 40 बटे 140 बटे बर 100 यानि कि 28 पॉंट कुछ परसंटेज कम है देखो आप इसको इस तरीके से निकाल लोगा रुखो एक और मेथड बतला देता हूँ इसका ताकि आपको और समझ जाज़ा वैसे मैं इस तरीके कही सारे कॉशन कराऊंगा जब धीरे-धीरे कॉशन आप लोग समझ जाओ गाले देखोए कॉमंसेंस का सवाल है इसमें लिखर क्या जो हमको कुछ लिए लिखना यदि रमेश का माशिक वेतनuben दीपक से 40% माशिक 5 रमेश का क्या होगा वेतन 140 रुपए बराबर अब ये देखा कि 140 की तुलना में ये 100 पृतिसत है वो कितने कम हैं ये कम हमको निकालना है अब इसमें मैं एक सुत्र बताने वाला हूँ कि पृतिसत कम और पृतिसत अधिक कैसे निकालेंगे ये मैं आपको भी समझाने वाला और निकालेंगे लेकिन उससे पहले एक कौशीन को यहांपर और समझ लेता है कि इं चले कौशन को देखे सायद आप कुछ और बहतर समझ पाँ कि इस टाइप के कॉशन ही हमारी इस एक्जाम में आते हैं रंजना की आमदनी कौमल की आमदनी से 20 प्रतिसत इधर देखिए 20 प्रतिसत कम है यानि रंजना की आमदनी है कौमल की आमदनी से 20 प्रतिसत कम है तो कौमल की आमदनी रंजना की आमद से कितने प्रतिसत जादा है कुछ लगाओ दिमाग आप सोचो और फिर करेंगे देखो जो लोग आंसर कर रहे हैं वो तुरंत आंसर कर दे रहे हैं लेकिन जो आंसर नहीं कर पा रहे हैं वो फसे पड़े हैं इसमें कई लोगों ने सही आंसर दिया है निति इसकुमार ने सही आंसर दिया बहुत बढ़िया वाई यहां पर पूछा है कि रंजना की जो आमदनी है वो कितने प्रतिसत अधीक है कि लोगों ने भी 25% आंसर दिया है न वो सब सही है बाकी के सारे लोग गलत है जिन लोगों ने 25% लिखा है वो सब लोग सही है बाकी के सारे लोग गलत है अच्छा मैं एक बार देखना चाहता हूं कि कितने लोगों इस वीडियो को लाइक किया है कि कितने लोगों ने गुरु दक्षन दिया है आज मुझे कि गुरु जी आप बड़ा नेक काम कर रहे हो और बहुत कम लोग दो सुपैसेटी लाइक आये हैं सर मैं आज का पहला किόσ्ता डाइक कर रहा हूं । भाई यह क्लास सिक्स है इससे पहले पशंच सो चुकि और भी जाकर देखनी है आपको यह द्यार रखना एक क्लास नमब च्या से है इससे पहले भी क्लास आपको जाकर देखनी है ये सारी क्लासेज आपको बहुत जादा हेल्प करने वाली हैं आपकी डी आई की क्लासेज रंजना की आमदनी कौमल की आमदनी से 20 प्रतिसत कम है हमको पता है कि यहां पर कौमल की आमदनी जादा है तो यहां पर हम इसको देख लेते हैं कि रंजना कि रंजना की आमदनी किस की तुलना में कौमल की तुलना में कितने प्रतिसत कम है 20% कम है कितने प्रतिसत साथियो 20% कम है तो 20 माइनस अम मान कर चल रहें कि आमदनी 100 रुपए है तो क्या करेंगे 100 माइनस 20 इंटू यह 100 बस यह एक्वेशन आपको याद रखनी है यह एक्वेशन कैसे लगानी है यह अपने दिमाग में च्छाप लो आप देखो मान लो कि यहां पर किस की आमदनी कौमल की आमदन कितनी है 100 रुपए है और उसकी तुल्ना में 20 पृतिसत का में तो अंजना की 80 हुई जाइर सी बात है अगर मैं इसको ऐसे ना लिखकर 20 बटे 80 इंटू 100 लिखता तब भी सही रहता देखो कितने पृतिसत का अंतर है यहां पर है अंतर सबसे पहले हमने पृतिसत का अंतर ल सबसे पहले किया इदर सबसे पहले किया सबसे पहले मैं कि आ्ध़ thrilled तो आंतर लग दिया सबसे पहले 40 पृतिसत अगर यहां पर इसका अनतर यह प्यस्का आधिक चालीश पृतिसत क्या है अधिक है अधिक है तो अधिक का मतलब क्या हुआ 100 में हम क्या करेंगे 40 को जूड़ देंगे और इंटू 100 कर देंगे अब इस सवाल में क्या है इस सवाल में क्या है इस सवाल में देखो अंतर कितने का है अंतर 20% कम है देखो यहां पर 20% कम है यहां पर 40% अधिक है जब 20 प्रतिसत कम है तो मैंने क्या किया यहाँ पर 20 बटे 100 माइनस 20 लिखा है यहाँ पर माइनस 20 यहाँ पर प्लस 40 माइनस 20 प्लस 40 हमको क्या करना है प्रतिससत में पहले अंतर लिखना है और फिर उसको यहाँ पर घटाना और बढ़ाना है क्या आपको समझ आ गया गाईज क्या आपको समझ आ गया है एवरी बड़ी क्या सभी को समझ आ गया है देखो ऐसे सवाल में जब दो लोगों की तुलना की जा रही हो तो उन दोनों की जो मैं अंतर क्या है यहां पर कैसा आती हो रंजनाकीर कोमल की तुलना की जा रही है और 20% की कमी है तो हमने क्या कर दिया अंतर लिकार दिया 20 और माइनस कमी है तो माइनस लिख दिया 100 माइनस दो और 200 बस देखो एक भी student अगर ऐसा है इस class में जिसको यह equation समझ नहीं लगी है यह दोनों सवालों की वो मुझे अभी comments करें क्योंकि मैं जादा deal नहीं दोगा अगर एक भी ऐसा student है जिसको equation समझ नहीं आई है तो मुझे अभी message करें प्रेम बाई मीना कह रहे है आज मैं पहली बार class में आई हूँ स्वागत है बिटा डेली एक class होती है रो नौ बजे आपको आना है कोई विशेश emergency हो जाती है मेरे साथ तब मैं एक class नहीं लेता हूँ लेकिन मैं अभी बैच अरजुना शुरू किया है और बैच अरजुना आपके लिए छटी class लेकर आज आ गया है कि अधार कि सबको आ गया है किसी के मन में सवाल है कि सरी 20 खांसे आया और और सो माइनिस भी स्कासे आया कि सिके मन में सवाल है ये कि अगर ऐसा हो रहा है कि गुरुजी यह आपने 40 कांसे लिग दिये यह 100 plus 40 खान से लिख दिये या किसी के मन में सवाल है किसा है यह 20 खान से लिख दिया और यह 100 minus 20 खान से किसी के मन में X Y Z कोई भी है क्योंकि यह हमारे fundamental है प्रतिशप्ता के अगर आपने यहां नहीं समझा या नहीं सीका तो फिर मामला गड़बड हो जाएगा क्योंकि आगे मैं आपको D.I. समझाने वाला हूँ क्या पढ़ाने वाला हूँ आगे मैं आपको D.I. पढ़ाने वाला हूँ और D.I. में इस चीज़ को समझना मर ले जादा ज़रूरी है औकेशन प्रतिसत निकालना ड.I. में आना ही आना चाहिए कि सर मुझे नेट करना है सर कैशे पढ़ाई करू नू हूँ कैसे तयार करूँ आज मैं फर्स टाइम क्लास में बहुत से लोग नए हैं बहुत से लोग फर्स टाइम क्लास में आरे वाई क्या बात है अर्जुन बैच का तो हमने बहुत बड़ा जिक्र कर दिया था पहले ही डेली आया करो सातियों अपना प्रोफेसर एप डाउनलोड करने के फायदे यह हैं कि आपको UGC NET की तैयारी के साथ साथ यहाँ पर असिस्टन प्रोफेसर, DSSB और खासकर सभी चीजों का सिलेबस, PhD एडमिसन से लेटेड सारी समश्याएं और सातियों सभी क्लासेज यहाँ पर देखने को मिल जाएगे तो आप अपना प्रोफेसर एप डाउनलोड कर लीजे तो बहुत से लोग यह कहते हैं कि सर बाकी की क्लासेज का मिलेगी बैच अरजुना की बाकी की क्लासेज फर्ष्ट कॉमें पिन हो रखी है जाएए और वहां से आप इन क्लासेज को देख लीजे और लाव आने से यार कितना अंकितमुल क्या है क्रेमुल क्या है विक्रेमुल क्या है कितने प्रतिशत लाव हुआ कितने प्रतिशत हानी हुई कितने लोगों को डर लगता है इमांदारी से बेजिजक होकर लिखिए इमांदारी से इमांदारी से बेजिजक होकर लिखिए लाइट कम कर देता हू बहुत ज़्यादा लाइट पड़ रही है चेहरे पर अना चलिए अभी ठीक है अब ठीक है क्या बहुत ज़्यादा लाइट चल रही थी सबको डर लगता है कोई दिकत नहीं जिन जिन को भी डर लगता तो हम लोग सब का बदला लेंगे चाहिए वह परशंटेज हो चाहिए लाभानी हो चाहिए वह ब्याज हो हर चीज हम लोग बदला लेने वाले हैं अर्चना कहने हैं सर बेसिक से पढ़ाता हूं मैं तो मेरी काप लोगों ने मुझे अभी पढ़ाते वे देखा नहीं है ना साथ नहीं आई होंगे इसलिए मैं तो साथ यो बेसिक से आपको पढ़ाना सुरू करूँगा लाब और हानी देखो लाब हानी में एक तो होता है कॉस्ट प्राइस क्या होता है एक होता है कोष्ट प्राइस उसको कहते हैं क्रैमल क्रैमल का मतलब होता है किसी चीज़ को आप कितने रुपę में खरीद रहे हो देखो बिल्कुल जीरो से हीरो तक का सपरते करेंगे हम जीरो से हीरो तक का सपरते करेंगे मानलो यह मोबाइल है यह मोबाइल है यह मोबाइल मेरा हाथ में आपको जो मोबाइल दिख रहा है यह मोबाइल मैंने कितने में खरीदा है यह हो गया इसका क्रेमुल कि कितने में इसको खरीदा है एक होता है सातियो विक्रे मुल अंगरेजी में कहते हैं सेलिंग प्राइस इसको कहते है कॉश्ट प्राइस अब इसका कहते है सातियो विक्रे मुल कितने का है अगर ये मैंने कितने में रुपे में बेचा है अगर मालो ये सोचो कि मैंने वालो इस मोबाइल को 100 रुपे में खरीदा है तो 100 रुपे इसका क्रेमुल हो गया और मालने इस मोबाइल को मैंने 55 रुपे में बेचा है तो 55 रुपे इसका विक्रेमुल हो गया क्या हो गया ये इसका क्रेमुल हो गया यानि cost price और विक्रे मुल यानि selling price यह हो गया साथ यह cost price और यह इसकी selling price होगी चलिए इतनी सीधी चीतों आप लोग जानते ही होगे अब आपको मैं कुछ मज़ेदार चीज़ें करवा नेका यहाँ पर प्रियास करता हूँ देखो हमको आगे question में क्या करना पड़ेगा एक तो प्रतिसत लाब निकालना पड़ेगा है ना और एक हमको प्रतिसत हानी निकालनी पड़ेगी पहले मैं आपको आप मैंसे कितने लोग हैं जो प्रतिसत निकालना जानते हैं सब को आता है बहुत बढ़िया चलिए तो बहुत सरल कॉशन से हम चीजों की सुरुवात करते हैं किसी वस्तू को बेचने पर दुकानदार को 20% का लाब हुआ है अगर आप इमानदारी से क्लास देख रहे हो ना तो एक बार वीडियो को लाइक कर दो ताकि मुझे पता लग जाएगा कि कितने लोगों ने वीडियो लाइक कर दिया है एक पॉजिटिव एनरजी आएगी अपने अंदर तो क्या हुआ कि किसी वस्तू को बेचने पर दुकानदार को 20% का लाब हुआ यदि वे वस्तू उसने 1200 रुपे में बेची तो ग्याद कीजिए दुकानदार ने उस वस्तू को कितने में खरीदा था यानि कि आप से यहाँ पर क्रेमुल पूछा जा रहा है यानि कि एक चीज थी वो 1200 रुपे में बेची मालो यह मोबाइल है यह मैंने कितने रुपे में बेच दिया 1200 रुपे में बेच दिया और 1200 रुपे में बेचने के बाद मुझे 20% का लाब हुआ तो अब बताओ यह मोबाइल मैंने कितने रुपे में खरीदा होगा सीधा सीधा इतना सवाल है आप चाहो तो बारे सो का बीस परसेंट निकाल सकते हैं हिंट दे दिया मैं आपको मैं सॉल करवा रहा हूँ चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमको प्रतिसत लाब कितना हुआ है हमको प्रतिसत लाब कितना हुआ है बीस परसेंट देखो मैं आपको किस तरीके से पढ़ा रहा हूँ मैं ऐसा मान रहा हूँ कि आप से कुछ नहीं आता है आज आप जीवन में पहली बार मैथ पढ़ने लगे हो मैं उस इस्तर से शुरू कर रहा हूँ और आज की एक्जाम के लेवल तक जाऊंगा ठीक है जो बहुत जादा होशार मनते हैं वो बलें अपनी क्लास में ना भी पढ़ेंगे ना तो आपन को कोई दिक्कत वाली बात नहीं है समझे लेओ अपन को बेसिक से हाई तक आगे बढ़ना है मेरा मानना है कि आपको कुछ नहीं आता और मैं उसी तरीके से आपको आगे बढ़ाने का प्रियास कर रहा हूं लाब कितना होगा 20 परसेंट विक्रमुल कितना दे रखा है हमको विक्रेमुल दे रखा है सातियों हमको बारेसो रूप है हमको क्या निकालना है हमको निकालना है क्रेमुल क्या निकालना है हमको क्रेमुल निकालना है हमको क्या निकालना है सातियों यहाँ पर हमको निकालना है क्रेमुल अब यहाँ पर क्या होता है एक सुत्र लगेगा आपको हमेशा क्रेमुल निकालने के लिए क्या लगेगा विक्रेमुल अगर यहाँ पर हमको क्या दे रखा है प्रतिसत में दे रखा है बीस परसेंट, बीस परसेंट हमको एक्ष्टर दे रखा है, तो एक सुत्र आप यहाँ पर लिख सकते हैं, विक्रेमुल, इधर देखें, मुझसे दुबरा है आपको, विक्रेमुल इंटू 100 बटे, लिखते दावा आराम से, विक्रेमुल इंटू 100 बटे, 100 प्लस लाब, यह एक सुत्र है, क्रेमुल निकालने का, इसको लिख लो आओ, इसको हम बार-बार प्रियोग करेंगे, तो आपको आजाएगा, जब भी हमको क्रेमुल निकालना हो, और विक्रेमुल का प्रतिसत अगर हमको दे रखा है, लाब का प्रतिसत दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, विक्रेमुल गुणा 100 बटे, 100 प्लस लाब, अगर सपोज करो, अगर यहाँ पर 20% की हानी होई होती, अगर हमसे मालो 20% की हानी होई होती, तो क्या होता, विक्रेमुल इंटू 100, 100 माइनस, जितनी हानी है वो, समझने का प्रियास करो, देखो, इतर देखो विक्रेमुल, हमको क्रेमुल निकलना है तो क्रेमुल निकालने के लिए प्रतिसत में दे रखा है क्रेमुल विक्रेमुल इंटू सो बटे, सो प्लस लाब यहां पर लाब हो रखा, इसलिए प्लस लाब अगर यहां पर हानी हो रखी होती तो मैं माइनस हानी कर देता एक बार नौट कर लो अपनी कॉपी में इसको समझ लो फिर मैं इस कॉशन को यहां पर आप लोगों के लिए जमा देता हूँ यह हो गया अब इसी के आदार पर हम संख्या को नीचे जमा लेंगे आईए अब हम संख्या को नीचे जमा लेते हैं यहां लिखते हैं सात्यों बारा सो इंटू सो बटे एक सो बीस एक सो बीस कैसे लिखा है सो प्लस लाब क्या सात्यों यह पर देखिए सो प्लस हमने लाब लिख दिया है सो प्लस लाब लिख दिया ना यह देखो बारा सो इंटू सो और सो में हमने लाब प्रतिसद जोड दिया तो 120 आ गया अब हम क्या करेंगे इस जीरो से इस जीरो को काट लेंगे अब हम सातियों यहां पर बारे का भाग दे देंगे बारे का भाग दे देंगे तो एक कितनी बार कट गया सो बार कट गया अगर सो को दस से गुणा करेंगे तो आंसर आ गया हजार क्या गया आंसर हजार आ गया एक बार समझो, बार-बार हम कहीं सारे कॉशन ऐसे करेंगे, तो आपको हर चीज समझ में आ जाएगी, आप विल्कुल चिंता ना करें. ऐसे ही समझेंगे, अब देखो, सुनो, मैं अब दुबारा मिटा रहा हूं इस कॉशन को, इस कॉशन को दुबारा मिटा. देखो, क्या होगा है, कि हमको यहाँ पर दे रखा है, उसनका विक्रमुल दे रखा है. विक्रमुल का मतलब होता है, कि कोई चीज हमने बेची कितने में हैं. भाई, यार देखो, कि यह मोबाइल है, इधर देखो, यह मोबाइल है. इस mobile को मैंने 1200 रुपे में बेच दिया और 1200 रुपे बेचने पर मुझे 20% का लाब हुआ तो मैं सीधी सी बात है ना कि मैं विक्रे मुल में से क्या करूँगा क्रेमुल निकालने के लिए इस सुत्र का प्रियोग करूँगा क्या करूँगा विक्रे मुल गुणा में 100 बटे लाब हुआ है तो क्या करेंगे साथियो 100 इंटू प्लस लाब प्रतिसद अगर हानी हुई होती तो यहाँ पर क्या करता सो माइनस हानी प्रतिसद आगे कैई सारे सवाल सोल करेंगे तो दीरे दीरे आपको यह सवाल सीजें आ जाएगी चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कौशन है साथियो यह वाला ध्यान से करिए यह वाला करते हैं पहले अनुपाद को रहने देते हैं यह वाला करते हैं चटा वाला यह वाला कौशन करो जिन भी लोगों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है पहले तो इमानदारी के साथ पूरे दिल से प्यार से इज़त से पॉजिटिविटी के साथ वीडियो को लाइक करो एक बर तो मैं आपके कॉमेंट्स देख रहा हूं गाईज सब जगे वीडियो को सेर कर दो ताकि सब लोगों को पता लग जाए क्लास से स्टार्ट हो गई हमारी छटे का कॉशन का आंसर करो फिर मैं आपको समझाओंगा मैं आपको समझा देता हूँ कि कॉशन क्या कह रहा है यदि क्रेमुल विक्रेमुल का सत्तर प्रतिसत है मालो क्रेमुल क्रेमुल विक्रेमुल का सत्तर प्रतिसत है कि मालो कि मैंने इस मोबाइल को किसी अमाउंट में बेचा ये मेरे खरीदने वाले अमाउंट का सत्तर परसेंट है जैसे उदारन के रुपे मान लो माना मैंने ये कितने रुपे का बेचा सौ रुपे का कितने रुपे का बेचा सौ रुपे का तो मेरा क्रेमुल क्या है तो मेरा क्रेमुल है सत्तर रुपे आगे अब आप सौल करो इसी के आधार पर पहले मैं आपको एक दू मिनिट का समय दूँगा फिर मैं आपको सौल करवाँगा देखो ऐसे कर लो माना क्रेमुल सो रुपए है ऐसे कर लो तो विक्रेमुल क्या होगा हमारा विक्रेमुल क्या होगा हमारा सत्तर रुपए क्या होगा हमारा विक्रेमुल इंग्लिस में बोल देता हूँ कि आपका जो इसको कहते हैं साथ यो कॉश्ट प्राइस और इसको कहते हैं सेलिंग प्राइस यानि क्रेमुल हमारा सो रुपए मान लिया हमने तो इस कॉश्चन के आदार पर हमारा विक्रमुल कितना होगा, 70 रुपय हो गया, तो लाब का प्रतिसत ग्यात कीजिए, तो हमसे क्या पूछ रहा है यहाँ पर, लाब प्रतिसत क्या होगा, अब हमसे पूछा जा रहा है साथियो, लाब प्रतिसत यहाँ पर पूछा जा रहा है, अब लाब प्रत प्रतिसत को निकालने का एक सुत्र है, नौट करो, लाब प्रतिसत को निकालने का एक सुत्र है, मैं आठ क्या हूँ सामने से, लिख लो आप एक बार, लाब गुणा सो बटे, लाब गुणा सो बटे क्रेमुली, ये कैसा आते हो, लाब प्रतिसत निकालने का सुत्र है, ये वाल, नौट कर लो, लाब गुणा सो बटे क्रेमुल, तो अब एक बात बताओ, कि हमारा यहां पर क्रेमुल सो रुपे का था, और विक्रेमुल सातियो, मैंने उल्टा लिख दिया, मापी चाहता हूं तुमसे, थोड़ा सा मैंने उल्टा लिख दिया, जान नहीं दिया, मैंने, उल्टा हो गया मुझसे, उल्टा हो गया, उल्टा हो गया, ये विक्रेमुल है, ये विक्रेमुल है, और ये है क्रेमुल, ये है क्रेमुल, ऐसे आत चलिए सर रिप्लाई दीजिए पढ़ाने में मन नहीं लग रहा है सर बता दो प्लीज किसमें मन लग रहा है तो वो काम कर लो अगर पढ़ने में मन नहीं लग रहा है तो किस में मन लग रहा है वो काम कर लो मन का काम तो कर लो किस में मन लगता है बताओ हम आपको आइडिया देंगे कि यह यह काम कर लो हम आपको आइडिया देंगे कि यह काम कर लो चले तो यहाँ पर लाब कितना हो गया है आजाए मैं आपको सिखा देता हूं यहाँ पर समझा देता हूं यहाँ पर लाब कितना है भाई कोई चीज माल लो कि हमने सो रुपे में बेची सत्तर में खरी दी तो तीस का लाब हो गया हमको तीस का लाब हो गया इंटू कितना कर दिया सो कर दिया बटे में क्रेमुल कितना है सत्तर यह हमारा इस सुत्र के अनुसार यहाँ पर काम बन गया अब इसको आप यहाँ पर काट सकते हो इस जीरो से आप चाहो तो इस जीरो को काट सकते हो अब कहीं और जगे जा रहा है क्या भाग मुझे नहीं लग रहा यह हो गया सात्यों 300 और 300 में सात का भाग दे दो अब आब अगर आप 300 में सात का भाग दोगे तो संक्या उची नीची आएगी उची बड़ी आएगी और 42.6 बटे यह सी आंसर आजाएगा यह कितना आंसर आजाएगा सी आंसर आजाएगा अब मैं दोनों कॉश्चन को दुबारा से रिपीट करूँगा आपके कॉमेंट पढ़ने के बाद में चलिए क्लास सर क्लास का टाइम क्या है क्लास का टाइम बेटा यहां लिख रखा है चोड़े दंग में लिख रखा है कितना बड़े बड़े शब्दों में क्लास टाइम 9 पीएम और क्या लिखूं ये लिख रखा है और कितना लिखूं बताओ चलो, देखो, एक तो सबसे पहले अपने दिमाग में ये चीज निकाल रखो, कि भाई, अगर मोले कोई चीज हमने सश्ती खरीद कर महेंगा बेच दिया, तो आमको लाब हो गया, कोई चीज को आमने महेंगा खरीद कर सश्ता बेच दिया, तो आमको हानी हो गया, कि यह दो चीज तो आपको पता है न कि कोई चीज मनें सच्टी खरी दी महेंगई बेंच दी लाब हो गया कोई चीज हमने महेंगी खरी दी सच्टी बेंच भानी हो गई सब सिर्फ दो शबदों पर टिकी हुई है एपूरी चीज आईए इसको हम फिर से समझ लेते हैं यह हमने कैसे किया है यहाँ पर क्या है कि यदि किसी विक्रे मुल्ड यदि किसी मुल्ड यदि क्रे मुल्ड विक्रे मुल्ड का सत्तर प्रतिसत है यदि क्रे मुल्ड विक्रे मुल्ड का सत्तर प्रतिसत है तो हमने यहाँ पर क्या देग और हमने उसको माना विक्रे मुल कितना है हमारा सो रुपे है तो क्रे मुल कितना है सातियो सत्तर रुपे जब हमने मालो की कोई चीज को सो सत्तर रुपे में खरीद कर सो रुपे में बेच दिया कोई चीज को हमने यहां पर क्या सातियो सत्तर रुपे में खरीद कर सो रुपे में बेच दिया तो हमको लाब कितने का हो गया हमको लाब हो गया तीस रुपए का तीस रुपए का लाब हो गया बाई कोई चीज को हमने क्या सो रुपए में खरीदा क्रेमुल सो रुपए है क्रेमूल हमारा सतर रुपए है और हमने इसको बेचा कितना है? तो हमको कितना हो गया? तीस रुपए का लाब हो गया अब हमको यहां से क्या पूछा गया है कि लाब का प्रतिसत क्या है अब देखो दो तरीके हैं करने के तो लाब निकालने के कैई सारे तरीके हैं लेकिन जो मेथड हमारा जो काम करता है जो हम सुत्र के अनुसार चलेंगे उसी सुत्र के अनुसार जो लाब प्रतिसत निकालने का जो सुत्र है सा आती Barnes गुणा 100 बटे क्रैमॉल। ये सुत्र है सातियों लाब प्रतिसत निकालने का, ये क्या सातियों लाब प्रतिसत निकालने का हमारा सुत्र है, इस सुत्र के अनुसार हम सबसे पहले लाब लिखेंगे, 30 रुपर लाब हो गया, इंटू हमने 100 कर दिया यहां पर, बटे में क्या हो गया सातियों हमारा, बट में आपर हमारा सत्तर हो गया क्योंकि क्रेमुल हमारा कितना है सत्तर है तो हमने क्या किया इस जीरो से जीरो को काट दिया और अब जो संक्या बच गई और भी वह सारे कॉश्चन्स करेंगे तो दिक्कत नहीं रहेगी कि बताओ कि अब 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 अगले कॉश्चन की तरफ हम जंप करते हैं ये पिसला कॉश्चन है जो हमने छोड़ दिया था क्या है क्रेमुल एक दे रखा क्रेमुल और एक दे रखा विक्रेमुल तथा विक्रेमुल का अनुपात 10 अनुपात 9 है क्रेमुल और विक्रेमुल का जो अनुपात है 10 अनुपात 9 है तो हानी प्रतीसत क्या होगी देखो क्रेमुल क्या है क्रेमुल है हमारा 10 विक्रेमुल क्या है विक्रेमुल है हमारा 9 तो भाई क्रेमुल का मतलब होता है खरीदना विक्रमुल का मतलब होता बेचना यानि कोई चीज हमने 10 रुपे में खरीदी और उसको हमने 9 रुपे में बेचा तो सीधी सी बात है हानी हुई सीधी सी बात है हानी हुई हुई कि नहीं हुई हानी हुई ना भाई कोई चीज का क्रेमुल यानि खरीदा हमने 100 रुपए में, विक्रमुल का मतलब बेचा उसको 9 रुपए में, तो हमको क्या हूई साथ हूँ हानी हुई. तो यहाँ पर हानी का प्रतिसत ग्यात किया जा रहा है. तो यहाँ पर हानी कितनी हुई? देखो, क्रेमुल क्या है? क्रेमूल हो ग FIFA. 10 रुपे क्रमूल क्या है हमारा दस व आनी कितनी हो गई हानी लिखते जाओ आप एक का आपको प्रतिसत निकालना है अब जो आनी हुए नहीं एक इसका आपको प्रतिसत निकालना है अब मैंने आपको क्या कहा? मैंने आपको हानी प्रतिसत निकालने के लिएक सुत्र बताया था. आ जातें हैं. हानी प्रतिसत और लाब प्रतिसत का एक ही सुत्र है, बल अलग अलग नहीं है. लिखो एक बार इसको में सामा हानी प्रतिसत का निकालने का सुत्र है हानी प्रतिसत निकालने का हमारा साथ यो एक सुत्र है क्या सुत्र है हानी प्रतिसत का निकालने के लिए हानी गुणा सो बटे क्रेमुल देखो एक ही सुत्र है दोनों सुत्र में बिल्कुल भी अलग अलग नहीं है लाभ गुणा सो बटे क्रेमुल यांपर प्रतिसत लाभ निकालना है तो लाव गुणा 100 बटे क्रेमुल, यहाँ पर हानी प्रतिसद निकालनी है, तो हानी गुणा 100 बटे क्रेमुल, बिल्कुल भी बदलाव नहीं है, उपर आपको हानी उसको 100 से गुणा करना है और क्रेमुल का बाग देदाना है, आप में से मनी शामीना ने 100 बिल्कुल आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है, 10 परसेंट इसका अंसर आजाएगा, अब संख्या को हम इसी प्रकार से बेटा यहाँ पर जमा लेंगे, अब संख्या को हम इसी प्रकार से यहाँ पर जमा लेते हैं, देखिए, संख्या को इसी प् हमारा हमारा क्रेमुल है सातियों दस हमारा क्रेमुल है सातियों दस तो हम क्या करेंगे इधर देखिए इस जीरों से इस जीरों को काट देंगे और इस दस को एक से गुणा कर देंगे तो सातियों दस आ गया अर्थात दस प्रतिसत आफकांस अब बताओ कोई समझ्या है क्या अब बताओ, इस प्रकार के सवालों में, ये बेसिक सवाल हो गया, हमारा एक प्रकार से फाउंडेशन किलियर हो गया, अब यहां से हम थोड़े कठिन सवालों की तरफ पे जंप करते वे चलेंगे, मज़ा आ रहा है कि नियारा बताओ, मज़ा आ रहा है, कितने लोग उने वी ओके, सब लोग वीडियो को लाइक करते हैं, अच्छा एक बात सुनो, आप लोग जितने भी लोग अभी इस समय는데 देख रहे हैं, क्योंकि मैंने इंबात कलास के आरम में बतलाई थी, उस समय स्टुडेंट कम थे, मैंने यह कहा कि आप लोग जितने भी लोग इस समयna देख पर पर करना है आपको क्या करना है लिखो और यूजीसी नैड और फिर आपका सब्जेक्ट का नाम येन मैं क्यों लिक्वा रहा हूँ छो क्योंकि मैं यूजीसीनित टाइप करूंगा तो फिर मुझे क्या करना पड़ेगा मैं फाइंड आउट कर पाऊंगा कि इस क्लास में इस्ट्री के जोग्रॉफिक के एकनोमिक्स के कितने स्टूडेंट है फिर मेरी कॉसिस रहेगी मैं आप लोगों को एक्जाम के टाइम पर अच्छे नॉट्स प्रवाइड करवा सकते हैं तो यह कॉमें करना है चाहिए वीडियो को आप कितने दिन बाद में क्यों न ले ताकि मुझे एक आइडिया लग जाए ठीक है ताकि मैं आपको यह कर सको एक टेलिग्राम चैनल है उस टेलिग्राम चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी या इस क्लास के बाद में टेलिग्राम चैनल पर पहुंचोगे वहाँ पर आज की क्लास के नौट्स आपको मिल जाएंगे ठीक है काईज ठाइक्यू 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 पूरा से लिए बस हम लोग कंप्लीट कर वा देंगे आज हमारा सातुए सात्वे नमबर की क्लास है चटाओ अब इस वाले कॉश्शन को हम लोग करते हैं ये वाला कॉश्शन ध्यान से देखो आपको मज़ा आ जाएगा चलिए यदि 10 रुपे रुपे 10 का क्रेमुल की एक कॉपी को 20 रुपे में बेचा जाता है मतलब किसी किताब कॉपी को 10 रुपे में खरीदा और इसको 20 रुपे में बेचा जाता है तो लाब का प्रतिसत क्या होगा तो लाब का प्रतिसत साथियों यहाँ पर क्या होगा मालो कि यह mobile है यह मैंने 10 रुपे में खरीदा और इस mobile को मैंने 20 रुपे में बेच दिया और आपको जानकर बड़ा हर्स होगा कि यह question 2019 की exam में आया है यह question net 2019 की exam में आया है आपको जानकर बड़ा हस्र यह होगा इसका सई आंसर सो है पर मैं थर्ड क्या है अगर मान लोगी मैं इसकी संख्या में चेंज कर दूं तो आप फिर तुबारा कन्फ्यूज हो जाओगे मैं थर्ड समझो मैं इस क्लास में तुक्के मारने के लिए नहीं हूं कि सर डायरेक्ट सो का बीज कर दिया अगर मान लोगी यह सो की जगे इसको मैं यहां पर कर दूं इसकी जगे मैं सो की जगे इसको बारा कर दूं और इसको इसको कर दूं मैं तीस कर दूं तो कन्फ्यूज हो जाओगे न एकदम से कन्फ्यूज हो जाओगे ना पर आपको संक्या स्तरल मिलग कि इसलिए आपने कर दिया हमको यहां पर में थर्ड से समझना है कि यहां पर तरीका क्या होने वाला है हमको क्या करना है यहां पर तरीके से करना है तरीका क्या है क्रेमुल क्या है सबसे पहले क्रेमुल समझो क्रेमुल क्या है क्रेमुल है 10 विक्रे मुल क्या है बराबर 20 लाब कितने का हुआ लाब हुआ साथ हो 10 का लाब कितने का हुआ यहाँ पर 10 का लाब हुआ इतना तो आपको समझ लग गया ना कि लाब कितना हुआ 10 का हुआ तो हमसे क्या पूचा जा रहा है, लाब प्रतिसत पूचा जा रहा है, तो मैंने लाब प्रतिसत का कितने बार सुत्र लिखवा दिया, लाब गुणा सो बटे क्रेमुल, देखो मैंने कितनी बार सुत्र लिखवा दिया, लाब प्रतिसत, देखो, लाब प्रतिसत का सुत्र, क् लाब गुणा सो बटे क्रेमूल अगर हमसे हानी पृतिसत पूँचा जाता इधर देखे अगर मालो हमसे हानी पृतिसत पूँचा जाता हानी पृतिसत तो सुत्र क्या होता हानी गुणा सो बटे क्रेमुल सिरफ एक ही चीज का अंतर है लाब की जगे हानी हानी की जगे लाब अब आया समझेज यह कौशन आपको अच्छी तरीके से लाब प्रतिसद अगर पूछा जाए तो सीधा लिखना है लाब गुणा सो बटे क्रेमुल अगर हानी प्रतिसद पूछी जाए तो सीधा लिखना है हानी गुणा सो बटे क्रेमुल और आपका आंस्वर आ जाएगा इस मेथड के अनुसार अगर हम करेंगे तो यहाँ पर क्या हो गया सातु लाब कितने का है हमारा लाब है सातियों दस का दस गुणा सो बटे क्रेमुल कितना है दस तो यहाँ पर क्या करेंगे दस तो यहाँ पर क्या करेंगे इस दस से इस दस को काट देंगे और सो बट जाएगे आंस्वर हमारा सो आ जाएगा पर मैं आपको इतना आसानी से यहाँ पर छोड़ने वाला नहीं हूँ मैं यहाँ पर अब संख्या चेंज करने वाला हूँ ताकि आप इस कॉशन में फंस जाओ यानि 25 रुपे क्रेमुल के कॉपी को 43 रुपे में बेच दिया जाता है तो लाब प्रतिसत ग्याद करो option की तरह मतदेख न अपना अपना answer comments में लिखना अपना अपना answer comments में लिखना कि कि कोई तीज है यह कीमत मालो 25 रुप一樣 की मप्टीश रुपए और इस मोबाईल को 43 रुपए में बेच दिया तो अब लाब प्रतिसत क्या होगा मैं आपकी सुविधा के के लिए बतला दूँ क्रेमुल का मतलब कॉस्ट प्राइस कितनी है 25 रुपए सेलिंग प्राइस यानि विक्रेमुल कितनी है 43 रुपए लाब कितने का हो गया है सब लोग कॉमेंट में आनसर देंगे तब ही आपकी इंटेलीजेंसी यहाँ पर सामिल होगी पता लगेगी वेरी गुड तो लाब जो हो है साथ ही हो वह है अठारे रुपए अब यह लाब प्रतिसत निकालना है हमको जब हम लाब प्रतिसत निकालेंगे तो क्या करेंगे गाईज सुत्र बताया था न मैंने आपको लाब इंटू सो बटे क्रेमुल यह सुत्र बताया मैंने आपको चलिए मैं आपके comment देख लेता हूं guys आप लोगोंने बहतर question कहिए कि यार बहतर question हमारे क्या हो जाएंगे आप लोगोंने कहा कि बहतर question बहतर percent आपका सही आंसो है आप लोगोंने ये कहा है very good चलिए मैं इसको करके देख लेता हूं कितना answer बैठता है अब इसके आधार पर हम संख्या को जमाते हैं सबसे पहले लाब लिखते हैं लाब हो गया हमारा 18 कितना हो गया साथियो सबसे पहले मैं क्या लिखता हूं लाब लिखता हूं लाब हमारा हो गया 18 into 100 बटे क्रेमूल कितना है हमारा 25 तो क्या करेंगे 25 से 100 को काटेंगे 25 का 100 चार बार गया और 18 और 36 और 32 बहतर तो सई आंसर आ गया साथ यो बहतर प्रतिसत कितना लाब हुआ है आप पर बहतर प्रतिसत का लाब हुआ अब ही मैं फिर से आपको करवाने वाला हूँ ताकि आप इस कॉशन को कंठस्त कर लो इस तरीके के कॉशन को वो कहते हैं करत करत अभ्यास के जड मति होत सुग्यान और रसरी आवत जातते सिल पर पड़त निसान अभ्यास ही एक ऐसे एक मात्र चीज है जो आपको इस रण छि सित्र में पार करवाएगी अगर आप अभ्यास करते जाओगे तो आपके लिए यह मैत बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी इसलिए मैं आपको यहां पर क्या करवाऊंगा साथी अभ्यास करवाऊंगा अभी मैं आपको और कॉश्चन करवाने वाला हूँ अभी क्लास हमा के बारे में कुछ बता दीजिए प्लीज रोज कब से लीजिए प्लीज हुए और यह रोज ही क्लास होते है भाई अब आपको डेली आना है रोज रोज आना है अब आपको इसी समझ डेली आना है मतलब बहुत बढ़िया रौसनी हाई रौसनी हिंदी के बारे में देखो मैं आपको सेकंड पेपर के बारे में कुछ बता देता हूं हाई रितू हलो अर्चना जीते इंदर देखो मैं आपको सेकंड पेपर के बारे में कुछ चीजे समझा देता हूं फिर हम मैत को आगे बढ़ाने वाले हैं देखो यार ना ये जो एक्जाम है ना इस एक्जाम को मुझे कई बार पास करने का अनभाव है मैंने इस एक्जाम को कई बार पास किया और कॉलेज उन से टीन में पढ़ा है आपको तो पता हिए इस एक्जाम को पास सरफ एक पेपर के भरोसे नहीं कर सकते हैं कि आप पेपर एक ऐसे एक्जाम है जो दोनों चीजों को साथ लेकर पढ़ना पढ़ता है तो एक काम बीस गोड अच्छा अभी तुम्हें पिछले कॉश्चन पर जाऊंगा अभी तुम्हें इसी को और अच्छे से करवाऊंगा हाँ इसको और अच्छी तरीके से करेंगे अभी तो आराम से पढ़ेंगे क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको कोई संसे रुपे यहाँ पर प्रतिसत निकाल कर बताओ चलिए इस भी तो 40 रुपए तो लाब यहानी क्या होगा उसका प्रतिसत निकाल कर बताओ चलिए देखो मैं पॉलिटिकल साइंस नहीं पढ़ाता हूँ हमारेया पर फीपर वन पढ़ाऊंगा पॉलिटिकल साइंस प का जियसी सारी मैं और ज dogs का जवाब दो कोई 25 परसेंट लिख रहा है कोई 20 परसेंट 27 परसेंट यह तुक्के मत मारो यार तुक्के मत मारो देखो क्रेमुल निकाल लिए मैं सुतर लिख देता हम सुनाब के लिए क्रेमुल यानि हमारी क्या है कॉस्ट प्राइस जो है वह पच्पन रुपए है सेलिंग प्राइस यानि विक्रेमुल 43 है आनी हुई है हमको हानी कितनी हुई है हानी ये बता दीजे 12 की हानी हुई है चलिए 12 की साथ ही हमको क्या हुई है हानी हुई है तो इसका प्रतिसद निकालना है आपको आप करिए आप कि सब लोग अलग अंसर देने मैं आपको सुत्र बता देता हूं देखो हानी सुत्र निकालने के लिए हमने बताया था हानी इन्टू 100 कितनी बार बोल दिया बटे क्रेमुल बस ये सुत्र आना था ये सब जगे लगेगा हानी हो या प्लस हो अगर आप प्रतिसद निकालते हो तो ये ही लगेगा अब इसके अनुसार हम संक्या जमा लेंगे हानी है हमारी बारा की इन्टू कर दिया सौ क्रेमुल है हमारा पच्पन काट लो इसको पांस से काट लो ग्यारे बार कट गया पांचों का बीस पचंपच पांदू नि दस और ये बीस बार कट गया अब यहां क्या करेंगे साथियो इनको आप गुणा कर दो बारा गुणा बारा दूना चौबीस इधर देखिए रहे रुख जाबाई बारा दूना चौबीस और एक दो सुचालीस में ग्यारे का भाग दे दो दो सुचालीस में ग्यारे का भाग दे दो मतलब मेरा कहने के मतलब है कि मैं थर्ड आप समझ चुके हो ना कि भाई अगर परसंटेज लाब निकालेंगे तो क्या लिखना है परसंटेज हानी निकालेंगे तो क्या लिखना है इस चीज को तो आप समझ चुके हो ना मुझे ये कह दो आप कॉमेंट्स में ये कह दो सर इस को समझ गए हम परसंटेज लाब आनी निकालना सीख गए हो ना आप है परसंटेज लाब आनी निकालना सीख गए हो आयों से कहरी कि बारा गुणा चौवीस कैसे होगा बारा गुणा चौवीस कहा किया है हमने हमने तो बारा गुणा बीस किया है हमने तो बारा गुणा बीस किया है ना दोस चालीस बटे ग्यारा किया है ना उनने तो अब हम अगले कॉशन की तरफ जंप करते हैं 20 गोडों का क्रेमुल यह जो एक ध्यार सब्द होगी 20 गोडों का जो क्रेमुल है इदर देखे 20 गोडों का क्रेमुल 16 गोडों के विक्रेमुल के बराबर है यानि जितने रुपे में हमने 20 गोरे खरी दे उतने रुपे के तो हमने 16 गोरे बेच दिये और 40 गोरे बचा भी लिए अर्थात लाभ हो गया कौशन को समझो 20 गोड़े के मुल में हमने कितने 20 गोड़ों के जितने रुपे का 20 गोड़े खरी देना उतने रुपे में हमने 16 गोड़े बेच दिये और यानि कि चार गोड़े हमको बचा लिए यानि कि आपको चार का लाब हो गया तो लाब प्रतिसत ग्यात करवा रहा है ह सीधी बात है सबसे पहले यहां पर आ जाईए गोडों का क्रेमुल क्या है यहां पर क्रेमुल लिख देते हैं साथियों क्रेमुल बताओ कितना लिखूं मैं यहां पर सो लिखूं या सोले लिखूं क्रेमुल लिख दिया सो रुपे सोला विक्रेमुल क्या है हमारा बेचा कितने में हमने इनको बीस में क्या ये बात सही है लाब कितने का हो गया है यहां पर चार का तो चार का पृतिसत निकाल लो हमने सुत्र बताया है लाब इन्टू सो बटे क्रेमुल इस आधार पर अगर हम संक्या आगे जमाएंगे तो क्या हो जाएगा लाब हमारा चार इन्टू सो बटे क्रेमुल हमारा सोला क्या हो गया चार चोकु सोला चार बार गया सो में 4 का भाग दे दो आणसर आ जाएगा कि सो में आपट 4 का भाग दे दीजे आप यानि कि सई आनसर है सातियों 25 परसंट यह कॉशन 2019 में पूचा गया है आप इसका सरल देख लिए कितना सरल कॉशन है अब बताओ मजा आरा नहीं आरा यह बताओ कितना सरल तरीके से हमने इनको सौल कर लिया है मैं आपको इस मोबाइल मां आपके कॉमेंट देख रहा हूं इसलिए बार बार नीचे देखता हूं पार बार बाइक बीस रूप बीस गोडों का क्रेम Müll को सोले गोड़ों के बराबर है तो बाई सोले गोड़े जितने में खरी देना है कि इनोंने आप कि यानी बीस गोड़े जितने रुपे में खरी दे कि उतने रुपे के 16 गोडे नोने बेच दिये चार बचा लिए अरे यार यह का भयो कि समझा रहा हूं यह पर यह यह देख लेता हूं कहां क्या हो गया तो को रोगो को आ गया बाई 20 गोड़ों का क्रैमूल यानि 20 गोड़े जितने रुपे में खरीदे थे उतने रुपे के तो इन्होंने 16 गोड़े बेच दिये और 4 गोड़े बचा लिए तो यहीं से ही यह कौशन हमारा निकल करा जाएगा तो क्रेमूल हमारा हो गया 16, विक्रेमूल हो गया 20 और लाब मिल गया हमको 4 का और जो हमने सुत्र बताया था लाब प्रतिसत का वो हमने यहापर लगा दिया लाब गुणा 100 बटे क्रेमूल इस तरीके से हमने इन कॉशन्स को सौल्व कर लिया है वीडियो को लाइक करते चलो अगर नहीं किया है तो चलिए कॉशन नंबर दो करते हैं आप लोगों के लिए पहले आप करने का प्रियास करो दिमाग लगाओ दम दम धडम धड़यारे सबसे बड़े लड़यारे ओम काराओ जून के फॉरम निकलने वाले हैं गाईज जून के फॉरम निकलने वाले हैं अच्छा ठीक है आपसे मैं सीपी का मतलब देख देता हूं कॉश्ट प्राइस यह कह रहा है सर सीपी और एस पी से बताईए यह होता है सेलिंग प्राइस इसका मतलब होता है क्रेमुल यानि खरीदा हुआ इसका मतलब बेचा हुआ विक्रेमुल आगे से मैं CP और SP बताम बोलूँगा यार कभी आप कहते हो क्रेमुल और विक्रेमुल बोलो कभी कहते हो CP और SP बोलो तो यह अब आप लोग डिसाइड कर लो मैं क्या बोलो करिए एक व्यक्ति एक घड़ी को 18 रुपे में बिक्री कर दस प्रतिसत की हानी उठाता है याने 18 रुपे में बेता दस परसंट के लाव आनी होता है तो दस परसंट लाव कमाने के लिए कितने रुपे का उस पर मुल डालना पड़ेगा समप सिंपल सवाल है जितने भी लोगों ने 2200 आंसर किया है ना उन सब ने सही कर दिया है बधाई होँ आप लोगों जितने भी लोगों ने 2200 आंसर किया है उन सब को बढ़ाई है बहुत बढ़िया है मैं आपको बढ़ाई देना चाहता हूं कि आप लोग लावहानी सीख चुके हो थाइंक्यू विसेश प्रेम आप लोगों को कि लावहानी आप लोग सीख चुके हो और कर लो हुआ है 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 हुआ है हुआ है हाओ है है मेरा नेट हो गया ज्यार्य आप नहीं पाया है क्या करूं प्रिया सिंग बेटा थोड़ा सब्जेक्ट को डीप तरीके से पढ़ो दोनों चीज़े हो जाएंगी थैंक यू प्रवीन, थैंक यू अम ओल कुमार मैथली से हैं, चलिए अब इस कॉशन को हम लोग कर लेते हैं कैसे करना है यहाँ पर सातियो सीधी बात है कि यहाँ पर जो सेलिंग प्राइस है, अब मैं आपको सेलिंग प्राइस बोल रहाँ ना, सीपी बोल रहाँ कि यह कि यह सेकिन प्रैस है तो कुसी यहाँ पर निकालना है यानि कि सेलिंग मुल निकालने के लिए एक पूरा सीधा साम लोगोंने एक मैथड समझा था उपपर लेके एक विक्रैमुल एक सुत्र होता है विक्रैमुल कि गुना कि सो कि बटे कि सो कि माइनस हानी कि लिखलो इस सुत्र को कि विक्रैमुल निकालने के लिए विक्रैमुल इंटू सो बटे सो माइनस हानी अब इसके आधार पर अब हम यहाँ पर संख्या सातियों यहाँ पर जमा लेते हैं आए इसके आधार पर संख्या यहाँ पर हम जमा लेते हैं विक्रैमुल कितना है हमारा 18 सुरूपए है यानि इसके बाद में हम लिख देंगे 100 100 माइनस हानी हानी 10 की हुई है तो बटे में लिख देंगे 90 क्या लिख देंगे बटे में लिख देंगे 90 अगर हम इसको 0 से 0 को काट दे 9 दूनी 18 दो बार गया ये 20 हो गया 20 इन्टू 100 किया यानि कि क्रेमुल कितना हो गया वश्टू का कॉस्ट प्राइस क्या हो गया कॉस्ट प्राइस यहां पर दो अजार निकल गया जबकि इसका सेलिंग प्राइस क्या है अठारा सु रूपए है इसका कॉस्ट प्राइस है सातियों यहां पर दो अजार रूपए अब हमसे यह कहा कितने रुपए की घड़ी बेचनी है दस परसेंट का लाब कमाने के लिए अब हमको दस परसेंट का लाब कमाने के लिए घड़ी कितने रुपए की बेचनी है तो विक्रमुल निकालने का भी एक सुत्र होता है क्या सुत्र होता है विक्रमुल निकालने का इधर देखिए वि मैं आपको यहां पर बता देता हूँ यह होता है सात्यों क्रेमूल क्या होता है यह होता है क्रेमूल इंटू सौ अगर यह पर प्लस है अगर लाब है तो प्लस लाब लिख दो अगर हानी है तो प्लस हानी लिख दो बटे कैसा आती हो बटे में यहाँ पर हमको क्या करना है बटे में यहाँ पर सौ करना है अगर आपको लाब है प्लस तो लाब लिख दो हानी है तो हानी लिख दो इस तरीके से हमको यह विक्रमुल निकालने का एक सूत्र है कि इसके आधार पर हम इस संख्या को यहां पर जमा लेते हैं इदर की साइड तो हैं इसके बाद साथ में क्या हो गया 110 रुप doo ikke दो गुल काटेंगे 110 कर देंगे क्या करेंगे 110 into 20 को हमें अगर 110 into 20 कर देंगे साती हो क्या कर देंगे 110 into 20 कर देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बाइस सो आनसर आ जाएगा यह है मैथर्ड के अनुसार करना इस तरीके से बड़ा सरल तरीके से हम कॉशन को कर पाएंगे मेरी क्लास रोज रात को नो बजे स्टार्ट होती है रोज रात को नो बजे मेरी क्लास स्टार्ट होती है पेपर वन इस समय कंप्लीट कर वा रहा हूं आज हमने प्रति सत को complete एक तरीके से कर लिया है अब आप बताईए मैं जब तक एक दिन में एक प्रशनावली करवाता हूँ चाहे वो एक गंटे की किलास हो चाहे वो डेट गंटे की किलास हो चाहे वो दो गंटे की किलास हो मैं एक दिन में एक क्लास complete करवाता हूँ ठीक है कोई चीज दिक्कत आ रही है समझने में तो मुझे बताओ नहीं तो पिस एक अगले कॉशन की तरफ चलें अब अगला कॉशन ऐसा आती हो नमबर एक देरे-देरे हम कठिन कॉशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं अगला कॉशन यह रहा है सोचो फिर आंसर करो एक खुद्रा विक्रेता अपनी सभी वस्तों पर लागत मुल में लागत मुल में 40 प्रतिशत अधिक मुल अंकित करता है मतलब मान लो कि कोई कोई वस्तों सो रुपे की है और उसमें वह 140 रुपे लगा देता है यानि 40 परसेंट एश्ट्रा अंकित कर देता है यानि कोई वस्तों की लागत सो रुपे की है उसमें वह 40 परसेंट अधिक अंकित करता है इस प्रकार उसको 20 प्रतिसत लाब की उमीद रखता है इसके पश्यात्वे अंकित मुल पर 20 परसेंट की छूट देता है क्या देता है छूट देखो क्या किया 100 रुपे की कोई वस्तों खरीदी 140 रुपे प्रिंट कर दिये 140 पर 20 परसेंट का डिसकाउंट दे दिया तो विक्री पर वास्त्वी कितना प्रतिसत का लाब होता है बैस गणित है कि इतना लंबा कॉश्चन समझ कर कन्फ्यूज मत हो है ऐसा मानो कि कोई किरार कौई वस्तु है 100 रुपे की यह 400 रुपे की लागत हैं और उसमें उसने चाप दिया 140 140 चापने के बाद में उसने क्या कि बीस परसेंट का डिसकाउंट दी दिया तो एक और का बीस परसेंट निकालो आंश्र आजाएगा 140 का 20% निकालकर इसमें से माइनिस कर दो। चलो करो। सिम्पल सा सवाल है यार देखो माना वह वह वस्ताइश्ट घ्रेंश्ट कर दो। वर्ष्टू का मुल माना वर्ष्टू का मुल कितना है 100 रुपए है वह 40% एक्टरा चाप देता है 140 रुपए लिख देता है 140 में 20% का ओफ देता है 140 का 20% तो यार आप कॉशन बन गया हमारे पास में 140 का 20 प्रतिसत कितना होगा यह मैंने आपको बतलाया था आगे तो हमने संख्या जमा दी 140 का मतलब गुणा लगा दिया 20 प्रतिसत मटा भाग यह दे दिया 100 का भाग अगर हम इस जीरो से जीरो को जीरो से जीरो काड़ेंगे तो 14 दूनी 28 यानी की कितना हो गया 20 % 28 तो 140 माइनस 28 कर देंगे तो 112 आञएगा कितना आझाएगा 112 आञएगा सई आंसर है साथी हो 112 अर्थात 12% अर्थात क्या हो गया साथियो 12% 112 आ गया 112 में बेचा अब मानलो 112-100 बराबर 12 यानि 12% आ गया सीथा सल्ड एकदम बताओ कोई समझा हो तो बोलो अब देखो धीरे-धीरे जब करने लगते हैं तो इतना जल्दी-जल्दी कोईशन्स को हम आसानी से कर सकते हैं अब बताओ क्या इस तरह कैसा लग रहा है आपको अब लाभानी पढ़ कर अब कैसा लग रहा है आपको लाभानी पढ़ कर बताओ इमानदारी से बोलो कैसा लग रहा है दिल की गहराई से बात करो दिल से दिल से बोलो कैसा लग रहा है ल इसको दुबारा बता दूँ ठीक है इसको तो दुबारा बताने की जरूरत भी नहीं है एक तरीके से तो बता दूँ लेकिन चलो आप तो बताओ कैसे लग रहा है मन में बताओ मन के बहाँ बताओ कैसे लग रहा है मन के बहाँ बताओ बहुत अच्छा लग रहा है देखो इसको कर लेते हैं माना वश्टू का मुल कितना है माना वश्टू का मुल 100 रुपे यानि लागत मुल जो है वो 100 रुपे है सब्सक्रार कर दिया तो इसमें अंकित मुल कितना है इसका 140 यह तक बास बास समझ आ मान लो कोई किता ृत और शक्रार कर दिया इसने 80 % कर दिया 140 यहNow अब यहाँ पर क्या किया है इसने 140 कर दिया लेकिन यहाँ पर 20% का ओफ कर दिया यानि 20% का छूट दे दिया 140 रुपे पर 20% का छूट कर दिया तो हम क्या करेंगे 140 रुपे का 20% निकालेंगे तो 140 रुपे का 20 प्रतिसत क्या होगा, 140 का मतलब गुणा इंटू 20 प्रतिसत का मतलब भाग, तो इस 0 से इस 0 को काट देंगे, 14 गुणा 2 बराबर 28, यानि की 140 का 20 प्रतिसत क्या होगा, 28 रुपे की उन्होंने छूट देती, यानि अंकित मुल 140 है, 140 मैंसे उसने 28 रुपे की छूट देती, तो बचे कितना, एक सो चालीस माइनस अठाइस, यानि एक सो बारा रुपे बचे, यानि किताब एक्चुल एक सो बारा रुपे में बिक रही है, किताब कितने रुपे में बिक रही है, बारा रुपे में बिक रही है, एक सो बारा रुपे में, बट भाई हमारी किताब का अं सो बटे बारा यानि बारा परसेट का हमको लाब हो रहा है कितना सरल कॉशन था यह तो कितना सरल कॉशन था देखो कितना सरल था मैं और अट जाता हूं दूर देख लो आज हमने प्रतिसत खतम कर ली है कल हम एक नई प्रसनावली पढ़ेंगे साथिव अगर आपको मेरी पढ़ाई हुई बात हैं अच्छे से समझ में आती हैं तो अपना प्रोफिसर एप्लिकेशन को आप डाउनलूड कर लेना वीडियो की डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कॉमे किसे डाउनलूड करना है और वहाँ पर साथियो ओर्गनाईजिशन कॉल डालना है और उसके बाद में आप इस एप का लाब उठा सकते हो अगर आप यूजी से नेट के तैयारी कर रहे हो तो ये टॉगल आपको यूजी से नेट का दिख रहा होगा जैसे इस पर किलिक करो करोगे उसके बाद में सभी क्लासेज आपको दिखने लग जाएगी और हमारे पेड कोर्सेज में आप सामिल हो सकते हो जो हमारे गाओं देयात के जितने भी स्टुडेंट्स हैं उन सभी को धान में रखते बहुत ही नोमिनल प्राइस पर मैंने यहां पर रखा हुआ है और पॉमिन्ट में जो भी पढ़ाता हूं उसके नौट्स देता हूं तबस्सुम कह रहे हैं कि सर कल की क्लास में नहीं ले पाऊंगी मेरे पास मोबाइल नहीं है मुझे किसी दूसरे के फॉन में क्लास लेनी पड़ती है चारू जो से के आप लोगों से क्या पूचे जाते हैं सवाल पूचे जाते हैं अब यहां पर दिये गए शब्दों में विसम क्या है मुझे लगता है कि मैथ की हमारे सिलेबस की सबसे सरल प्रसनावली अगर कोई है तो यह है क्लासिफिकेशन यह 2019 मा आया यह कॉच्चन मैंने 2019 काट दिया यह 2019 का कॉच्चन है अगर हमारे सिलेबस की कोई सबसे सरल वैसे तो मैथ पूरी सरल है वैसे मैथ पूरी सरल है लेकिन इससे बड़ा सरल कुछ नहीं है नीचे दिये गए शब्दों में विसम विसम का मतलब होता है अलग सबसे अलग शब्द कौन सा है यानि की लंबा पतला विशाल और नुकिला अगर चारों शब्दों में से आपको अलग शब्द कौन सा प्रतीत हो रहा है इन चारों में से आपको अलग शब्द कौन सा प् आनसर दो क्या है एक तो लंबा पतला विशाल और नुकीला देखो ये शब्द है लंबा ये भी आकार को बतला रहा है पतला ये भी आकार को बतला रहा है विशाल ये भी आकार को बतला रहा है लेकिन नुकीला इसकी विशेष्टा को बतला रहा है कि भाई ये नुकीला है चुब जाएगा नुकीला है इसकी नौक पतली है आगे से नौक नौक पतली है चुब जाएगा यानि ये चारों चीजे आकार को सम्मोधित कर रहे हैं जबकि एक नुकीला है जो सातियों अलग है ये 2019 का कॉश्चन है ये कह है 2019 का कॉश्चन है ऐसे कॉश्चन 2019 में आई है जान रहे 2021 और 2022 के कॉश्चन भी मैं आपको करवाने वाला हूँ वेलकुल भी आप चिंता ना कर आत्म वैसे तो व्याज पढ़ाने वाला था लेकिन आप तो जानती हुए इस तरीके से गड़बड हो गए ती चीजे ये ये सातियों कॉश्चन नंबर दो आप इसको एक बार जरूर से पढ़िए नीचे दे गए प्रतेक प्रस्टन में चार विकल्प दिये गए हैं जिन में से तीन एक समान है जबकि चौथा तीनों से भिन्द है बताइए वो शब्द कौन सा है कॉश्चन नंबर तीन पहला है नारंगी मौस्मी आम और अचार अनार बताइए आपको सामने चार फलें चार फलों में से सबसे दीजान सर्थ अब यह है जो आपको आपकी आपको टेस्ट करेगा आप कितने पानी में हो कितने पानी में नहीं हो इस चीज को अभी ही टेस्ट होगा आपका अब यह आपका टेस्ट चल रहा है आप कितने पानी में हो और कितने पानी में नहीं हो अरे भाई एक है नारंगी और एक है मौस्मी और एक है आम और एक है अनार इस वाले कॉशन का अगर आपने आंसर नहीं दिया ना तो डूम मरना देखो यहां पर क्या है साथियो यह जो चीजे है ना इनमें बीज अनेक है इनमें अनेक बीज है अनार में भी बहुत सारे बीज होते हैं मौस्मी में बहुत सार बीज होते हैं नारिंग में बहुत बीज होते हैं लेकिन आम में केवल एक बीज होता है मोटार हो भी गुठ सर सही है यार मतलब इतना तो थोड़ा सा आप सरम करोगे तो अच्छा लगेगा इतना नहीं कि ऐसे मत करो या इतना इससे सरल कॉशन कोई हो नहीं सकता चलिए कॉशन नमबर फूर करिए यार हिंदी समझने में कई लोगों को दिक्कत आती है मैं बहुत जल्द आप लोगों के लिए इंग्लिस पीपीटी भी लेकर आने वाला हूं अच्छी मैं सोच रहा कि मैं इंदे में पढ़ा देता हूं लेकिन मैं आप क्योंकि आना या पर हिंदी और इंग्लिस की पीपीटी रखूंगा तो दिखेगा नहीं आप लोगों को डंग से इसलिए मैं एक लेंग्वेज के लिए कर रहा कि लेकिन बहुत जल्द मैं हिंद अच्छी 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 इसका अभी दीरे दीरे मैं ग्रेड बढ़ाने वाला हूं और दीरे दीरे सात्यों तोड़े कटिन कॉश्चन की तरफ चलने वाले हैं नीचे वाला को अपसका अनसर दीजिए फौर्थ का क्या अनसर दिया है आप लोगों नों फौर्ठ का देखों जमसेदपूर कोलकत्ता और एहमदाबाद और इस्सिमला जमसेदपूर कोलकत्ता एहमदाबाद अपने आप में अलग सेर हैं ये चारो सेर के हैं ओद्धोगी छेत्र हैं ओद्धोगी लेकिन यहाँ पर सिमला क्या है परियतक है परियतक छेत्र है इस तरीके से ये भिन है एक दूसरे से चलिए कॉशन नमर पांच करो ये थोड़ा कठिन है चलिए गई मासको विएना न्यूयार्क और बरलिन में से आपको सई आंसर देना है सई आंसर सात्यों भी न्यूयार्क ये एक ओद्धोगी छेत्र है जबकि बरलिन विएना और मासको अलग-अलग दिसों की राजधानी अब इस प्रकार के सवाल भी बहुत जादा हमसे पूछे जा रहे हैं मैं एक बार आप लोगों कुछ दूसरे मोबाइल पर कॉमेंट देख ले दूँ क्योंकि मेरा एक फॉन कच्रा हो गया है जिसको इतना महेंगा खरीदा था मैंने इसमें पता है क्या दिक्कत आती है यह कच्रा फॉन मेरे जीवन का सबसे में बहुत बड़ा मुलब सबसे खराब investment है मेरा यह जीवन का यह mobile कि Youtube की वीडियो चलती चलती अटक जाती है देखोआए यह यह वीदियो चलती चलती अटक गयी है लाइव चल रहा है और comment चल रहे हैyi लेकिन video अटक गयी कड़गों करेंद को इतना महेंगा फॉन करेंदा है और एकदम कच्रह और पूंचो मत्यार इसको कि कच्रह एक λाख सत्तर हजार उपका फॉन यह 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 फॉन एक दूब गये लगा लो मेरे पैसे कि सच बताऊं ही इमानदारिश प्रणब गये पैसे दूब गये पैसे कोई काम का नहीं गटिया गटिया विंजन एकदम अब अटक गया नहीं चल रहा मुझे भिर रिफ्रेस्ट करना पड़ेगा फिर से चलाना पड़ेगा अब चलेगा फिर गटिया फोन एकदम यह एपल का 14 प्रो मैक्स एकदम घटिया मोबाइल चलिए और मैंने इसको 512 जी भी खरीद लिया मुझे लगा कि खरीद लेते हैं यार काम आएगा पैसे भी गएर कुछ मज़े वाली बात भी नहीं निकलिया है कॉष्ण नमबर साथ दस कॉष्ण नमर दस लगा बताओ कॉष्ण नमर दस बताओ कॉष्ण नमर दस में दिमाग लगाओ नथिंग फॉन वनर नथिंग नहीं है नथिंग होता तो पार पड़ जाती गटिया भी एंजन खरीद लिया मैंने भाई मैं जानता हूं कितनी समझ्या है मुझे इस फॉन से अब देख फिर रुग गया फिर रुग गया यह लोग कॉष्ण समझ में नहीं आया यही तो चा चाता है कि कॉष्ण समझ में नहीं आएं आप लोगों को यहीं तो चाता है उसने यह कह दिया कि कॉष्ण दे दिया कि भाई चारों मेंसे अलग कौन सी चीज़ है दिमाग लगा दो इन चारों में से अलग चीज क्या है उसने यह कह दिया उसको कोई मतलब नहीं तुम से उ तोचो अब दिमाग लगाने वाला दिमाग लगाएगा क्या लगाएगा कि सर्दो प्लस बराबर आठ कितना हुआ ता कि पांचर दो सात कि सात रसा 14 खोर्डराट 15 यानि कि इन संख्याओं को जोड़ते हैं तो आगया वाली संख्या आ रही हैं आ रही है ना आगया जाओ छे और नो, पंदरा और तीन, अठरा, यानि इन तीनों संख्याओं को जोडते हैं, तो वा कितना आ रहा है, अठरा रहा है, चार, चार, आठर, दो, दस, दस आ गया, यानि ये तीनों संख्या ऐसी हैं, जिनकी इन संख्याओं को आपस में जोडने पर, इनकी पिछली संख्य आजाती है लेकिन यहां पर जो सी ऑप्षन है उसको जोडने पर पिछली संक्या नहीं आती जैसे पांच और च्यार कितनों के नौ और नौ दो ग्यारा इसलिए यह अलग है इनमें से एक्जामनर यही तो चाहता है कि आप पर नहीं हो इसलिए तो पढ़ने के लिए दिया है हमें यह क्लास रोज 9 बजे स्टार्ट होती है कि बैच का नाम है बैच अर्जुन एंटे यूजी सी नैट पेपर वन की डियाई मैथ की क्लास अभी चल रही है कंप्लीट कॉर्स आपको करवाया जाएगा पाया लिए अदिगर सर मैं आपको पहली बार क्लास में देख रहे हूँ कोशन सौल करकर नहीं पा रही हो कोई बात ने डेली क्लास में आओगी तो सौल कर पाओगी अब देखो मेरा घटिया विंजन देखो अमैंने कुछ नहीं किया और फिर बंद हो गया देखो यह हालत चल रहा है लेकिन मेरा टग गया इसमें अटक गया यह देखो यह चल रहा है और यह नहीं सकता यार एक किद्नी की कीमत का है लिए कभी कभी ऐसा होता है न हमारे जीवन में ऐसा हो कभी कभी कोई निवाला ऐसा अटक सकते ना उसको मोबायना निगल सकते अब स्कते क्षया करें लुट के सरा पड़ा ये टाइम हो रहा है कहां का बढ़ाइए कहां कहां का टाइम हो रहा है भाई ऐसा कहां जाना है चलिए कॉशन नंबर 11 का अंसर कीजिए दिमाग लगाईए आप अपना और फिर करिए देखो यह कबड़ी है बैडमिंटन कबड़ी फुटबॉल क्रिकेट एक चीज अलग क्या है यह बताओ कॉमेंट करके जल्दी का काम सैतानों का है मैं जल्दी बाजी में नहीं पढ़ाता हूं मेरी क्लास में मैं बहुत डिटेल्ड से पढ़ाता हूं देरे देरे पढ़ाता हूं डिटेल्ड से पढ़ाता हूं बहुत डीप चलिए बहुत बड़ी असाई आनसरे साथ यो कबड़ी कारण समझो क्यों बैडमिंटन में भी बॉल होती है किरकेट में भी बॉल होती है फुटबॉल में भी बॉल होती है लेकिन कबड़ी में किसी परकार की कोई बॉल नहीं होती कबड़ी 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 कब देख रहे हैं धीट हो रहे हो बिल्कुल लाइक नहीं करते वीडियो को अलग से कहना पड़ता है क्या कि चलिए कॉशन नंबर 12 न्यूटन मदर फोर्ड प्लेटो और चैडविक प्लेटो अरस्तू सुक्रात मैंने कितने सारे लोगों को पड़ाया होगा यार आप लोगों वहाले मुझे बहुत दिनों बात देकर अच्छा लग रहा है आपको तेंक्यू वईशाली डेली आगरो न्यूटन है वेग्यानिक है अंधर फोर्ड प्लेट के चैडविक वेग्यानिक है मेरा लेकिन बहुत पसंदीदा दार्शनिक प्लेटो अरश्तू सुक्रात मैं इनको बहुत ज्यादा पढ़ाता हूं कि समाजवाद स्यामवाद पूंजीवाद लेलिनवाद मैंने कितने सारी चीज़ों को आप लोगों को आलागल चलब पढ़ाया होगा चलिए रिगवेद सोमवेद और यजुरवेद में क्या अंतर है चलिए रिगवेद आयुरवेद सामवेद और यजुरवेद में कौन सी चीज़ आपको अलग प्रतीत हो रही है डॉक्टर लॉकेस वाली टेलिग्राम चैनल को आपको जोइन करना है सब लोगों ने गलत आनसर दिया है कोई सी दे रहा है कोई ए दे रहा है कोई बे दे रहा है तुक्का हर कोई मार रहा है आप लोग तुक्के बाद आदमी हो क्या हो तुक्के बाद अरे भाई आयूरवेद अलग है देखो रिगवेद सोमवेद और यदुरवेद ये तीनों कैसातियों हिंदूओं का क्या है धार्मिक ग्रंत है जबकि आयूरवेद एक चिकेश्या पंदती का ग्रंत है रिगवेद सोमवेद ये अजुरवेद क्या हिंदूओं के धार्मिक ग्रंत है लेकिन आयूरवेद चिकेश्या से संबंदित है बहुत से लोगों ने सही दिया और बहुत से उनों गलत ये करो 19 ये करो 20 वेक आनसर करो शिव पाल कह रहे हैं कि शोर्य आप नाराज हो गए है न रे नहीं रे अभी इतना छोटा नहीं सोचने लगाऊं सिव भाई ओ मेरे बंदू मेरे सके इतना नहीं छोटा सोचता हूं मैं विद्या ददाति विनियम विद्या इंसान को विनमर बनाती तो दो चार क्लास में भी पढ़ा हूं तो इतनी नमरता है मेरे अंदर में ऐसा नाराज नहीं हो वह कॉमेंट्स का बहुत ज़्यादा होते फिर में पढ़नी पाता हूं आ यूनेस्को पेरिस गेट जैनेवा नाटो जकार्था Interpol पेरिस यह क्या संगठन है ध्यान राखना नाटव अपने आप में संगठने इंटरफॉल यह यूनेस को संगठन है सारे इनके हैड़ क्वार्टर कहा है यह बता हिया आज सब लोग गलत आंसर देने अरे भाई आपने देखा होगा यूरूपियन देशों का एक समू है नाटो नाटो के दम पर ही ये यूरूपी जो देश है ना वो इतराते हैं क्योंकि इनों लोग एक यूनिटी बना रखे नाटो के रूप में जो भी कोई देश अलग राष्ट पर चलता है इनकी बात नहीं मानता है वहां पर तूट पड़ते हैं खासकर रसी आयरे से एक लॉबी बनी हुई यहीं तरीके jest नाटो नाटो जो नसाता है उनके जकारता में नहीं है इसका जो हैडिक्वाट्र है वह पुर्सेल्स में हैं ज्ब्रूसेल्स में हैं इनका हैडिक्वाटर बूर्सेल्ड फेसे लिए यह आनसर सहीं है नाटो तो मतलब कुछ देशों का समू है जो अपनी मनमानी करता है मतलब काफी उसके पर आरोब लगते हैं इस तरीके के कि आप से मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या भारत नाटों का सदस है सिंपल सा सवाल क्या भारत नाटों का सदस है मैं आपसे पूछना चाहूंगा क्या भारत नाटों का सदस है पक्का जी हाँ बिलकुल सही का भारत नाटों का सदस नहीं है और ना ही कभी जो भारत की जो विचार धारा है कि वो नाटों की सदस्ता लेंगे हम कभी नाटों में सामिल नहीं होंगे जिस तरह की ideology को हम follow करते हैं हम एक ऐसी ideology को follow करते हैं कि हमको किसी से कोई मतलब नहीं है हम दूर से देखने वाले हैं कि अगर कोई लड़े तो लड़ो हम किसी का पक्ष नहीं लेते चलिए एक साथ यो World Trade Organization WTO एक साथ यो NASA यह रिएक Research Center है एक साथ यो अभी NATO पढ़ाया था यह एक कुछ देशों का समू है और एक साथ यो NAM इन में से अलग क्या है बतलाईए Question No.22 आप लोगों में से अधिकतर लोगों ने D answer दिया है आप लोगों ने अधिकतर लोगों ने क्या दिया है D answer दिया है क्या दिया है साथ यो आप लोगों ने D answer दिया है देखें मैं आपको बतला दूं कि आप लोग गलत हो यहां पर जैसे डबलू टीओ को वर्ल्ट ट्रेड और्गनाइजिशन है भारत भी इसका हिस्सा है यानि विश्व व्यापार की बात करता है यह नासा है सातियों यह विज्ञानिक मतला यह भी क्या है सातियों संस्ता है नाम भी एक संस्ता है लेकिन यह कुछ देशों का समू है इसका सही आनसर है सातियों नाटों यह क्या है, सही आंसर, इसका नाटो यह देशों का सम्मू है, और वो किसी काम करने के लिए एक है, जैसे World Trader Organization यानि यह व्यापार के लिए बनाए गया है, नासा यह research center है, उसी तरीके से साथ नाटो देशों का सम्मू है, इसलिए यह यहाँ पर इनमें से भिन्न है 22 विमें चलिए, आगे साथ यो 23 का सही आंसर मैं आपको बतलाऊंगा देखो, मैं आपको एक गाइड करना चाहता हूँ आप लोगों को एक चीज मैं आपको बतला दूँ इस क्लास के माध्यम से क्योंकि आपकी उमर ना, आप मैंसे अधिकांस लोगी की उमर कितनी है बीस से लेकर 27 वर्स तक और पचीज से लेकर 27 वर्स के बच्चों की उमर जादा है इस क्लास में यानि आप मान लो बीस, बाइस, बीस, पचीज साल को एक आउसत मान कर चलते हैं कि आपकी एज कितनी है, पचीज वर्स हैं एक औस तेज मान लेता है, किसी की ज़्यादा, किसी की कम, यहां पर कैस आती हो, एक बार इस कॉशन को आनजर करो, फिर आगे बताओ, इस कॉशन को और फिर बताओ, मैंना औस बताया है, किसी की ज़्यादा है, किसी की कम, तो बीस के राष्टा बता दिया न, एक चीज बत भारत देश में दो जब ट्रेडिंग होती है न व्यापार जब किया जाता है सेर वाजार किया जाता है उस सबह सात्यों एक होते हैं नवरतन कंपनिया और एक होते हैं महारतन कंपनिया तीन चार चीजे होती हैं एक तो होता निफ्टी-फिफ्टी निफ्टी-फिफ्टी का मतलब यह होता है जो भारत देश की जो टॉप पचास कंपनिया है यह तो हैं बारत देश की जो टॉप पचास कंपनिय वह निफ्टी-फिफ्टी के अंतर गताती है उसी तरीके से हमारे देश में नवरतन कंपनियों की सुची आई जिसमें 10 कंपनियों को 9 रतन कंपनी की स्रेणी में रखा गया है और 14 कंपनियों को महारतन स्रेणी में रखा गया है अब यहां पर जो यह सवाल है सातियों एन डी एम सी यह एक 9 रतन कंपनी का हिस्सा है लेकित एक बाद समझो मैंने आपको यहाँ पर निफ्टी-फिफ्टी का क्यों वो किया है मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि देखो अभी आपके पास इंकम नहीं है किसी प्रकार की इंकम नहीं है मैं मानता हूँ लेकिन अगर आपके पास इंकम होती है कि मानलो आप जियारेफ कर लेते हैं देखे अगर मानलो आपने जियारेफ पास कर ली इस वर्स जैसे अभी आपने जून के एकजाम में अभी मानलो आपने जून 2023 या दिसंबर 2023 में आपने क्या पास कर लिया आपने मानलो जियारेफ प करोगे आपको सात्यों कितने लगबग 35,000 मान कर चलता हूं चलो लगबग 35,000 रुपए पर मन्त मिलना सुरू हो जाएगा कि मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा एक एक एडवाइस देना चाहूंगा कि कि आप इन 35,000 में से कुछ भारत में जो निफ्टी-फिफ्टी की जो कंपनिया हैं उनमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए एक न म्यूच्वल फंड होता है आगे जब आप कमाने लगोगे तब चीजों को सीखोगे एक होता है सेयर मार्केट जो मार्केट उपर नीचे होता रहता है कोई किसी दिन बहुत जादा अमीर तो किसी दिन धरती पर किस दिन उचाई पर मुलाब अमीर गरीब होता रहता है एक होता है मिच्वल फंड क्या होता है चीजों को बैलेंस रखता है अगर आपके सो रुपे हैं तो अलग-अलग कंपनियों में को invest करता है तो मेरी सला है अगर आप से ऐसी रहेगी अगर आप 35,000 अगर आप कमाने लगो तो हर मेने के 2000 रुपे हर मेने 2000 रुपे के SIP करा देना और एक mutual fund में आप पैसे डाल देना और आपको हर मेने उसमें पैसे डालने है धालने है अगामी तीस चाली साल तीस साल तकर आप डाल दोगे तो मैं आपको calculate करके बताओं कितने हो जाएंगे बता देट रुख जाओ रुख जाओ यह पर मैं आपको बता देता हूं कि मान लो कि आम mutual fund में invest करते हो जो आगे आपको करना चाहिए मैं आपको guide करूँगा माल लो आपने 2000 रुपए पर मंत की SIP करी कितने साल तक करी 20 साल तक माल लो आपने और आपको 15% का लाब मिला देखो आपने माल लो आपने माल लो 2000 रुपए पर मंत की SIP करी 20 साल तक तो आपने टोटल कितने रुपए की कितने रुपए इन्वेस्ट कर दोगे तोटल आप रुपे इंवेस्ट कर दोगे 3,60,000 यानि 20 साल में अगर 2,000 रुपे आप इंवेस्ट करोगे तो कितने हो जाएंगे 3,60,000 हो जाएंगे लेकिन आपको पता है 20 साल में कितने हो जाएंगे इंट्रेस्ट लग लगके अगर मैं 15% का भी भ्याज लगा के चलू इंट्रेस्ट लगा के चलू तो यह हो जाएंगे 22,45,859 और मालो आपने इस SIP को 20 साल में भी नहीं रोका आपने मालो इस SIP को 3 साल तक चलाया 30 साल तक अगर आप 30 साल तक 22,000 रुपे डालने लगे तो पैसे कितने होगे एक करोड बीस लाख थियत्तर हजार छस्सो तेतीस इन्वेस्टमेंट जरूर करना जीवन में अगर पैसे कमाने लगो तो अगर आप देखो आपने 22,000 रुपे डाले 30 साल तक कितने डाले पांच लाख 58,000 पांच लाख 58,000 उनके बदले में मिले आपको एक करोड बीस लाख कितने मिले एक करोड बीस लाख मिसल फंड आप जरूर डालना मेरे आपको परसनली गाइड है रिंपी कह रहे हैं कि आप मेरे अस्पेंड भी ऐसा इमेपी में निवेस करते हैं हाँ बिलकुल करना चाहिए अगर आप जयारेफ जब आप कमाने लगोगे जब आपको मालो अगले साल से जयारेफ मैं देखो यह गलती मैंने की ती स्टार्टिंग में मुझे नहीं पता थ बट मैंने बाद में स्टेडी की इन्वेस्टमेंट के बारे में बहुत ज़्यादा पड़ा रात दिन पड़ा देखा समझा रात दिन मैंने इसी चीज़ को समझा कि यार कहां पर हम बहतर इन्वेस्ट कर सकें तब एक सबसे सेफर जगा मैं आपको बता रहा हूं कि अगर क पांच लाक रुपए डाले तीस साल तक और एक करोड़ बीस लाक रुपए कमाएं पंद्रा परसंट की द्याब दर से तो मैं आपसे इसलिए कहना चाहरा हूं कि भाई जैसे आप लोग ज्यारेफ का आपका पास हो जाए आप लोग इन्वेस्टमेंट पांच दो अजार रु रुपए पर मंत आप मैंसे कितने लोग 35,000 रुपए पर मंत कमाना चाहते हैं इमानदारी से बताओ मुझे मैंने खुद ने 25 लाक रुपए कमाएं थे 25 लाक रुपए मिलेंगे आपको टोटल अगर आप पिएचडी करोगे आज की डेट में तो 25 लाक रुप मिलेंगे कौन-कौन कमाना चाहता है ऐसे नहीं मानूंगा जो लोग 25 लाक रुपए कमाना चाहते हैं न वो इस वीडियो को लाइक करके दिखाएंगे जिन लोग ने लाइक नहीं करो लाइक करो तो मुझे पता लगेगा हम भी 25 लाक रुपए कमाना जाते हैं तब ही तो आपको बताऊंगा इंवेस्टमेंट कैसे किया जाता है तब ही तो मैं बताऊंगा ना आपको सबीत गुमारी करें कि मेरे एसपेंट भी ऐसाइम इनवेस्ट करते हैं बिलकुल करना चाहिए अगर आपके पास इनकम है थोडी इनकम है तो थोड़ा डालो मतलब थोड़ी बैंक में कभी भी पैसे नहीं रहने चाहिए अगर मालों आज आपने बैंक में एक लाख रुप इतनी मेंगाई बढ़ जाएगी 6% के इसाप से भी इंफलेशन को अगर मैं लगाऊं तब भी साती हो यह च्छाण में आजा चौराण में रजार रह जाएगे तो बैंक में घर में पैसे रखना पैसे को बरबाद करना होता है इसलिए कभी भी घर में पैसे नहीं रखने हैं बैंक में सेविंग अकाउंट में पैसे नहीं रखने हैं आपके पास पैसे आते ही आपको S.I.P करवानी है mutual fund में mutual fund सेफ होता है डूबते नहीं है पैसे मतलब आश्टन ऐसा होता है कि डूबते नहीं है बहुत लंबे समय पर देखें तो चलिए गाईज कि यव्डाइब पैसे कमा वह एक बार आप पैसे कमा उज्यारेफ करो पहले मैं आप लोगों को ज्यारेफ gua करवा दूँको मेरी वेरी गैरेंटी अ sant कुझने से एक्जाम को तीन बार पास कर रखा है तो मुझे बहुत अन्ववय से एक्जाम का आप चिंतना करो हां मुचल फंड सेफ है लॉंग टर्म में अगर हम देखें तो बहुत ज्यादा सेफ है और इन्वेस्टमेंट से चलिए अगले कॉशन की तरफ हम चलते हैं और 21 का आपको आंसर देना है क्या पनामा नहर है आपने देखा होगा यह क्या है साथियों नहर है मेकॉंग जी जेंबो जी मिसिसीपी यह सब नदियों के नाम है ठीक है हाँ बिलकुल यह साथियों क्या है नदियों के नाम है देखो यार मैं एक बात बतला दू आप लोगों को आप लोग ना सीरियस नहीं हो इस फिल्ड में मुझे पता है आप मैंसे बहुत से लोग सीरियस नहीं है वो क्लास में पांच मिन्ट आते हैं और चले जाते हैं दस म एक्जाम को पास करने से मेरी किस्मत बदल गई और आप की भी बदल सकती है समजो मेरी कैसे बदल गई मैं भी आर आपकी तरह सामान इस्टूडेंट रहा हूं और सामान परिवार से गाउं दियात में पड़े वाइं कि इस यह खेलते वे एक कंची खेलते खेलते बड़े में के साथ साथ ही मेरा ज्यारफ हो गया जब मैं में करना था ना उसे के साथ साथ मेरा ज्यारफ हो गया में के साथ मिलना शुरू हो गया ऐसा रहे यह मुझे 28000 रुपय परमंत मिलना शुरू हो गया तो यह भी 32000 रुपय के आसपास मुझे मिलना शुरू हो गया था अब यार एक सोचो कि कोई स्टुडेंट गाहां मैं से उठाए आगे बढ़ा है और शुरू में उसको 30-35000 रुपय मिलने और भाए देन लगे ना तो मैं free हो गया था मैंट से घरवालों का भी दवाब अट गया था कि आाओ लड़का कुछ करनी रहा कुछ यह नहीं कर सिये नहीं कर . घरवालों को लग रहा है कि छोरे के लगई नोखी एस्तिदारों को भी लग रहा था इससे क्या कि मुझे टाइम में लगया एक तो खर्च करने के लिए पैसे हो गए कोई भी चीज अगर मुझे कोई बुक पसंदा रहे तो बुक खर्च कोई भी चीज हर मेंने में 20,000,000 रुपे 10,000 रुपे कैसे माँँ ऋगरवालों से मेरे साथ ऐसा नहीं रहा ठ्योंकि मैंने एमें के तुरंत बाद जयارव की तुरंत बाद से acceptance मिलना शुरू हो गया फिर मैं एकदम खुला हो गया अपने मन की पढ़ाई करी मुझे fellowship मिलना शुरू हो गया फिर मैं एक दम खुला हो गया अपने मन की पढ़ाई करी अपने मन से काम किये और मन का काम करते करते बहुत कुछ किया जीवन और यह केवल और केवल इस exam को पास करने से हुआ है अगर मैं net.jrf के exam पास नहीं करता तो मैं सायद PhD नहीं कर पाता क्योंकि घरवाले ही मौका नहीं देते PhD करने का जा बेटा नौकरी कर कहीं नौकरी लग जा तैयारी कर पर jrf होने से न मुझे sustain amount मिलने लग गया था पैसे मिलने लगे थे यार आज की date में अगर आप jrf करते हो तो srf की 40,000 वह है salary यार अच्छे अच्छे नौकर को 40,000 रुपर नहीं मिलते सरकारी नौकरी में ग्रेड फूर ग्रेड थर्ड तक के लोगों को नहीं मिलते इतने सालीस हजार रुपर घर बैठे कोई काम भी नहीं है तो यह आप लोगों की भूल है भाई अगर आपने दो तीन मैंने चार मैंने ढंग से पढ़ाई कर लीना तो आ आज मैं इस जगे खड़ा रहकर आपसे बात नहीं कर रहा होता यह मुझे पता है मेरे बारे में सिर्फ एक एक्जामन मेरी लाइप बदल दी सिर्फ एक एक्जामन कि मुझे इतना काबिल बना दिया कि मैं आपके सामने खड़ा हूं और आपसे बात कर रहा हूं अब काबि नाकाबिल कि मैं कोई परिबासा नहीं गठित कर रहा हूं लेकिन मुझे इतना पता है मैं आपके सामने खड़ा हूं अगर मैं इस एक्जाम को पास नहीं करता तो मैं आपके सामने नहीं खड़ा होता इस समय कहीं नोकरी कर रहा होता चोटी मोटी पर मुझे इस एक्जाम को करने से अपने उपर काम करने का समय मिला एक माइंड ब्रॉड हो गया यूनिसिटी केमपस में रहकर ऐसे मस्त जिन्दकी जीने को भी अहाँ एक दम गमचा बिचा कर सोने वाले जिन्दकी जीने को भी तो यह चीद सिर्फ मेरे जीवन में एक एक्जाम को पास करने से हुई है कि मैं आज आप से बात कर पा रहा हूं इतने अच्छी तरीके से तो आप इस एक्जाम की एहमिया समझो इस एक्जाम को पास कर लोगे ना तो जीवन बदल जाएगा आप टेली ग्राम पर फ्री है क्या नो आरे हाँ प्रभू मेरी क्लास री ही है मैंने कभी मां कहा है आप से कि फ्री नहीं है नौट्स सारी नौट्स फ्री है बाई यह जो मैंना आपको आनेकेडमी का जो बताया है फीस वाला वो उन लोगों के लिए बताया जो दोनों है डेली लोग मुझे रोना आ रहा है अब साथिव अगर आपको मेरी पड़ाई हुई बात हैं अच्छे से समझ में आती हैं तो अपना प्रोफिसर एप्लिकेशन को आप डाउनलूड कर ले वीडियो की डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कॉमेंट में आपको यह एप मिल जाएगा प्ले स्टोर पर साथिव आप इस एप को डाउनलूड कर लीजे अगर आपके पास एंड्रॉइड मोबाइल नहीं है अप आप आई ओएस यानि एपल का मोबाइल है तो आपको माइस्ट करके एक एपलिके से डाउनलूड करना है और वहाँ पर साथियो ओर्गनाईजिशन कॉल डालना है और उसके बाद में आप इस एप का लाब उठा सकते हो अगर आप यूजिस नेट के तैयारी कर रहे हो तो यह टॉगल आपको यूजिस नेट का दिख रहा होगा जैसे इस पर किलिक करोगे उसके बाद में सभी क्लासेज आपको दिखने लग जाएगी और हमारे पेड कोर्सेज में आप सामिल हो सकते हो जो हमारे गाओं देयात के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी को धान में रखते बहुत ही नोमिनल प्राइस पर मैंने यहां पर रखा अप देखो सिलेवस में तो यहां पर सिम्पल और कंपाौंड ब्याज सिंसमपल को कहेते हैं साधारण ब्याज compound को कहते हैं चक्रवर्ती व्याज तो हम आज दोनों व्याज को बढ़ेंगे साधारण और चक्रवती सुरुवाज में साधारण व्याज पढ़ेंगे फिर चक्रवर्ती व्याज पर हम लोग जम्प कर जाएंगे detailed में पढ़ाऊंगा चाए आपने जीवन में कभी भी compound interest को नहीं पढ़ा हो मैं आज आपको सिखला दूँगा पूरी तरीके से साधारण और compound interest के कुछ साथियो basic rules होते हैं यानि कुछ नियम है एक सुत्र है छोटा सा वैसे हम क्लास में इतनी बार उसकी सुत्र की practice करेंगे ठीक है एक बार सुट कॉपई मन और डाउन कर लो और फिर वह से थाम लोग कम्पिलिट करने ही वाले हैं compound interest साधारन साधारन एक सब से बेलेक्शमदो साधारन एक होता है मूलधन मूलधन का मतलब क्या होता है कि आपने किसी व्यक्ती से को मालो 100 रुपे दिये किसी व्यक्ति को आपने 100 रुपे दिये ये 100 रुपे है मूल दन और आपने ब्याज लिया ब्याज आपने ब्याज कैसे लिया? 2 wash की दर से ये क्या हो गई? दर हो गई कितने दिन के लिए दिया? समय तीन चीज काम होती हमेशा और तीन चीजों को याद रखो आप एक तो मूल्धन जो जो बेसिक अमाउंट है वह दर का मतलब होता है कि किस प्रतिसत से दिया क्या ब्याद दिया और समय का मतलब होता है इसके आदार पर यह चीजों को केलकुलेट करते वेश चलेंगे ओके प्रियंका गुपता कहे रहे हैं, मैं बहुत दिनों बाद आपकी क्लास देख रही हूं, बहुत बढ़िया भाई, डेली आया करो बेटा, बहुत दिनों बाद क्यों देखती हो, डेली आप लोग क्लास में आया करो, शुरू करें, तो यहाँ पर जो शाधारन ब्याद निकाल चलिए, इन तीनों को मैं आपको बारी-बारी से क्लास में समझाता हुआ चलूँगा, साधारन ब्याज जो होता है, साधारन ब्याज का मतलब क्या होता है, किसी भी व्यक्ति को मान लो, आपने सो रुपे दिये, कितने रुपे दिये, साधारन ब्याज का मतलब क्या होता है समझो सौ रुपे दिये ब्याज की दर क्या थी यह हो गया मूलधन कि ब्याज की दर क्या थी जैसे गाओं में मेंग दो रूपय सेकड़ा का ब्याज चलता है 2 रूपय सेकड़ा का मतलब होता है 24 प्रतिस. अब साधर्ण ब्याज का मतलब क्या होता है इस चीज को समझो यहां पर यह मान कर चल देग बई एक महने में यह ये पैसा है इस पर 2% के व्याज मिलेगा मतलब एक साल में तो पास साल में भी आपको जो मेन कमपांड है यह वाला इस ही पर व्याज लगेगा ना कि इस पर ब्याद लगेगा मालो आपने किसी को 100 रुपे दिये एक मेने बाद में 100 रुपे की कीमत हो गई 102 रुपे और भढ़ते भढ़ते उसकी कीमत हो गई साथियो 10 रुपे मालो साल के अंत में 110 रुपे हो गए अब अगले जब साल आएगा अगला जब साल आएगा तो 100 रुपे प अगर ब्याज लगाएंगे तो उसी को चक्रवर्ती ब्याज कहते हैं और जो बिल्कुल सिंपल तरीके से जो निकालेंगे उसको साधारण ब्याज कहते हैं तो अब आपको बेसिक चीज़ वैसे पता है कि साधारण ब्याज किसे कहते हैं और compound interest किसे कहते हैं साही कह रहे हैं कि सर मेरा reply दे जीजे result कब आएगा मैं block कर दूँगा अगर आप एक comment को इतनी बार लिखोगे तो मैं आपको साही बंद कर दूँगा आपको block कर दूँगा या से अगर इतनी comment लिखोगे बार बार तो है result आ जाएगा जब आना होगा तब तैयारी करो मैं दो पांद दिनों सब रेजल्टर आ जायेगा पढ़ाई करते नहीं हो result से क्या मतलब है पढ़ोगे तो अच्छा result आ जाएगा अब नहीं आ रिये ऐसा कैसे हो सकता आवाद नहीं आ तो A ने B से 3600 रुपए 6 परतिसत वार्सिक साधारन ब्याज की दर से 8 वर्स के लिए उधार लिये हैं तो 8 वर्स बाद A B को कितना धन वापस करेगा इस कॉशन से हम साधारन ब्याज को बड़े साधारन तरीके से समझ लेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है अगर आपको लग रहा है कि आप सीरियस हैं पड़ाई में तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, ताकि मुझे पता लग जाए कि आपको चीजे साथ यो ठीक दन से तरीके से समझ में आ रही हैं, चलिए, कोई कॉशन को करके बताओ, सर मैं पहले ही net clear करके रखा है, तो फिर यहां क्या कर रहा है भाई, गूमना फिर, यहां मैं उन बच्चों को पढ़ाऊं जिनको net pass नहीं कर रखा, आगर तुमने net pass कर रहा है, तब रेजल्ट की पूची क्यों रहा है, गूम फिर आराम से, मौझ कर, यहां क्या कर रहा है फि चलो रफू चक्करो, फिर, अगर net pass कर रहा है, तर रफू चक्करो, चलो, चली, जब pass कर रहा है, एकजाम तो रजल्ट की बारे में पूची क्यों रहा है, प्रभू, चलो, बड़ा simple तरीके का answer आप दो, पहले मैं आपको समय देता हूं, और फिर मैं आपको एक यह ना लिया, 3600 रुपे, तो यहाँ पर मूल धन कितना है, वो देख लेते हैं, अरे कहा गया प्रभू, तो यहाँ पर कितना है सात्यो, मूल धन कितना है, 3600 रुपे, मैं बड़ा ही simple तरीके से लिक रहा हूं, मूल धन, कितना है, 3600 रुपे, मूल धन के बाद में जो दर कितनी है 8-6% जो दर है हमारी वो कितनी है 6% समय कितना है हमारा समय 8 वर्स बस ये तीन चीजे ही अगर हमको पता लग गई तो यहां से आगे कॉशन्स को सौल करना बहुत आसान है थोड़ा जूम कर देता हूँ मैं यहां से आगे कॉशन्स को सौल करना बहुत जादा आसान है तो अब बताओ 8 वर्स बाद में कितने रुपे यहां पर देने पड़ेंगे तो हमको क्या निकालना है साधारन ब्याज निकालना है क्या निकालना है साधारन ब्याज साधारन ब्याज का एक सूत्र होता है लिखो मूलधन इन्टू दर इन्टू समय बटे सू यह एक सूत्र होता है इसको याद रख लो वैसे याद रखने की ज़रत नहीं है हम यह अटोमेटिक यही लगेगा क्या लगता है साधियो मूलधन इन्टू दर इन्टू समय यह एक सूत्र होता है साध्रन व्याजिता तो इसके अनुसार अब हम यहाँ पर संख्याओं को जमा लेते हैं अब इसके अनुसार हमने क्या जमा लेते हैं संख्या जमा लेते हैं मैं साप लोग करते जाओ मूलदन कितना है हमारा मूलदने सातियों दर कितनी है हमारी 6 समय कितना है 8 वर्स भाग दे देंगे 100 का काट लो चलिए काटिए इसको तो यहां पर क्या साथ हो इस दो 0 से इस दो 0 को काट देंगे अब यहां से आगए हो गया 36 इंटू 6 इंटू 8 करिए इसका इंटू करके बताइए इसका जो साथ हो इंटू मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ कैलकुलेटर में एक सेकंड 1728 आ रहा है कितना रहा है 1728 अब मुझे यह बतावे क्या है 1728 यह 1728 है वो क्या साथ हो यह है इसका यहां पर ब्याज यह कितना है ब्याज निकल गया है यानि 36 का 6 परसेंट 8 साल में ब्याज कितना हो गया 1728 अब यह कॉशन कह रहा है कि 8 वर्स बाद हो कितना धन वापस करेगा तो मूल धन प्लस ब्याज हमको मिस्र धन बनाना है मिस्र धन का मतलब होता है जिसमें मूल धन और ब्याज सामिल ह तो यहाँ पर कितना धन लोटाएगा तो यहाँ पर धन लोटाएगा 3600 प्लस कितना 1728 अगर हम इतको जोडते हैं तो सातियों यहाँ पर आ जाएगा 3528 कितना आ जाएगा 3528 आंसर सी अब मैं आपको एक एक चीज क्रम से समझाता हुआ चलूँगा अब मैं आपको एक एक चीज क्रम से समझाता हुआ चलूँगा देखो मालो कि मैं एक ऐसा व्यक्ति हूँ जो किसी को पैसे उधार देता हूँ मालो मैंने आपको पैसे उधार दिये मैंने क्या दे आपको पैसे उधार दिये तो मैं ये सबसे पहले तो ये कि आप कितने दिन के लिए ले रहे हो मुझसे एक साल के लिए, दो साल के लिए, पांस साल के लिए, दस साल के लिए और कितना परसेंट ब्याज पर ले रहे हो मुझसे तो यहाँ पर अगर हम ब्याज के ब्याज ना लगाएं केवल मूल धन के ब्याज लगाते हैं केवल मूल धन के उपर ब्याज लगाते हैं तो साधर्ण ब्याज है और हर साल का ब्याज निकाल कर हर साल का ब्याज निकाल कर मूल धन प्लस ब्याज पर फिर से ब्याज लगाना सामान भासा में चक्रवर्ति या compound interest कहलाता है यह अगर गाओं में बहुत से लोग सातियों ऐसे होते हैं जो compound interest पर ब्याज देते हैं और इतना खतरनाक ब्याज होता है पीडिया गुजर जाती है चुका नहीं पाते यह व्याज परग्या जितना खतरनाक चरीके से लगता है הי सी तो इस खोशव को हम फिर से समझने का प्रियास करते हैं हमारे सामने या पर तीन चीज इस कॉशन में दे रखी हैं मैं आपको फिर से बतला दूँ मेरी एक क्लास बेसिक से हाई की तरफ जाएगी पहले मैं ऐसे विध्यारतों को समझाता हूं जिनको कुछ नहीं आता जिसको मैथ में एभी सीडी तक गिं मूल धन है मूल धन कितना है हमारे सामने 3600 रुपए है मूल धन कितना है 3600 रुपए जो ए ने से लिए कितनी दर है 6% वार्सिक, वार्सिक का मतलब yearly, yearly जो दर है, तो यहाँ पर हम दर लिख देंगे, कितनी है, 36, समय लिख देंगे हम यहाँ पर, कितना है, 8 वर्स, अभी मैं इस question को change करके भी करवाने वाला हूँ, इसमें समय को कम कर दूँगा, या कुछ और कर देंगे कम इसमें, लेकिन मैं इस सवाल को अभी आप से और अलग-अलग तरीके से solve करवाने वाला हूँ, बिल्कुल चिंता आप ना करें, अभी मैं आ रहा हूँ, आप लोगों के पास ही आ रहा हूँ, कि इसको हम उस तरीके से पढ़ने का यहाँ पर प्रियास, तीन चीज हो गई, कि हमको क्या-क्या द भन है, वो हमको यहाँ पर निकालना है, तो सबसे पहले साधारन ब्याज का एक सुत्र होता है, क्या होता है, साधारन ब्याज का एक सुत्र होता है, क्या होता है, सुत्र सब चीज को जोड़ दो, वो कहता है मूल धन प्लस मूल दन इंटू दर इंटू समय बटे में सो ये सुत्र को दिमाग में बैठालो साधरन ब्याद निकालने के लिए मूल दन इंटू दर इंटू समय बस मूल दन इंटू दर इंटू समय ये बैठाली अब इसी का अनुसार हमको संख्या जमा लेनी है, सब से पहले क्या करेंगे? 3600 लिखेंगे, इदर देखे, देखते जाइए यार, देखो, सीखोगे, तब ही बात बनेगी, ऐन्यता बात नहीं बनेगी, अब हिआं क्या करेंगे? हम सब से पहले moledan लिखेंगे, जो लिख दिया पिर उसके बाद में दर लिखेंगे लिख दिया 6 फिर हमने लिख दिया समय 8 वर्स अभी मैं इसको अलग तरीके से पर यहां पर हमने लिख दिया 100 इस दो जीरो से यह दो जीरो काट दिया अब हमारे पास 36 गुणा 6 into 8 करेंगे तो हमारे पास सात्यों जो आमाउंट निकल कर आयेगा पिछले कौशचन को याद कर आहूं इतना क्या बन गया हमारे प्याज बन गया है ब्याज कterror सालमे 1788 लेकिन यह लोट आीगा कितना तो लोट आई कितना तो मॉल्धन कर कादेंगे था ब्याज प्लस मूढदन, तो ब्याज मूढदन केतना है 3600 यहांपर प्लस कर देंगे ब्याज को 1728 को, अगर इन इसको प्लस करेंगे, तो 3528 यहांपर सही आंसर आगे, क्या आगया, 3528 यहांपर सही scientifically आगे, अब यहांपर एक बार इसको देख लो, समझ लो फिर मैं कुछ संख्याओं में बदलाव करूँगा ताकि हम आसानी से इस कॉश्चन को फिर से समझ सकें चलिए करिए कि देखो मैं उन लोगों को पढ़ाता हूं जो बैत बैटिंग में विल्कुल जीरो हैं क्योंकि दसवी क्लास के बाद में नेट यारेव की बच्चोंने मैं पढणा छोड़ दिया जाता है तो मैं इस कर रखा हूं चले मिरी आधार पर आपको चीजे करवाता हूं है कचक आब हम इस कॉश्चन के एक बार समझलिया ना आपने समझ लिया अब इस कॉशन के मैं चीजों को बदलने का प्रियास करते हैं, अब इस कॉशन को मैं पूरी तरीके से ही चेंज कर दूँगा, फिर मैं जानना चाओंगा कि आपको कॉशन समझ लगा है कि नहीं लगा है, अब यहां सुरुवात में साधारन ब्याद यहां पर कर रहे हैं, दे वर्स कर दे साथ, चलिए, उप आन्सृ करीए, अब आपको यहां पर आन्सृ करना है, अब पिछले कोशन की भाती ही आपको सॉल्व करना है, इस कोशन को, मुझे भी इसका उत्तर पता नहीं है, मैं भी सॉल्व करूंगा, तभी मुझे इसका आन्सृ पता लगेगा, यह तो मैंने पास भी नहीं क्योंकि मैंने तो अन्दा जैसे यह संख्याय लिख दी हैं चलिए पहली बार आप इतना सरल कॉशन से आगे बढ़ेंगे चलिए गुरुजी मैं मैं सेकिंड पेपर हां दे सकती हो कश्यप राजपूत पूजा कश्यप राजपूत दे सकती हो भाई संगीत वर्मा का अंसर है तेरा सो तेरा आजार चस्सो बतीस कितना है तेरा आजार चस्सो बतीस आंसर आया है 3528, वो तो पुराणा ही आंसर है, और किशे का कोई आंसर, 13632, सब लोगों का 13632 आंसर ही आ रहा है, देखो, संख्या भले ही कोई भी हो, मैथड एक ही होता है, संख्या से भले ही फरक नहीं पड़ता, सबसे पहले हम यह लिखेंगे मूलधन, कितना है हमारा मूलधन, छाण में सो, 9600, दर कितनी है, दर हमारी 6% है, समय कितना है हमारे पास में, समय है हमारे पास 7 वर्स, कितना है, 7 वर्स हमारे पास समय है, यह चीज तो एक निकल कर आगे, अब हमारा जो सुत्र है, वो चीज को देख लेते हैं, सुत्र क्या कहता है हमारा, साधारन ब्याज का सुत्र, साधारण व्याज का जो सुत्र है. साधारण व्याज का सुत्र कहता है कि मूल-धन into दर into समय बटे सो इसके आनुसार हम संख्याओं को जमा लेंगे आईए अब हम संख्या जमानेका यहाँ पर प्रियास करने हैं सबसे पहले मूल-धन कितना है चान में सो, 9600 इंटू, दर कितनी है, 6, समय कितना है, 7, बाग दे देंगे, 100 का, इस दो 0 से इस दो 0 को काट देंगे, चान में इंटू 6 करेंगे, और फिर साथ हो, 6 को जोड़ देंगे, मैं कैलकुलिटर का इस्तिमाल कर लेता हूं, इसके लिए, जल्दी हो जाएगा, कॉशन वैसे आपको वैसे ही जोड़ना है, पर इस तरीके कॉशन हम पहले समझ चुके हैं, 90, 96 इंटू 6, इंटू 7, 4032 यहां पर क्या आ गया, 4032, तो यहां पर ब्याज कितना है, साती हो, ब्याज जो है, साती हो, वो कितना है, 4032, अब कितना है, 4032, तो यह पर कितना लोटाएगा मिस्र धन कितना हो जाएगा तो ब्याज इंटू मूल धन कर लेंगे तो हो गया 9600 प्लस 4000 32 अगर हम इस संख्या को जोड़ देंगे तो 133632 आंसर सही है जो आप लोगों ने पहले ही दे दिया बहुत बहुत बधाई आपको साधारन ब्याद सीख चुके हैं आप अगर यह कॉशन करके मन में प्रसनता हुई है तो वीडियो को जिन लोगों ने लाइक नहीं किया पहले वीडियो को लाइक कर दो और मुझे बता दो कि गुरुजी मज़ा आ गया ठीक है अगले कॉशन की तरफ चलें चलिए अगले कॉशन की तरफ अब हमें रुक करते हैं कॉशन नंबर साथ क्या कह रहा है 150 रुपए की ब्याज प्राप्त करने के लिए यानि 150 रुपए का ब्याज प्राप्त करने के लिए कितने रुपए को तीन वर्स के लिए इससे पहले हम हाँ यह करते हैं इससे पहले हम यह करते हैं यह करते हैं कि 1200 रुपए का सोला सही दो बटे तीन वार्सिक साधारण दर से 43 दिन के बाद का ब्याज कितना होगा बड़ा ही रौचक सवाल है यह सवाल आसान है बस आप लोगों को घुमा दिया है सबसे पहले मूल धन लिख लेते हैं बाराएसो रुपए मैं करके नहीं बताओ बाद हम बताओंगा उसके बाद में दर कितनी है सात्यों दर है 16 सही 2 व unfor 3 इसको क्या लिख दू में आगे कि इसका मतलब क्या होता है लो इसका मतलब क्या होता है The संख्या क्या मतलब क्या है आगे इसका भीक न तोरो देखे एक बार भीन तोड़कर बताइए मुझे, अगर नहीं आता है तो मैं सिखाई दूँ, अचिंता ना करें आप, हाँ, अगर ऐसी संख्या, अगर आपको मिल जाए तो करना क्या है, ये जो संख्या है, 16, इदर देखिए, ये संख्या जो अमारी 16 साई, 2 बटे 3 जो है, इस 16 को गुणा करो 3 से, करो गुणा, 16, 16, 16, 16, 48, 48 में 2 को जोड़ दो, यानि कितना हो गया, 50, और 50 बटे, नीचे वाली संख्या को नीचे लिख दो 3, क्या हो गया, 50 बटे 3, अगर कोई भिन दिखाई दे तो कैसे करना है, नीचे की संख्या से गुणा करो, 16, 48, 48 के बाद में इसमें 2 उपर की संख्या को जोड़ देंगे, 50, और फिर नीचे लिख देंगे, ऐसे के ऐसे, तो यह हो गया, 50 बटे 3, तो हमर पास मूलदन हो गया, दर हो गया, और सातियों हो गया समय, अब समय कितना है, यहां एक वर्स का समय ना दे कर, कितना है सातियों, 73 दिन दे रखा है, कितना दे रखा है, 73 दिन, अब आप 73 दिन को एक वर्स का समय बनाओगे, तब ही जाकर ये ब्याद आप निकाल पाओगे, अन्य था आप ब्याद नहीं निकाल पाओगे 73 से नहीं हमको इसको एक साल बनाना है आप मुझे बताओ एक साल में कितने दिन होते हैं एक साल में होते हैं कितने दिन? 365 दिन इधर देखिए, एक वर्स में कितने दिन होते हैं, एक वर्स बराबर, 365 दिन, बराबर, इतनी बात सही लग रहे हैं आपको, कि एक वर्स बराबर कितना होता है साथ यो, 365 दिन होते हैं, तो एक दिन बराबर कितना हो जाएगा, एक दिन बराबर कितना हो जाएगा एक बटे 365 कोई समझा है इसको या नहीं समझा अभी मैंने क्या किया है कि एक वर्स बराबर 365 होता है तो एक दिन बराबर क्या हो जाएगा इसको वर्स बना लेंगे अब मैंने इसको वर्स बना लिया एक बटे 365 समैंसे कि आपको इस समझ लगा है मैं आपसे पूछ ना चाहूँगा को एक क्लास में तो आ जाओ नेहा ढंग से एक क्लास को देखते नहीं तो लग जाओ वाकी तो देखी जाएगी एक क्लास को देख लो होगी काफी है देखो बड़ा आसान इस चीज को समझने इधर देखे तीन सो पैसट दिन बराबर एक वर्स इस बात को मानते हुआ तीन सो पैसट दिन बराबर एक वर्स है तो एक दिन बराबर क्या होगा एक दिन का मतलब एक में तीन सो पैसट को भाग दे देंगे और क्या होगा एक में हमने 362 का भाग दे दिया तो एक दिन निकल जाएगा भाई 365 दिन बराबर एक वर्स होता है तो हमने एक दिन बराबर 365 के लिए 365 का भाग दे दिया बस यह हमारा क्या है समय यह क्या है सातियों हमारा यहां पर क्या है समय है यह वाला क्या है हमारा यह है हमारा समय यह क्या है हमारा समय लेकिन अब यहां पर मजे की बात यह है कि हमको दे रखा है सतर दिन मजे की बात क्या साती हो हमको दे रखा है यहां पर सतर दिन तो 73 दिन बराबर क्या हो जाएगा ते तर बटे 365 अब बताओ यह वाली संख्या को देखो आप क्या यह बात समझ गयो आप यह वाली क्यों लिखिये मैंने नीचा वाली संख्या तो हम आरे पास टोटल दिन है 73 तो उस हिसाब से 33 दिन बराबर हो जाएगा तेटर वटे 35 क्या यह बात समझे लगी आपको इतनी से यह वाली बात समझे लगी आगे काईशन बात में करेंगे पहले यहां तक बताओ यह बात समझे लगएगे यह बात समझ लगेगा यह बताओ पर रहता हूँ लग गई बहुत बढ़िया अब यहां से हमको तीन चीज मिल गई है हमको मूलदन पता लग गया है हमको दर पता लग गया है और हमको समय पता लग गया है यानि मूलदन दर और समय हमारे पास है तो साधारण ब्याज का हमारा सुत्रियाद रखो, साधारण ब्याज का सुत्रियाद हमको है, क्या है, मूलधन into दर into समय, ये बटे 100, ये हमको याद अच्छी तरीके से, अब हम इस question को और रोचक बना देते हैं, और समझने का प्रियास करते हैं, मूलधन क्या है, 1200, मैंने लिख दिया 1200, दर कितनी है, दर, दर, पचास बटे 3, कितनी है बटा, पचास बटे 3, into, समय कितना है, तेत्र बटे 65, अब है बटे में 100, मजारा संख्याव देखकर, कितने लोग गबरा रहे हैं यापर, कितने लोग गबरा गए हैं संख्याव को देखकर, यह संख्या बन गई इस तरीके के, कितने लोग गबरा गए हैं संख्याव को देखकर, कि सरीक क्या लिख दिया, उपर नीचे, उपर नीचे, हमको कुछ समझ नहीं लिख रहा, मैंने कुछ नहीं किया भाई, मैंने किया हैं मूल धन लिख दिया, यहाँ पर, मैंने दर लिख दिया, जो दर दे रखा था, आप लोगोंने खुदने निकाला आये वाला दर, 50 बटे 3, मैंने 50 बटे 3 लिख दिया, समय आप लोगोंने खुदने लिख दिया, 73 बटे 365, वो 73 बटे 365 लिख दिया, सुत्र कहता है, बटे मैं 100 लिख दो, यहाँ तक समझ लग साधरन व्याद कर रहे हैं हम बड़े साधरन तरीके से वेरी गुड़ वेरी गुड़ लिखते जाओ कॉमेंट अपने मन के भाव लिखो लिख दिया अब इस कॉशन को हम आगे साथ हो कर लेते हैं इनको मिटा दूं यहां से यह मिटा दूं क्या यह वाले चीज़ मिटा दूं चल नहीं मिटाते हैं यहां लिख दें चोटव लिख दें यहां पर नहीं मिटाते हैं अच्छा वाला सा आच्छा ठीक है अजा़ कि ईट लगा चलो देखो, आजाओ, हमने यहाँ पर संख्या जमा दिए, बारासो को लिखो, यहाँ पर बारासो, इंटू, अब यह जो संख्या है ने, नीचे वाली संख्या, यह दोनों संख्या नीचे वाली, इनको हम नीचे लख देंगे, इंटू पचास, इंटू, तीहत्तर, बटे में, तो, अब पचास के नीचे संख्या कितनी थी, तीहत्तर के नीचे कितनी संख्या थी, 365, अब इस तरीके से संख्या जम जाएगी, जब भी संख्या इस तरह की किया जाएं, तो आपको क्या करना है, जो यहाँ पर जो संख्या है, उपर की संख्या जो बटे में लिख रखा है, उसको तुम नीचे उतार दो, इनको यहाँ पर उतार दो नीचे, इनको यहाँ पर नीचे उतार दो, बस, यहां क्या उतार जापने इनको यहां से नीचे उतार दिया और अब हमारा सवाल सॉल्व हो गया है अब हमारा सवाल सॉल्व हो गया आईए काट लेते हैं इस दो जीरों से मैंने इस दो जीरों को काट लिया अब मेरे पास बच गया तीन मैं इस 3 से काट हूँगा, 4 तिया, 12, 4 बार कट गया, किसने बार कट गया, 4 बार कट गया, अब मेरे पास कहा सात्यों, 365 है, काट हूँ या समझ जाओगे, आगे और काटता चला जाता हूँ, कोई बात नहीं, समझने की जरुत नहीं है, हम समझा देंगे, अब ये 365 है सात्यों और यहाँ पर है पचास, पचीस का भाग चला जाएगा, या पाँच का चला जाएगा, या पाँच का दे लेते हैं दोनों में, इसमें देते हैं पाँच का भाग, चलिए, पाँच का भाग देते हैं, यहाँ पर सब से पहले नीचे की दो संख्याओं भाग देते हैं, नी दस बार कट गया यह जो दैना दस बार कट गया पांस थे अब इस त्यत्तर inmlex दो शंक्या बची चारम को चार गुणा 20 करेंगे तो 40 समारा भ्याद हो जाएगा झाएं यह हमारा भ्याद अब बताओ मजस Nhाय कौरं लिया सौन tolerance सरल था कितना आसान था ना बस आपको एक जामनर ने घबरवा दिया आपको एक तो ये दे दिया ये परसाद दे दिया ये वाला और एक परसाद ये दे दिया बस सवाल वो था बस गेम खेल दिया आपके साथ में अताकि हमको इतना जादा इसको सॉल करना पड़ गया अब बताओ मदा आया साधान व्यास समझने में तुम लोग एक बार और रिपीट कर दूँगा कोई दिक्कत नहीं है एक बार बताओ तुम लोग नो बज़े नहीं आते हो क्या किस काम में विजी रहते हो जब मैं तुमारे लिए हर दुनिया का हर काम चोड़ कर पढ़ाने आ जाता हूं नो बज़े तो आप कहां भी जियो भाई रोज क्लास नो बज़े स्टार्ट होती है है अज करेशो काल करेशो आज कर और आज करेशो अब और परल में परले होएगी भाणी करेगो कब बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि बाद में देख लेंगे सर्कलास को फिर तो बाद यह भाई अभी क्या करो लाइक जिन लोगों ने लाइक नहीं किया पहले वीडियो को लाइक करो और हाँ सुनो सेयर करा करो क्लास को यार देखो मैं यह चाहता हूं कि अगर मैं आप लोगों के लिए इतना समय मैं निकाल कर यह चीज़े लेकर आ रहा हूं क्योंकि पहले मैं कभी भी इस चैनल पर पढ़ाता नहीं था तो मेरी आप लोगों से यह है आप लोगों को ली गुरू दक्षना है यह जैसे पता लगे कि सर की क्लास होरी इधा कर दिया करो अपने दोश्तों के पास थाकि जादा से जादा लोग क्लास में जूड़ सकें और हमको भी अच्छा लागएगा दुबारा समझाओं चलिए दुबारा समझना चाहते हो तो लिखो कमेंट्स में सर दुबारा समझा दो नहीं फिर मैं अगला कॉश्चन करवाऊँगा लिखो क्या बात कर दी है भाई आप पर नमस्वी आदव कहने मेरी बात ही नहीं सुनते हैं आप भाई ऐसी कौन सी बात कह दी नमस्वी ऐसी एक बार और अधिकतर लुबाई जनता जनार्धन चाहते हैं कि एक बार और इसको समझा दिया जाए तो ठीक है आजाते हम दुबारा से चीजों को समझाने के लिए कि आ जाएगे कि देखो सबसे पहले यह क्या है अमारे पास मूल्दन है इधा देखी अमारे पास कितना है मूल्दन कितना है मारे पास मूल्दन बारा स्रोग दर क्या है ब्याज की दर दर है सातियों सोला सही दो बटे तीन दर है क्या सोला सही दो बटे तीन अब इस दर को हमको आगे निकालना है सॉल करना है दर को आगे दर को सॉल करना है पहले दर को सॉल कर लेता है अगर ऐसी कोई संख्या अमारे सामने आ जाए तो नियाम होता है कि नीचे की यह दोनों संख्याओं को जोड़ दो इन दोनों संख्याओं को गुणा कर दो आपस में इन दोनों संख्याओ तीन अमारी दर हो गई, दर कितने हो गई, पचास बटे तीन अमारी दर हो गई, उसके बाद में अगली जो चीज आती है, वो आती है समय, समय कितना है, तिहत्तर दिन, अब तिहत्तर दिन से ब्याद नहीं निकलेगा, क्योंकि यह हमको वार्षिक ब्याज की दर्दी है, यह क तेस्तर दिन को हम साल बना लेंगे, तेस्तर दिन को क्या बनाएंगे, साल, अब नियम क्या कहता है, नियम ये कहता है, इधर देखिए, नियम ये कहता है, समय के लिए, कि भाई, 365 दिन, बराबर एक वर्स होता है, सही तो है न, भाई, अगर 365 दिन बराबर एक वर्स होता है, तो एक दिन बराबर क्या हो गया, भाई 365 का भाग दे देंगे, सही है ना, 365 का भाग दे देंगे, एक दिन का निकल जाएगा, लेकिन हमारे पास है तिहतर दिन, कितने हैं तो तिहतर दिन है, तो तिहतर दिन का अगर समय निकालने के लिए क्या गरें, तिहतर दिन बराबर क्य कलकर आगे हैं यह आगया है समय यह आगया है धर यह आगया मूल इतनी बात समझ लग गई बताइए क्या इतनी बात समझ लग गई बोलो क्या बात हो गई इतनी बात समझ लग गई अब यहां से आगे कॉशन को सॉल करना शुरू करते हैं जैसा कि आप सब् सबी को पता है साधारन ब्याज निकालनाए एक सुत्र है साधारन ब्याज का एक सुत्र है सुत्र्स आतियो मूल धन इन्टु दर इन्टु समय बके सो इसको मैं क्लास्म अब तक कई बार बता चुका हूँ, यह सूत्र है अब इस सूत्र के अनुसार हमको यह सारी चीजे जमानी इस सूत्र के अनुसार हमको यह सारी चीजे सातियों जमानी जो यह है, यह सारी चीजे हमको इस सूत्र के अनुसार जमानी तो यहाँ पर क्या हो गया सबसे पहले मैं सूत्री लिख देता हूँ ताकि आपको फिर और अच्छी तरिके से याद आ जाए मूलधन इंटू दर इंटू समय बटे सो ठीक अब हमको इसके आदार पर संक्या जमानी तो मूलधन कितना है हमारा बारा सो रुपए है दर कितनी है हमारी पचास बटे तीन समय कितना है हमारा पेतर बटे पैसट बटे सो इस सूत्र के अनुसार संक्या इस तरीके से जमाईगे लेकिन नियम यह कहता है कि अगर उपर की संक्या में इस तरह से अगर कोई संक्या आती है तो उनको तुम साधारन तरीके से जमा सकते हो अब वो साधारन तरीका क्या है जमाने का वो तरीका यह है कि बारे से को लिखो बारा सो यह जो गुणा में लिखो उपर का पचास उना तिहतर अब बटे मैं किया गिए सो है इसको सो लिखो इस तीन को यहां लिखो इस तीन इस सिक्ष्टी फाइब को यहां लिखो बस ऐसे संक्या जमा देंगे और हमारा आनस्वर आ जाए अब समझ लगया बात अब बात समझ लगी बोलिए अब हम अगले कॉश्टन की तरफ जम्प करने वाले हैं अब हैसा आते हों अगले कॉश्टन की तरफ जम्प करने वाले हैं चलिए कॉश्टन नमबर 5 फिर उसके बाद में चक्रवरती ब्याज में पढ़ाना शुरू करूंगा आप करने का प्रियास कर रहे हो थोड़ा वोथ 32 का 7 परसेंट वार्सिक साधन ब्याज की दर से 9 महीने के बाद ब्याज कितना होगा कॉश्टन की लेंगवेज को समझे चलिए प्रियास करो फिर मैं बता दूँगा देखो जिस तरीके से दिन निकाले थे न हमने दिन निकाले थे न कि एक दिन बराबर 365 है ना उसी दिन लिकाल लेना कि एक मही एक महा बराबर एक बटे बारा टाइप मलब में इंट दे रहा हूं तुमको आप करो चले करो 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 खुद करो सेम टू सेम कॉशन है ज्याद अंतर नहीं है अब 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 अ अ अ अ अ दर कितनी है साथ परसेंट समय कितना है आ अ 9 माह कितना है 9 माह अब यहांते ही हमारा गेम चालो होता है अच्छा वाला इस 9 महां को समझने का आप यहांपर प्रियास करिए आ जाए देखो क्या कि समय 9 माहा है लेकिन हमसे पूछा है वारसिक्त अब हम यह करेंगे अब हम यह करेंगे कि 9 महा का एक समय बनाएंगे तो यहाँ पर क्या करेंगे हमने जैसा कि उस समय किया था एक साल बराबर 365 दिन 365 बराबर एक साल तो यहाँ पर क्या किया था यहाँ पर क्या किया बारे महा बराबर एक वर्स सही है बाई बारे महा बराबर एक वर्सित होता है तो एक महा बराबर क्या हो जाएगा एक बटे बारा हमारे पास कितने नो महा है तो नो महा बराबर कितना हो जाएगा नो बटे बारा तो हमारे पास जो समय है साथी हो कितना आ गया नो बटे बारा आ गया तीन चीज चाहिए थी हमको, पहला मूलधन, दूसरा धर, और तीसरा हमको चाहिए था समय, तीनों चीज हमने निकाल ली गाईज, तीनों चीज क्या हमने निकाल ली है कि यहाँ पर, तीनों चीज हमने निकाल ली है, फिर हमारा सुत्र लगा देंगे, वोही सुत्र जिसको ब दिखा रहा हूं सो है यह साथ सो नहीं है इसी आधार पर संख्या मिया पर जमा लेंगे आईए कि संख्या जमाने का हम लोग प्रियास करते हैं मूल धने 32 दर है हमारी साथ और जो समय है साथ हो वह है नो बटे बारा बटे में सो पिछली बार हमने जो किया है फिर से उसको दोराएंगे कैसे लिखेंगे आए रे रुख जा काका रुख जा यह कॉशन समझा दूँ मैं सबको तो यह आगे लिख देंगे 32 सो इंटू साथ इंटू नो और है जो बारा है इसको नीचे ली आएंगे इन्टू सौ इन्टू बारा इस बारा को यहां लिया है नीचे ठीक है अब साथियो हम इसको काट लेंगे यहां से बढ़ाई साधन तरीके से इस जीरो से इस जीरो को काट लिया अब यहां पर साथियो बारा है तो तीन से कट जाएगा अराम से तीन से कट जाएगा चार तिया बारा चार बार गया तीन तिया नो तीन बार गया अब इस चार से इस 32 को काट लेंगे चार इकम चार चार दूनी आठ चार तिया बारा चार सोला चार पंजो बीस चार से की चौईस अठाइस कितने बार गया कितने बार कटेगा बताईए आठ बार साती हो यह यहाँ पर कट गया कितने बार गया आठ बार कट गया तो हमको यहाँ पर क्या करना है आठ इंटू साथ इंटू तीन इन तीनों संख्याओं को अगर हम जोड देंगे तो हमारा आंस्वर आ जाएगा क्या जाएगा हमारा आंस्वर आ जाएगा 168 इनको गुणा कर लेंगे और उसके बाद में ब्याज यहाँ पर निकल जाएगा कितना आ जाएगा 168 यहां पर आंस्वर आ जाएं समझ गे वो अब बताओ साधारन ब्याज में किसी को कोई दिक्कत हो तो अब बोलो चाया आपने जीवन में कभी भी साधारन ब्याज नहीं भी पढ़ाए ना तब भी हम साधारन ब्याज पढ़ना सीख चुके हैं देख लो चाया बहले हैं आपने जीवन में कभी नहीं पढ़ा हो समझ आ गया चलिए अब हम और कौशन यहां पर कर लेते हैं बड़े डिटेलिंग के साथ अब यहां पर साथियो हम चक्रवरती ब्याज पढ़ना शुरू करेंगे क्या पढ़ना शुरू करेंगे चक्रवरती ब्याज वीडियो को सेयर कर दो एक बार सब जगें आप लोग क्योंकि मुझे लगता है नीद आ गए लोगों को पता नहीं था क्लास का इसलिए कम लोग देख रहे हैं जादा लोग आज क्लास को देखनी पारें क्योंकि आज थोड़ी लेट इस्टार्ट होई थी और क्लास में पहले क्रेट नहीं की थी तो बहुत सो लोगों को लगा क्लास नहीं हो रही है एक बार सेयर कर दो सब जगें फिर मैं आपको चक्रवरती ब्याज सम अब ब्याज के उपर ब्याज लगाने को क्या कहते हैं चक्रवर्ती ब्याज कहते हैं ब्याज के उपर ब्याज लगाने को चक्रवर्ती ब्याज कहते हैं चलिए अब यहाँ पर हमको क्या दे रहा है यदि वार्षिक व्याज की दर से दर कितनी परसेंट है पांच परसेंट 400 रुपए पर आपको कैस आती हो ये कॉशन करना है इसका है मूलदन कितना है 400 रुपए तो हमने लिख दें यहाँ पर मूलदन मूलदन कितना है 4000 लिखते जाओ दर कितनी है यहाँ पर व्याज की दर 5% समय कितना है दो वर्ष इतनी बात समझ लग गई कि ये कहा से लिखे है इतनी बात समझ लग गई भाई मूलदन वूरा 4000 दर्येरि 500 समय येरा दो सम्मूरण इतने बात समझ लग गई आपको अब न एक सुत्र होता है चक्रवर्थी मिस्टरन एक सुत्र होता है चक्रवर्ति मिस्तरदन का एक सुत्र होता है उस सुत्र को आप एक बार लिख लोगे तो आप इसको सीख पाओगे जो मैंने आपको क्लास के स्टार्टिंग में लिखाया था सुत्र क्या है मूलधन कैसा आती हो सुत्र क्या है हमारा यहां पर है साती हो मूलधन अब थोड़ा थोड़ा आपको कट कटिन लगना सुरू हो जाएंगे चीज़ें प्लास दर बटे समय अरे माप करना यह है सुद्र पहले इसको चापलो आप कोपी में पहले इसको कॉपी में छापलो आप पहले आप इसको कॉपी में छापलो पहले इसको आप कॉपी में छाप लीजिए पसीन आ रहे है आद तो मुझे यार पंखाई चलाई देता हूं तेसी चलाई नहीं और पसीन आने लगे यह बार इसको नौट कर लो कॉपी में फिर आके हम समझेंगे चक्रवरती भ्याज पंखा लग रहा है दर को क्लास में एक्चली पंखा में बंद करके रखता हूं क्योंकि अगर क्लास में पंखा चलाऊंगा न तो नौइस आती है क्या आएगी नौइस आएगी इसलिए मैं पंखा बंद करके रखता हूं सुत्र समझ लिया आईए इस सुत्र के अनुसार हम चीजों को जमाने का प्रियास करते हैं इस सुत्र के अनुसार सात्यों क्या करते हैं हम चीजों को जमाने का प्रियास करते हैं तो मूलदन कितना है हमारे पास 4,000 है संक्या को सेम टू सेम इसी तरीके से जमा देंगे प्लस दर कितनी है हमारे पास पांच की है बटे सो और समय कितना है दो वर्स ये सुत्र के अनुसार आब हमने सारी संक्या यहां पर जमाली है सुत्र के अनुसार क्या है सारी संक्या आब हमने यहां पर जमाली अब आगे कोई कॉशन सौल करके बताए तो मैं मानू सीव कुमार ने सही Southeast दिया है 510, और कोई व्यक्ति है, जो जाननाताँ कैसे किया है या आगए ये और कोई व्यक्ति है तो देख़ रहा हूं मैं comment देख रहा हूं, आप लोगों की comment देख रहा हूं कोई बताओं को मुझे केसे किया है थोड़ा यहां से आगे जमाओ कैसे संख्या जमानी है कुछ बताईए अरे पढ़तो लो जून तक तो कंप्लीट सब कर लेंगे भाई यहां पर जो एक स्टाइल वित्मीना एमेस ओम ने दिया है एक चार सो को एक सुपास चार दार और एक सुपास से गुणा कर लेंगे बटे सो को एक सुपास ना कोई उचित समादान नहीं दिया अभी तक किसी कि यहां से आगे कैसे करेंगे उचित समादान डायरेक्ट उत्तर मत बताओ मुझे यहां से आगे का तोड़ चाहिए डायरेक्ट उत्तर मत बता यह उत्तर था हमको भी आता है ना पर मैं और लोगों से जानना चाह रहा हूं इतना समझ लिया क्योंकि एक गंटे क्लास होगे समझे क्या हो आप चक्रवर्ति भ्याज के बारे में देखो क्या करेंगे यहां पर यह इसका इसक्वार है क्या है इसक्वार में पर में को मतना सरजूम तक हो जायेगा час कम्प्लीट पहली बार क्रल्श माई हो गया और पेटा इस पेहली बार क्लास माई हो और आज ही कम्प्लीट करावना चाहते हो साल रफिवार से एली अगर क्लास में आते तो यह सवाल यह आप SOP पढ़ोना आपका काम है पढ़ना है बस आप लोग पढ़ते जाओ जब आप चीजों को कंप्लीट कर दोंगे ले चीजे उसी दिन सही हो जाएंगी पंका में आप भाई सब चला ही दिया है मेरी तरफ मोड़ देता हूं क्योंकि अब लग रही है गर्मी गुमजा भाई साब गुमजा सिमसिम मेरे तरफ गुमजा बोड़ की तरफ गुमजा गुमजा जल्ली भूम जल्ली भूम फिर सवाल करवाएंगे ठीक है थैंक यो आज मेरा नाइन किलास है क्या बात है नाइन किलास है तब भी आप उसे ये सवाल पूछ रही हो फिर तो भाई काम तकड़े हैं आपके चलिए सॉल करिए 4000 गुणा 105 और 105 बटे 100 गुणा तो तुक बंदी नहीं लगी तुक बंदी नहीं हुई तुक बंदी नहीं जमियार पियार ब्रजेंदर कुमार कह रहे है 4000 गुणा 21 बटे 20 ने यह मैं थर्ड नहीं हुआ या मैं बताईए आप लोगों से क्यों करवा रहा हूं क्योंकि आप लोगों आंसर लिख लिख कर भेज दिये थे तो मैं यह सोचना चारा हूं कि आंसर का पता कैसे लगा बिना मैं थर्ड कैसे पता लगा या तो आप कोई किताम ऐसे टीप रहे हो यह ना बात तो यह समश्चा ही नहीं आती एम एस हूं ने का है कि चार हजार इंटू सो कर दिया इन्हों ने चार हजार इंटू सो कर दिया नीचे वड़े संक्या प्लस पांच कर दिया मदा नहीं आया चलिए मैं आपको साथ ही आपर समझा देता हूं चीजों को बतला देता हूं पर हां जितने भी लोगों ना आंस्वर क्या किया है इसका जितने लोगों ने 410 आंसर किया है वाकई सोचने पर आप लोग मजबूर हो गया हूं चले काम करते हैं क्या एक ट्विष्ट देते हैं आज की क्लास में वैसे इसकी क्लास डेड़ गंटे से चल रही है इस क्लास में इस कॉशन को अंतिम समझने के लिए कल की क्लास में आना पड़ आं तब आना है ले कि यह आपका हूं वघ्र ओ जाए अब आप जो यहां से आगे आप लोग करवादी हैं मैंने क्या साति हो मैथ की जो जितने प्रशणाव लिए ती वह समय कम्प्लिट करवा दिए नुपात कर्वा दिया समुनुपात कर्वा दिया प्रतिसत या लभ और हानी तो कल ही करवाया है मैंने ब्याज भी करवा दिया साधन ब्याज करवा दिया चूट भी करवा दिया यानि मैथ मैंने almost cover करवा दिया है कोई topic चूट रहा हो तो आप comments करके बता दो आज मैं आपको मेगा टेस्ट करवाऊंगा और कल से हम logical reasoning करना सुरू करेंगे क्या करेंगे logical reasoning LR करना सुरू करेंगे only 10 class में मैंने आपको सारी math पढ़ा दी है ओके डियाई वगरा सब लोग पढ़ाएंगे चलिए आज हम सातियों जैसा कि आपको पता है मैंने का कि आज हम टेस्ट लेंगे और टेस्ट करेंगे सातियों संख्या नंबर संख्या से हम टेस्ट की सुरुवात करने वाले हैं मैंने आपको पहले दिनी ये बतलाया होगा कि आपको ये table याद करनी है याद पहली किलास में बैच अरजुन की पहली किलास में यह सिकाया था कंपाउंट इंट्रेस्ट हां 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 भाई कंपाउंट सी आई रह गया था उसको करवा दूंगा आज करवा दूंगा तो सबसे पहले हम पहले दिन की क्लास को रिवाइज करते हैं हमने पहले दिन की क्लास में इस टेबल को सीखा टेबल में क्या सीखा जैसे ए आता है एक नंबर पर बी आता है दो नंबर पर सी आता है तीन नंबर पर डी आता है चार नंबर पर यह आता है पांच नंबर पर एफ आता है छे नंबर पर जैसे अब ट्रिक बनाई थी हम लोगों ने याद आपको जी सेवन की बैठक होती है जैसे अभी G20 का समिट चला था इंडिया में उसी तरीके से जी सेवन की बैठिक होती है आई-9 आप कहते रहें तो पूरे दिन आई-9 मैं जानता हूं आई-9 तो आई-9 जे-10 ट्रिक बना लो जे-10 के-11, L12, M13, N14, O15, O, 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 लाल पुरुषेट, 30%, O, 15 पीकर्स हो गया, P16, क्यों सत्रा, सत्रे में खत्रा, क्यों सत्रा बेटा, क्यों सत्रा, क्यों सत्रा, क्यों सत्रा, और हैसा आत्यों, R18, S19, T20, T20 में, T20, V20, ये सब हमको याद करेते हैं हमने पहली क्लास में पहली क्लास में याद करेते हैं, फिर से दोरा देते हैं सारी चीजों को, अब हमने ये नंबर सी उल्टे सुल्टे हैं, मैंने इसकी ट्रिक बताई थे आपको, मैंने क्या बताए है, A को और Z को, ये A, A जो है Z का उल्टा है, A का उल्टा Z है, तो मैंने कहा था अजहर लिख पांदार कप्तान हुआ करते थे बाद में काफी सारी आरोप लगे और उसके बाद में काफी चीज़ें पर नीच होई लेकिन अजर एक काफी अच्छे खिलाड़ी थे ठीक है तो एजएड से लगा लो अज़र सार जी थारो टेलीग्राम जोईन कोनी हो रहे हो चाहे क्यों ना हो रहे हो विनीदा आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी डॉक्टर लॉकिस बाली टेलीग्राम चैनल है मेरा यह टेलीग्राम चैनल कर नाम लिखो लिखो टेलीग्राम चैनल कर नाम डॉक्टर एल वाली टेलेग्राम चैनल आप लोगों ने एक काम करणा बंद कर दिया है पहले नव मेरे बड़े प्यारे प्यारे मित्र मेरी क्लासों को सेयर किया करते थे अलग-अलग ग्रुप्स में जो भी अरजुन बैच में आप लोगों ने जिम्मेदारी ली थी आप लोग अपनी जि किसा रो जाएंगे और ये भी वादा किया था कि ला हर किलास को सेयर करेंगे एक वादा मेरे याद रखो और क्लास के लिंक को सेयर किया करो चलिए चलिए ट्रिक समझ लिते हैं साथ है कि vem का yourself निइस सकते हो बाई बाय कर सकते है सिक्षर लिख सकते इसको इसको दूदवाला लिख सकते जलते हो दूद्वाल याद हो दूद्वाला आज करीड यही में एवरीडे लिख सकते हो स्कभाव फूछ फूग झी ती लिख लिख सकते हैं और सीह गो सेर सासूरी ने लिखवाय बनवाय तत ये और एचेस हाइसानिया आई आर क्या साते हूं आई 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 का मतलब इंडिया रेलवे भी कर सकते हो बोलो देवी जी इसको आप आई आर कर सकते हो एक ही रोई नह इसके नाम पर जैकलीन बना सकते हो इसको केपी के नाम से कपिल बना सकते हो, इसको एलो के नाम से लौकेश बना सकते हो, या लव बना सकते हो, ये मन बना सकते हो, मन. एक बार आमीर खान की मूवी है मन, एमेन, मन, इसमें मनिसा कोईराला और आमीर खान, एक बहुत ही सुन्दर गाना है इस मूवी का, चाहा है तुझको, चाहेंगे हैर दम, ऐसा कुछ गाना है बड़ा प्यारा, तो वो खाहें. चलिए तो यह इस तरीके से मैंने आपको याद करना सिखाया था यह इस तरीके से पूरा याद कराता है पहली क्लास में यह था उमिद ने आप लोगों ने यह पर सीख लिया होगा तो यह कॉसंट थे हमारे ुप समय के सब्सक्राइब के देखें चलिये इस वाले कॉस्षिन को करिए कॉस्षिन नमर्ब पाँच करिया आप खॉर नमर्ब पांच करिए मैं आज वैसे टेस्ट लेने की सोच रहा था ग्यार क्यों यूटूब पर पोल देने का ऊप्षन नहीं आथा आप लोग तो comment मेंä answer करो आप लोग कोमेंट में दुआधार answer करो उसी से जान जाऊँगा मैं तो कि आप लोग कितना अच्छा question को करते हो ये कितना अच्छा question को नहीं करते हो बहुत से लोग गलत सलत आंसर दे रहें इसका सई आंसर है साते हुए आपसे क्या बोला मैंने यह बोला कि हर इसका संब्द्ध इससे क्या है एक प्लस हो रहा है उसमें भी एक प्लस होते जा रहा है और यह जो चार प्लस होते जा रहे हैं तब जाकर जो संख्या बनेगी वह बनेगी साथ यो डी इटी इसका सही आनसरा मैं सॉल करके नहीं बताऊंगा सॉल करके नहीं बताऊंगा क्योंकि आज मेरा टेस्ट है और यह कौशन मैंने पिछली क्लासिज में आप लोगों को करवा दिए बस आप लोगों तो दिमाग लगार का आपको आंसर करना है इसार हमको याद रहे हैं कि नहीं रहा चलो करो समय लेकर कि समय एक मिनट करिए कि आज टेस्ट है तो टेस्ट को टेस्ट की बाती दीजिए आप कि आपको इससाने टोकूदिए लोगों कर देस्ट के औरे opens लोगों कि देस्ट हैं मि भी आपको कि अ ? झाल झाल चले एक मिनिट आपका समय सात्यों यहां से जा चुका है और सई आंसर है डेवल्यू सिक्स नंबर का सई आंसर क्या दिया है सई आंसर सात्यों सी वी आई जे क्या सात्यों सई आंसर सात्यों वी आई जे क्योंकि यहां पर हर एक अक्षर में प्लस दो हो रहा है क्या हो रहा है प्लस दो प्लस दो हो रहा है तो वी आई जे सई आंसर अब कुछ लोगों से नहीं कर पा रहे होंगे इसलिए नहीं कर पा रहे होंगे कि आपने पहले दिन की क्लास नहीं देखी होगी और मैं नहीं सॉल करवाँगा क्योंकि मैंने यह सारे कॉशन आपको पढ़ा दियें क्लास नमबर एक में और आज एक क्लास नमबर दो यानि कि 9 गंटे की क्लास मांके उनको फटापट देख डालो काम बन जाए चलिए थोड़ा सा आइडिया लग गया हमको कॉशनों का कैस दिल धक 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 धड़के जालमा मेरी बाईयाक दिल धड़के सयोडी यह गाना बहुत पुराना है रजल्ट को देखकर आप लोगों के दिल धक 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 हो रहा है आप लोगों के मैं जानता हूं को जानते होगी कॉशनों को गलत कर रहे होंगे सई आंसर है 28 में जो मैं आपको यहां पर बताने जा रहा हूं तसा यह साती हो सई आंसर है यह पर जए इद्धा करेक्ट आंसर हर शब्द में आपको एक शब्द दिखाई देरा होगा लिए सी के बाद में आप इसमें सब में एक एक शब जुड़ रहा है तो जे आएगा याप जैगा जैए आंसर आएगा एक नमबर की क्लास में यह सब चीजे मैं आपको समझा दी थे आज यह मेगा टेस्ट है तो मेगा टेस्ट की तरह करिए चलो 32 समय एक मिनट समय वन मिनट हुआ है इस फांट है तो में जो पठान मेरि जान तंटंंंं तंटंंंंटंंं टाना चलिए कौशन एक मिनट का दिया हुआ समय समाप होने जा रहा है कुछिए प्रेज़ साथ यूँ बी एन और सी कितने लोगों ने सही किया है कि सब अधिकांस लोगों ने सही किया है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया मेगा टेस्ट में आप लोग पास हो रहे हो गाई कल का रेजल्ट का पता नहीं क्या होगा लेकिन अभी टेस्ट में तो आप लोग पास हो रहे हो बहुत बढ़ाई अंतिम कॉश्चन और करो इस पुशना हो लिगा चलिए 33 करिए कोई बात नहीं आजा अगर आथ टेंसर मोग तो क्लास बंद कर दें जल्दी आप अगर टेंसर मोग तो सर आज क्लास जल्दी बंद कर दो यह कहना चारे हो क्या तो बूलो एक बार कि हाँ सर क्या टेंसर में दिमाग काम नहीं कर रहा तो ऐसे बोल दो करो जलो साथियो अगर आपको मेरी पढ़ाई हुई बात हैं अच्छे से समझ में आती हैं तो अपना प्रोफिसर एप्लिकेशन को आप डाउनलूड कर लेना वीडियो की डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कॉमेंट में आपको यह एप मिल जाएगा प्ले स्टोर पर साथियो आप इस एप को डाउनलूड कर लीजे अगर आपके पास एंड्रोइड मॉबाइल नहीं है अप्ल का मॉबाइल है तो आपको माई इस्ट्यूट करके एक एप्लिकेशन डाउनलूड करना है और वहाँ पर साथियो यह ओर्गनाईजिशन कॉर्ड डालना है और उसके बाद में आप इस एप का लाब उठा सकते हो अगर आप यूजिसनेट के तैयारी कर रहे हो तो यह टॉगल आपको यूजिसनेट का दिख रहा होगा जैसे इस पर किलिक करोगे उसके बाद में सभी क्लासेज आपको दिखने लग जाएंगी और हमारे प वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप फर्स्ट कोमेंट में हैं आएए अब आगला टॉपिक पढ़ते हैं